वीडियो लाइक जरूर कर लीजिए और ऐसे वीडियो लगातार फ्री में पाने के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर टैप कर लीजिए ताकि आगे भी सारे वीडियो आपको मिलते रहे। यूट्यूब में फॉलो करते हैं तो प्लीज ये वाला फ्री टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट यहीं पे आते हैं, ध्यान रखिए।
201वें नंबर का प्रश्न आप देख रहे हैं, जिसमें कि पूछा गया है कि नलिनी और कमलिनी निम्नलिखित में से किस क्षेत्र से संबंधित थी, मतलब किस क्षेत्र में इनकी प्रसिद्धि हम देखते हैं। तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो क्या होना चाहिए? ये दोनों ही जो है ये कथक डांसर हैं। कथक जो है वो अपने प्रदेश का एकमात्र शास्त्रीय नृत्य है, तो इसमें से कथक नर्तकी के तौर पे हम इन्हें चुनेंगे। इसके बाद अगले प्रश्न को देखते हैं जो कि है प्रश्न संख्या 202। पूछा गया है कि सादिक अली का संबंध इसमें से किस क्षेत्र से है? सादिक अली को आप देखें, इसमें बताएं गजल गायक हैं, सारंगी वादक हैं, शहनाई वादक हैं कि बांसुरी बजाते हैं। और करेक्ट आंसर इसका क्या होना चाहिए? बी वाला होगा, ठीक है, सारंगी बजाते हैं ये। सादिक अली का संबंध जो है वो सारंगी वादन से। प्रश्न संख्या 203 को देखते हैं, उत्तर प्रदेश संगीत नाटक अकेडमी, उत्तर प्रदेश संगीत नाटक अकेडमी इसको कब इस्टेब्लिश किया गया था वो डेट आपको बतानी है। और इसका जो सही जवाब है वो इसमें हो जाएगा बी वाला, उन्नीस में इसे इस्टेब्लिश किया गया था। ये समय कौन सा है? उन्नीस का है। इसके बाद प्रश्न संख्या 204, संगीत का इटावा घराना निम्नलिखित में से किसके लिए प्रसिद्ध है आपको बताना है। तो ये सितार और सुरबहार वादकों के लिए प्रसिद्ध है। इसके साथ साथ गायन की जो तान शैली है, तान और आलाप का उसमें समावेश होता है तो उसके लिए फेमस है। होरी और ध्रुपद जैसी जो रागें होती हैं, तान होती हैं, उनके लिए प्रसिद्ध है। या फिर ख्याल गायकी के लिए जाना जाता है। ख्याल गायकी के कई सारे घराने हैं, तो इटावा घराना जो है वो किससे बिलोंग करता है ये आपको बताना है। और दोस्तों इसका जो सही जवाब है वो इसमें हो जाएगा ए वाला। ये सितार और सुरबहार प्लेयर्स जो हैं उनके लिए जाना जाता है। सितार बजाने वाले यहाँ एक से एक धुरंधर लोग हैं, तो ए वाले विकल्प के तौर पे हमने चुना। आगे बढ़ते हैं, प्रश्न संख्या 205 में शेला नृत्य के बारे में आपसे कहा गया कि कौन सी ट्राइब इसको करती है, कौन सी जनजाति के लोग इसे बड़े ही खुशी के साथ करते हैं। तो यहाँ कुछ जनजातियों के नाम यानी ट्राइब्स के नाम दिए हैं, जैसे कि खैरवार लोग हैं, गोंड लोग हैं, भुइयां हैं और साथ में सहरिया है। देखिए और बताइए। और इसका जो सही जवाब है वो इसमें ए वाला हो जाएगा। ये खैरवार लोग हैं। खैरवार लोग शारीरिक रूप से काफ़ी मजबूत होते हैं और ये खैर के जो वृक्ष होते हैं उनमें से कत्था निकालने का भी काम करते हैं। और शारीरिक कद काठी और बलिष्ठता के अलावा एक चीज़ और है कि ये बड़े ही आक्रामक होते हैं। तो कुल मिलाकर ए वाले विकल्प को हमने चुना। इसके बाद आगे बढ़ते हैं, प्रश्न संख्या 206 को देखिएगा। अब यहाँ जनगणना वाला फिर से हाजिर हो गया है। पूछा जा रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा जिला सर्वाधिक ग्रामीण जनसंख्या वाले जो टॉप फोर डिस्ट्रिक्ट हैं यानी शीर्ष चार जिले हैं उनमें नहीं आता है। यहाँ बात हो रही है ग्रामीण आबादी की, और कौन सा जिला न्यूनतम ग्रामीण जनसंख्या वाले जो शीर्ष चार जिले हैं उसमें नहीं आता है। मतलब ये है कि जो आते हैं वो भी विकल्प में मौजूद हैं, इसीलिए आपको छांटना होगा। तो इसको बताइए 206।
206 का जो करेक्ट आंसर है वो इसमें डी हो जाएगा। यहाँ आप देख रहे हैं गोरखपुर और बागपत। गोरखपुर जो है वो टॉप फोर डिस्ट्रिक्ट में नहीं आता है, जो कि ग्रामीण आबादी सबसे ज़्यादा धारण करते हैं। और बाकी यहाँ आप देख रहे हैं बागपत को, जो कि न्यूनतम ग्रामीण आबादी को धारण करने के मामले में चार जिलों की जो ऊपर की रेंज है उसमें नहीं आता है। बाकी जो है वो आते हैं तो उनको आप एक क्रम से देख सकते हैं। डी वाले विकल्प को हम इसमें से चुनते हैं। प्रश्न संख्या 207 को देखते हैं। इनकरेक्ट ऑप्शन यहाँ चुनना है आपको। राई लोक नृत्य है, फोक, ये फोक डांस है और इसे मयूर नृत्य भी कहा जाता है। मतलब जो राई फोक डांस डांस है इसको हम मयूर डांस भी कहते हैं। इसके बाद दीप या दीपावली फोक डांस आप देख रहे हैं तो ये असल में अहिर कम्युनिटी के द्वारा इसकी परफॉर्मेंस दी जाती है। मतलब जो अहिर समुदाय है, अहिर जाति है, उनके द्वारा इसे किया जाता है। और कानरा लोक नृत्य जो है इसको धोबी समाज करता है। अभी पीछे हमने देखा था कानरा के बारे में। अब आपको ये बताना है कि इसमें गलती कहाँ पर है, क्योंकि नीचे जो डी वाला ऑप्शन है वो ये कहता है कि कुछ भी गलत नहीं है। अब ये आपके ऊपर है कि आप किसको चुनते हैं। तो करेक्ट आंसर इसका हो जाएगा डी वाला। इसमें कुछ भी गलत नहीं है, जितनी चीज़ें दी हुई हैं वो सभी के सभी सही हैं। तो ये तीनों का अलग अलग भी पूछा जा सकता है, आपको पता होना चाहिए कि किसके अंदर क्या चीज़ें होती हैं। इसके बाद अब 208वें प्रश्न की ओर बढ़ चलते हैं और यहाँ पूछा जा रहा है कि कौन सा लोक नृत्य कहार जाति के लोगों के द्वारा मांगलिक अवसर पर किया जाता है। जो मंगल अवसर होते हैं उस पर कहार जाति के लोग इसे प्रस्तुत करते हैं। साथ में आपको ये भी बताना है कि चौरसिया, चौरसिया भी एक लोक नृत्य यानी एक फोक डांस का नाम है, तो ये कौन से जिले में किया जाता है। यानी एक तरफ आपको जाति का नाम बताना है, माफ कीजिएगा, एक तरफ आपको लोक नृत्य का नाम बताना है और दूसरी तरफ दूसरे लोक नृत्य यानी चौरसिया के संदर्भ में आपको जिले का नाम बताना है। तो ये दो चीज़ें आपको एक साथ बतानी होंगी, जरा ध्यान से इस प्रश्न को देखिएगा और बताइए। तो 208वां जो है इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा इसमें बी वाला, धीवर और जौनपुर। देखिए धीवर जो है ये आ, किया जाने वाला लोक नृत्य है जिसको कि कहार जाति के लोग करते हैं, और जौनपुर का ये चौरसिया आप जानते ही हैं, ठीक है। तो इसमें बी वाले ऑप्शन को हम चुन लेते हैं। इसके बाद प्रश्न संख्या 209 को देखते हैं। धीवर लोग जो है थोड़े अलग होते हैं, कहारों से भिन्न होते हैं, लेकिन धीवर एक नृत्य का भी नाम है। असल में पहले के समय में सिंघाड़े बोए जाते थे, आजकल तो व्यावसायिक खेती होती है, तो सिंघाड़ों का जब बो, बोने का काम होता था तो धीवर लोग आते थे, वो सिंघाड़े की बेलें और सिंघाड़े के जो बीज होते थे उसको रोपते थे गढ़ी इत्यादि में, जो पानी के स्रोत होते थे। और उसके बाद वही आते थे और घड़े की नौका बना के, मतलब घड़े को आपस में बांध बांध कर नाव जैसा एक स्ट्रक्चर बनाते थे और उस पर बैठ कर उन सिंघाड़ों को तोड़ते थे और गाँव में बेचते थे। तो ये उनका काम होता था। फिलहाल आगे चलते हैं, 209 को देखते हैं। यहाँ सौरा या सोहरा लोक नृत्य है जो, जो है उसकी बात हो रही है। तो आपको ये बताना है कि ये कौन से जिले में नहीं होता है, जहाँ होता है वो नहीं बताना है, जहाँ पर नहीं होता है वो बताना है। साथ में आपको बताना है कि धुरिया नाम का एक फोक डांस है यानी लोक नृत्य है, वो कौन सी कम्युनिटी के लोगों के द्वारा किया जाता है। यहाँ दोनों चीज़ें एक साथ पूछी गई हैं, हालांकि परीक्षा में ये अलग अलग पूछा जाएगा, एक साथ दोहरे प्रश्न नहीं पूछे जाते, लेकिन एक प्रश्न में दो इन्फॉर्मेशन मिल जाए तो इससे अच्छा क्या हो सकता है। तो दो सौ नौवां जो है इसका राइट आंसर सी होना चाहिए, क्योंकि सोनभद्र में ये होता है।
माफ कीजिएगा, सोनभद्र में सोहरा जो है इसका प्रचलन नहीं है, बाकी सभी जगह है, जैसे हमीरपुर है, झांसी है, ललितपुर है। और कुम्हार समुदाय के जो लोग होते हैं, कुम्हार यानी मिट्टी के बर्तन बनाने वाले जो लोग होते हैं, उनके द्वारा धुरिया लोक नृत्य को किया जाता है। तो इसका जो सी वाला ऑप्शन है उसको हमने चुना। प्रश्न संख्या 210 आपकी प्रतीक्षा कर रहा है। यहाँ पर गलत विकल्प का आपको चयन करना है। 210वां आपने देखा। 210वें प्रश्न में आपसे यहाँ पेयर बना के दिया हुआ है, जैसे कि दीवारी पाई डंडा लोक नृत्य है। दीवारी पाई डंडा फोक डांस इसको कहा जाता है, इसको अहिर कम्युनिटी के द्वारा अंजाम दिया जाता है। बरेडी जो है इसको भी अहिर कम्युनिटी ही करती है। और देवी नाम का एक लोक नृत्य यानी फोक डांस होता है, उसको भी अहिर लोग ही किया करते हैं, यानी यादव बंधु किया करते हैं। तो आप ये बताइए कि इसमें गलती कहाँ पर है। 210वें का आप ध्यान से देखें तो सी वाला ऑप्शन गलत है। देवी लोक नृत्य जो है इसको अहिर समुदाय नहीं करता है, बाकी जितने आप देख रहे हैं वो सभी के सभी ठीक है। 210वें को आपने देखा, बाकी जितने भी हैं वो सभी के सभी सही है। प्रश्न संख्या 211 को देखते हैं। कौन सा लोक नृत्य ब्रज क्षेत्र में प्रचलित नहीं है, ब्रज का नहीं है, और कौन सा बुंदेलखंड का नहीं है, ये दोनों चीज़ें एक साथ आपको बतानी है। मतलब जोड़े में दिया है, पहला वाला ब्रज का नहीं होगा और दूसरा वाला बुंदेलखंड का नहीं होगा। तो ध्यान से देखें और बताएं। चरकुला ख्याल, धुरिया मयूर, झूला कानरा, रास बड़ेरी, इस तरीके से दिया हुआ है। 211 करेक्ट आंसर इसका बी हो जाएगा। यहाँ आप देख रहे हैं धुरिया और मयूर, धुरिया जो है ये ब्रज क्षेत्र का नहीं है और मयूर जो है ये बुंदेलखंड का नहीं है। बाकी अगर आप देखें तो चरकुला, झूला और रास ये तीनों ही ब्रज के हैं, बरेडी, मयूर और ख्याल ये तीनों ही बुंदेलखंड के। ऐसे करके हमने देखा तो इसमें से हमने बी वाले को ऑप्शन, बी वाले ऑप्शन को चुन लिया। आगे बढ़ते हैं। प्रश्न संख्या 212 में पूछा जा रहा है कि कौन सा लोक नृत्य मिर्जापुर और सोनभद्र में प्रचलित नहीं है और इसमें से कौन सा लोक नृत्य पूर्वांचल में नहीं होता है। पूर्वांचल क्षेत्र ही पूरा उससे एकदम अछूता है। तो यहाँ जो जोड़े दिए हैं उसमें कर्मा और नटवरी को आप देख रहे हैं, क्रम से देखिएगा। उसके बाद थडिया और कटघोड़वा है। कटघोड़वा में एक काठ का जो पुतला है उसको पहन के घोड़े वाला डांस किया जाता है। और कजरी और चौरसिया है, साथ में दादरा और चौला है, मतलब चौलर भी इसको कहते हैं, कई सारे नाम होते हैं। तो आप बताइए मिर्जापुर और सोनभद्र में कौन सा इसमें से प्रचलित नहीं है, साथ में पूर्वांचल में कौन सा नहीं है, ये सब लोक नृत्यों के नाम दे रखे हैं। दो सौ बारहवां जो है इसका करेक्ट आंसर डी हो जाएगा। दादरा जो है ना ये सोनभद्र मिर्जापुर में नहीं होता है, ठीक है, और पूर्वांचल का चौलर नहीं है। आगे बढ़ते हैं, प्रश्न संख्या 213 को देखते हैं। सही विकल्प का आपको चयन करना है। मिर्जापुर और सोनभद्र में ये डरकहरी लोक नृत्य होता है, इसको ढरकहरी भी कहा जाता है, ठीक है। धरकहरी असल में इसका जो सही उच्चारण है, देखिए अंग्रेजी से जब रूपांतरण होता है ना तो उच्चारण कुछ टेढ़े हो जाते हैं, तो ये धरकहरी फोक डांस है, ठीक है। अब आपने देखा पूर्वांचल रीजन में होता है ढेड़िया, अवध क्षेत्र में होता है दीवारी पाई डंडा, पीछे हमने देखा था। बुंदेलखंड का है धीवर। तो अब आप ये बताइए कि इसमें गलत तो सब है, सही कौन सा है? प्रश्न को ध्यान से देखिए। और 213वां जो आप देख रहे हैं इसका सही जवाब इसमें से हो जाएगा ए वाला, ठीक है। मिर्जापुर और सोनभद्र का ये धरकहरी जो दिया है ये एकदम परफेक्ट है। बाकी जो है उसे हमने पीछे देखा था, दीवारी पाई डंडा को भी हमने पीछे देखा है, धीवर वाला भी हमने देखा है और ढेड़िया को भी देखा है, इसलिए दोबारा यहाँ रिपीट करने की आवश्यकता नहीं है। ए को हमने चुन लिया जो कि सही है।
अब इसके बाद 213वें के बाद चलते हैं 214वें की ओर। प्रश्न संख्या अगला यानी 214, इसमें पूछा गया कि कौन सा लोक संगीत यानी फोक म्यूजिक जो है ये बुंदेलखंड क्षेत्र का नहीं है। जो बुंदेलखंड के हैं वो भी दिए हुए हैं, उसमें कोई एक अलग है। तो देखिए और बताइए, हरदौल पात है, नकटा है, ईसुरी फाग है और पनवारा है। ये सारे जो हैं ये लोक संगीत हैं, लोक जीवन के हैं। और 214वें का जो करेक्ट आंसर है वो इसमें बी हो जाएगा, नकटा। नकटा जो है ये पूर्वांचल क्षेत्र का है, ये बुंदेलखंड का नहीं है, ठीक है। तो इसमें से बी वाले को हम चुन लेते हैं। बाकी लाला हरदौल के जीवन चरित्र पर आधारित ये फोक म्यूजिक है, मतलब इसमें संगीत के माध्यम से लाला हरदौल की जो वीरता है उसको प्रदर्शित किया जाता है। पनवारा और ईसुरी फाग भी जो है ये बुंदेलखंड से जुड़ा हुआ है, लेकिन बी वाला जो है ये पूर्वांचल का है। प्रश्न संख्या 215 को देखते हैं। देवनागरी लिपि में लिखित जो हिंदी है, देवनागरी स्क्रिप्ट है हमारी हिंदी भाषा की। देखिए भाषा और लिपि दो अलग चीज़ें होती हैं। भाषा में हम बोलते हैं, जिस चीज़ को हम बोलते हैं वो भाषा है, और जिस रूप में हम भाषा को लिखते हैं, कागज़ पे दर्ज करते हैं, वो लिपि होती है। तो हमारी हिंदी भाषा की लिपि क्या है? देवनागरी। तो हिंदी को देवनागरी लिपि में लिखा जाता है और इसे उत्तर प्रदेश की राजभाषा कब घोषित किया गया था, वो डेट मतलब वो समय आपको बताना है। साथ में आपको ये भी बताना है कि 26 जनवरी और समय कौन सा था, मतलब कौन सा सन था, वहाँ से उत्तर प्रदेश के सभी कार्यालयों में जितने भी ऑफिस हैं वहाँ पे राजभाषा हिंदी के प्रयोग को कंपलसरी कर दिया गया, मतलब उसका प्रयोग आपको करना ही होगा, आप उससे बच नहीं सकते। तो ये दो काम होते हैं। अब इसमें आप बताइए कि डेट का मतलब जो समय का जोड़ा दिया हुआ है उसमें से कौन सा होगा। तो 215 का जो करेक्ट आंसर है वो इसमें डी हो जाएगा। ये 1947 का समय था, अक्टूबर 1947 का समय था जब प्रदेश की राजभाषा घोषित कर दिया जाता है हिंदी को। और उन्नीस सौ अड़सठ, 26 जनवरी उन्नीस सौ अड़सठ में उत्तर प्रदेश के सभी कार्यालयों में जो हिंदी है, मतलब राजभाषा हिंदी है, उसके प्रयोग को अनिवार्य कर दिया जाता है। तो ये सारे काम को हमने देखा। आगे बढ़ते हैं, प्रश्न संख्या 215 का जो करेक्ट आंसर है वो डी हो गया। 216वें को देखिए, उत्तर प्रदेश राज्य में कितने भारतीय भाषा केंद्र हैं ये आपको बताना है। प्लस आपको ये बताना है कि इन केंद्रों में कितनी भाषा के का शिक्षण किया जाता है, मतलब कितनी भाषाएं सिखाई जाती हैं। तो ये आप देखकर बताएं। इसमें जो पेयर दिया हुआ है, संख्याएं हैं, सीधे सीधे आपको जो फैक्ट है वो चुनना है। और इसका जो सही जवाब है वो इसमें ए हो जाएगा। पाँच है टोटल, मतलब पाँच अभी फिलहाल भारतीय भाषा केंद्र हैं और तेरह भाषाओं की शिक्षा वहाँ पर दी जाती है। अब ये करंट के घटनाक्रम के हिसाब से, मतलब जो तत्काल में घट रहा घटनाक्रम है उसके हिसाब से परिवर्तित भी हो सकते हैं, क्योंकि भाषा केंद्र नए खोले जा सकते हैं। फिलहाल हमने देखा। इसके बाद 217 को देखते हैं। पूर्वी हिंदी उपभाषा की बोली इसमें से कौन सी नहीं है। देखिए हिंदी जो है वो हमारी राजभाषा और मातृभाषा है, लेकिन इसकी भी बहुत सारी क्षेत्रीय बोलियां हैं जिन्हें कि हम उपबोली कहते हैं। उसमें भी दिशावार है, पश्चिमी हिंदी है, पूर्वी हिंदी है, ऐसे करके चलता है। तो पूर्वी हिंदी उपभाषा जो है उसकी बोली इसमें से कौन सी नहीं है वो आपको चुनकर बाहर करना है, और बिहारी उपभाषा की कौन सी बोली इसमें से नहीं है वो चुनकर आपको बाहर करना है। ये दो चीज़ें आपको इसमें से सेलेक्ट करनी होंगी। तो प्रश्न संख्या 217 को बहुत ध्यान से देखिएगा और बताइएगा। तो 217 जो है इसका करेक्ट आंसर डी हो जाएगा, इसमें से कोई भी नहीं।
मतलब ये हुआ ना कि ये जितनी यहाँ लिखी हुई हैं ये सभी पूर्वी हिंदी उपभाषा की बोलियाँ और आ, मतलब इसमें से अवधी, बघेली और छत्तीसगढ़ी को देख रहे हैं आप, ये पूर्वी हिंदी उपभाषा की बोली नहीं है। मतलब इसका ये है कि पूर्वी हिंदी उपभाषा जो है उसमें ये तीन बोलियां हैं, अवधी, बघेली और छत्तीसगढ़ी। वैसे ही बिहारी जो उपभाषा है, बिहारी हिंदी का जो टोन है उसमें भोजपुरी, मगही और मैथिली ये बोलियां हैं जो कि इसकी उपबोली के तौर पे आती है। तो इसमें से कुछ भी ऐसा नहीं है जिसे कि हम छांट सकें, इसीलिए हम कहते हैं कि उपरोक्त में से कोई भी गलत नहीं है, यानी सभी सही है। इसके बाद प्रश्न संख्या 218 को देखते हैं। यहाँ पूछा जा रहा है कि बुंदेली बोली जो है, बुंदेली जो आपकी बोली है, इसमें से निम्नलिखित में से किस राज्य, माफ कीजिएगा, किस जिले में नहीं बोली जाती है, उत्तर प्रदेश के कौन से जिले में नहीं बोली जाती है। वैसे ही कन्नौजी जो है वो यूपी के कौन से डिस्ट्रिक्ट में नहीं बोली जाती है, ये दो चीज़ आपको बतानी है। बुंदेली जहाँ नहीं बोली जाती है उस डिस्ट्रिक्ट का नाम आपको चुनना है, और जहाँ पर कन्नौजी नहीं बोली जाती है उस जिले का नाम आपको चुनना है। तो इसीलिए जोड़े के तौर पे दिया हुआ है और 218 का जो करेक्ट आंसर है वो इसमें हो जाएगा, ध्यान से देख लीजिए, ए वाला, इटावा और औराई, ये उरई है असल में, तो इटावा में नहीं बोली जाती है बुंदेली, इसका मतलब है कि जालौन, ओरछा और महोबा, इन तीनों जगहों पे बोली जाती है। तो इसमें से जो बोली जाती है वो क्षेत्र भी आपको इसी में मालूम हो जा रहा है प्रश्न के आधार पे। कुल मिलाकर इसका जो करेक्ट आंसर है वो इसमें ए हो जाएगा। इसके बाद 219वें प्रश्न को देखते हैं, करेक्ट ऑप्शन इसमें आपको चुनना है। तो यहाँ ध्यान से देखें, सही विकल्प का आपको चयन करना है कि छौछा शरीफ का मेला आगरा में लगता है, कल्कि महोत्सव संभल में लगता है, ऐसा दिया हुआ है। संकट मोचन संगीत उत्सव जो है ये असल में अंबेडकर नगर में, और सुलह कुल वाला जो है ये वाराणसी का है। तो आप ये बताइए कि इसमें सही कौन सा है। ध्यान से देखिएगा, कल्कि महोत्सव वाला एकमात्र सही दिया है, बाकी जितने हैं सब गड़बड़ है। कल्कि महोत्सव जो है ये एचोड़ा कंबोह जो है, एंचोड़ा कंबोह कहा जाता है, ये संभल जिले में पड़ता है, वहाँ पे आयोजित होता है। बाकी जितने भी हैं, जैसे कि किछौछा शरीफ वाला आप देख रहे हैं ये अंबेडकर नगर का है, वहाँ पे सूफी संत मखदूम अशरफ जहांगीर की जो मज़ार है उस पर ये लगता है। तो ये पहला वाला आप देख रहे हैं गलत है। उसके बाद संकट मोचन संगीत उत्सव, संकट मोचन से भी अगर आपने पकड़ा होता तो वाराणसी आप चले गए होते, काफ़ी बड़ा संगीत आयोजन होता है, तो ये वाराणसी का है। सुलह कुल वाला जो है ये आपका आगरा का है। तो इस तरीके से हम मिलान करते हैं, इसका जो बी वाला ऑप्शन है वही एकमात्र इसमें सही है। इसके बाद 220वें नंबर के प्रश्न को देखिएगा, इनकरेक्ट ऑप्शन इसमें चुनना है आपको, और कहा जा रहा है कि बताइए मिलान कौन सा इसमें से गलत है। तो कंपिल मेला या कंपिल फेयर जो है ये फर्रुखाबाद का है, होलिकोत्सव जो है ये मथुरा का है, कबीर मेला जो है ये बस्ती का है, और कजली मेला जो है ये बलरामपुर का है, ऐसे करके दिया हुआ है। गलती इसमें कौन सी है? डी वाले विकल्प में है, कजली मेला जो है ये बलरामपुर का नहीं है, ये आपका महोबा का है। ठीक है, कजली मेला जो है ये महोबा का है, यहाँ ये गलत दिया है, बाकी सब सही। नेक्स्ट 221 को देखते हैं, यानी 221। यहाँ पर देखें फिर से मेलों के नाम जो हैं वो जिलों के नाम से मिलाए हुए हैं, नॉट करेक्टली मैच यानी गलत की तलाश आपको करनी है। तो तरकुलहा मेला लगता है महाराजगंज में, परिक्रमा मेला लगता है अयोध्या में, आयुर्वेद महोत्सव मनाया जाता है झांसी में, और कजरी महोत्सव जो है ये मिर्जापुर का है। तो कुछ तो आप आराम से गैस गेस कर सकते हैं, मतलब झांसी का जो क्षेत्र है वैद्यनाथ फार्मास्यूटिकल के लिए प्रसिद्ध है, आयुर्वेदिक कंपनी है बहुत बड़ी।
है ना। तो ये आयुर्वेद महोत्सव वहाँ हो सकता है, संभावना हो सकती है। कजरी जो है ये मिर्जापुर से जुड़ी हुई है, तो आप जोड़ सकते हैं। तो इसमें से आप देखिए कौन सा जो है वो गलत है। ध्यान से देखें तो तरकुलहा वाला जो ऑप्शन है ना वो गलत है। तरकुलहा माता का मंदिर है और वहाँ लगता है तरकुलहा मेला, और ये कहाँ पर पड़ता है? गोरखपुर जिले में पड़ता है। तो इसीलिए इसमें से जो ए वाला ऑप्शन है उसको हम निकाल कर बाहर कर देते हैं, बाकी सब सही। 221 को देखते हैं भाई, यहाँ देखिए इनकरेक्ट ऑप्शन आपको चुनना है। तो इसमें डेट दी हुई है, जैसे कि उत्तर प्रदेश राज्य पर्यटन निदेशालय जो है, स्टेट डायरेक्टरेट ऑफ टूरिज्म, इसकी स्टैब्लिशमेंट होती है 1972 में। वैसे ही उत्तर प्रदेश राज्य पर्यटन विकास निगम यानी स्टेट टूरिज्म डेवलपमेंट कॉरपोरेशन जो है इसकी स्थापना होती है 1974 में। और ब्रज तीर्थ विकास परिषद जो है ये स्टैब्लिश होती है 2016 में। तो अब आप ये बताइए कि इसमें इनकरेक्ट ऑप्शन कौन सा है। 222 सी वाला हो जाएगा, ब्रज तीर्थ विकास परिषद जो दी हुई है ना यहाँ पे 2016 की नहीं है, क्योंकि 2017 में तो अधिनियम ही आता है इसके संदर्भ में, तो ये 2016 में पहले ही कहाँ से स्टैब्लिश हो जाएगी। बाकी जितना दिया है वो सही दिया है, डी को हम चुनेंगे नहीं, हमने सी को चुना, आगे चलते हैं। अब यहाँ यूनेस्को की लिस्ट में जो हमारी धरोहरें शामिल हैं, इसमें जो अमूर्त विरासत वाली लिस्ट होती है ना, उसके अंतर्गत रामलीला को शामिल किया गया है, कुंभ मेले को शामिल किया गया है, योग को भी विरासत के तौर पे शामिल किया गया है, और भी कई सारी हैं। तो आपको ये बताना है कि इसमें से गलती कहाँ पर है। तो 223 को आप देख रहे हैं, करेक्ट आंसर इसका क्या होगा, सी हो जाएगा। योग को 2018 नहीं बल्कि 2016 में शामिल किया गया था, ये आप देख रहे हैं यहाँ पे, ये विकल्प जो है ना ये गलत है, बाकी सब सही है तो उसको भी आप देख लीजिएगा। इसके बाद 224 को देखते हैं। यहाँ देखिए उत्तर प्रदेश के जो पुरातात्विक स्थल हैं, मतलब ये आर्कियोलॉजिकल साइट है यूपी की, इनका यहाँ पे दिया हुआ है कनेक्शन, मतलब इसमें कौन सा जो आर्कियोलॉजिकल साइट है वो कौन से ज़िले से या किस स्थान से संबंध रखता है, ऐसे करके दिया हुआ है। अब आपको ये देखना है कि सही कौन सा है, तो कौन सी जगह कहाँ पे मिली हुई है उसको ध्यान से देखिए। इसमें से करेक्ट आंसर 224 का क्या होना चाहिए, सी वाला होना चाहिए, ठीक है, 224 का सी वाला ऑप्शन सही होगा। प्रतापगढ़ सराय नाहर राय के साथ एकदम परफेक्ट मैच कर रहा है। लेकिन बाकी हस्तिनापुर का अगर आप देखें तो हस्तिनापुर जो है ये आपका मेरठ, मतलब आ, आज के समय में अगर हस्तिनापुर को देखना चाहें तो पूरा मेरठ का जो क्षेत्र है वो इसमें कवर होता है। वैसे ही सोहगौरा जो है ये गोरखपुर में पड़ता है, यहाँ का जो कॉपर प्लेट इंस्क्रिप्शन है, ताम्रपत्र लेख है, वो काफ़ी फेमस है। कपिलवस्तु आपका नेपाल में है, वैसे गोरखपुर के उत्तरी क्षेत्र के तौर पे भी हम इसे देखते हैं, लेकिन बेसिकली ये नेपाल में है। तो इस हिसाब से अगर हम देखें तो इसका जो सी वाला ऑप्शन है प्रतापगढ़ वाला, वही सही है। इसके बाद 225 को देखते हैं, यहाँ करेक्ट ऑप्शन आपको चुनकर बाहर करना है। तो गढ़ मुक्तेश्वर जो है ये हापुड़ में है, मतलब यहाँ उत्तर प्रदेश के जो तीर्थ स्थान है उनका नाम दिया हुआ है। नैमिषारण्य एक तीर्थ है जो कि बलिया में पड़ता है, श्रृंगवेरपुर जो है ये सीतापुर में पड़ता है, और भृगु मंदिर जो है भृगु ऋषि का आश्रम वगैरह वो आपका इलाहाबाद में यानी प्रयागराज में पड़ता है। अब इसमें आप देखिए कि सभी जो है वो गलत दे रखे हैं, केवल एक सही है। कौन सा सही है वो आपको चुनना है।
और 225 जो आप देख रहे हैं, इसका करेक्ट आंसर ए हो जाएगा। गढ़मुक्तेश्वर और हापुड़ वाला जो मिलान है वो परफेक्ट है। बाकी नैमिषारण्य को आप भी जानते हैं कि सीतापुर सीतापुर वाला क्षेत्र है, तीर्थ है ये। श्रृंगवेरपुर जो है वो आपका प्रयागराज वाले इलाके में पड़ेगा। और भृगु ऋषि का जो मंदिर है ये बलिया में, असल में महर्षि भृगु जो है वो जिनके वंश में आगे भार्गव जितने भी हैं वो पैदा होते हैं, मतलब इनके वंश में जितने ऋषि आगे पैदा होते हैं उनको भार्गव कहा जाता है। तो ये मतलब यहाँ आप देख रहे हैं भृगु ऋषि जो है वो बलिया जिले के मूल बाशिंदे थे और उस हिसाब से भृगु टेम्पल जो है वो बलिया में होना चाहिए। तो इसमें से करेक्ट आंसर सिर्फ गढ़मुक्तेश्वर वाला था, बाकी सब उल्टा सीधा मिला हुआ है। तो ए को चुना। इसके बाद 226 को देखते हैं। यहाँ देखें कतरनिया घाट वन्य जीव अभ्यारण्य जो है वो एटा में है, ऐसा दिया हुआ है। चंद्रप्रभा आपका बहराइच में चला गया है आजकल। और पटना वन्य जीव अभ्यारण्य उसे होना चाहिए कहाँ पे? पटना में होना चाहिए आपके हिसाब से, है ना? पटना नाम है तो पटना में होना चाहिए, लेकिन ये चंदौली में बैठा हुआ है। और समन वन्य जीव अभ्यारण्य जो है वो मैनपुरी में है, ऐसे करके दिया हुआ है। अब इसमें सही कौन सा है वो आपको बताना है, बताइए। देखिए समन वाला जो है ना वो एकदम सीधा साधा है, ये मैनपुरी में है, अपनी सही जगह पे बैठा हुआ है, बाकी जितने हैं वो गड़बड़ है। जैसे कि कतरनिया घाट को आप देख रहे हैं तो ये जो आपकी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है ये पड़ती है बहराइच में। और मजे की बात यह है कि उन्नीस सौ सत्तासी में इसको प्रोजेक्ट टाइगर का हिस्सा भी बनाया गया था और टाइगर के रहने लायक यहाँ अनुकूल दशा है, तराई क्षेत्र है, ठीक है, तराई क्षेत्र बाघों के लिए अच्छा माना जाता है। तो बहराइच इसका इलाका होगा, यहाँ एटा दे रखा है तो ये गलत हो गया। चंद्रप्रभा आपका चंदौली में रहेगा उन्नीस सौ सत्तावन, कभी एशियाई शेर भी यहाँ रहा करते थे, लेकिन अभी तो सिर्फ गिर में ही रहा करते हैं, मतलब गुजरात में चले गए हैं, अदरवाइज पहले यहाँ भी रहा करते थे। तो ये सब पटना वन्यजीव अभ्यारण्य ये पटना में नहीं है, ये है तो उत्तर प्रदेश में ही, लेकिन कहाँ पर पड़ता है? एटा में पड़ता है, ठीक है, ये एटा में पड़ता है। इस हिसाब से अगर हम देखें तो सिर्फ डी वाला सही। प्रश्न संख्या 227 को देखिए, सूर सरोवर पक्षी विहार, सूर सरोवर पक्षी विहार ये है कहाँ पे? बर्ड सेंचुरी की बात हो रही है, इसमें से कई सारी रामसर साइट भी हैं। तो ये आगरा में दिया है ऐसा, मतलब आपको इसमें से गलती तलाश करनी है, ये ध्यान दीजिएगा। चार जो अलग-अलग यहाँ जोड़े बनाए गए हैं ना, उसमें से गलत कौन सा है वो आपको खोजना है। तो सुर सरोवर आपका आगरा में है, ओखला जो है वो सिद्धार्थनगर में है, विजय सागर आपका महोबा में है और सरसई नवार जो है वो इटावा में है। तो इसमें से गलती कहाँ पर है देखिए और बताइए। ओखला वाला आप देखकर अंदाजा लगा सकते हैं कि ये सिद्धार्थनगर में कहाँ से चला जाएगा। ओखला मतलब न्यू ओखला, पुराना ओखला, तो ये ओखला जो है इसको आप किससे मिलाएंगे? नोएडा वाले हिस्से से मिला सकते हैं। तो इसमें से हम 227 में से किसको छांट कर बाहर करेंगे, ध्यान से देख लीजिए। 227 में का जो करेक्ट आंसर है वो बी हो जाएगा। गलती की तलाश हमने की, करनी थी तो हमने इसे बाहर कर दिया। तो ओखला पक्षी विहार कहाँ पे होगा बताइए, अब तो आप गेस कर चुके हैं ना, ये नोएडा में है, बाकी जितने हैं वो सही हैं, तो बाकी भी पूछे जा सकते हैं, उनको ध्यान से देख लीजिएगा। इसके बाद देखें 228, सरकार भालुओं का भी संरक्षण कर, करती है और यूपी गवर्नमेंट इस मामले में काफ़ी संजीदा है, लेकिन उसके बावजूद भालुओं को अभी भी सर्कस के तौर पर इस्तेमाल किया जाता है। ये एक बुरी बात है। तो भालू संरक्षण केंद्र आपका सोनभद्र में है, ऐसा दिया हुआ है, ठीक है। इसके बाद कहा गया है कि अमनगढ़ बाघ अभ्यारण्य यानी टाइगर रिजर्व ये आगरा में है, सूरजपुर वेटलैंड ये गौतम बुद्ध नगर में पड़ता है, और हाथी नाला जैव विविधता उद्यान यानी हाथी नाला बायोडाइवर्सिटी पार्क ये बिजनौर में है। जिलेवार लोकेशन दी है, इसमें कुछ एक ही सही हो सकता है, तो वो कौन सा है ये बताइए। साथ में जो नहीं सही हुए हैं उनको भी देखना है। तो इसमें से करेक्ट आंसर आपका सी होना चाहिए। देखिए सूरजपुर वेटलैंड वाला सही दिया है, गौतम बुद्ध नगर, बाकी जितने हैं सब के सब गड़बड़ हैं। ग्रेटर नोएडा में है सूरजपुर। बाकी आगरा की जो कीठम झील है उसके आसपास भालुओं को संरक्षित करने का इलाका डिसाइड किया गया है, तो यहाँ पर सोनभद्र नहीं बल्कि आगरा होना चाहिए था। अमनगढ़ बाघ अभ्यारण्य कहाँ पे है? बिजनौर में पड़ता है, तो यहाँ आगरा दे रखा है। हाथी नाला जैव विविधता उद्यान ये आपका सोनभद्र में है। तो ऐसे करके मिलाना था जो कि नहीं मिला हुआ था। इसके बाद दो सौ उनतीस को देखते हैं। प्रश्न संख्या दो सौ उनतीस में यूनेस्को की कल्चरल वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स जो हैं वो दी हुई हैं और ईयर ऑफ नोटिफिकेशन साथ में दे रखा है। तो आपको ये करना है कि इसमें मिल, मिलान करके जो सही है उसकी तलाश करनी है। तो फतेहपुर सीकरी जो है इसको मान्यता प्राप्त होती है उन्नीस सौ छियासी में, आगरा का जो किला है इसको उन्नीस सौ पचासी में, ताजमहल को उन्नीस सौ नवासी में। सभी सही है ऐसा भी विकल्प दिया है, लेकिन इसमें सब सही नहीं है, ये पक्की बात है। तो बताइए गलती कहाँ पर है और सही हमें किसको चुनना चाहिए? करेक्ट आंसर 229 का क्या होना चाहिए? इसमें से ए वाला हो जाएगा, फतेहपुर सीकरी वाला ठीक दिया है, ठीक है, फतेहपुर सीकरी उन्नीस सौ छियासी। लेकिन आगरा का किला और ताजमहल इन दोनों का अगर हम समय देखें तो उन्नीस सौ तिरासी का है, ये फतेहपुर सीकरी से पहले ही शामिल किए गए थे, यहाँ आप देख सकते हैं, ठीक है। तो बी और सी को हम इसमें से पहले रख देते हैं, यानी उन्नीस सौ तिरासी का इसका समय है, बाकी अब इसके बाद वाला है फतेहपुर सीकरी। इसमें महत्व के लिहाज से भी आप गेस कर सकते थे, मतलब ताजमहल का महत्व इन सारी इमारतों से ज़्यादा है, है ना, मतलब सभी महत्वपूर्ण है लेकिन उसमें ताजमहल ज़्यादा महत्वपूर्ण है, तो उसको तो पहले मान्यता मिल जाएगी ना, तो इसमें उन्नीस सौ नवासी की नौबत ही नहीं आएगी, वो तो और पहले का होना चाहिए। तो उस हिसाब से भी आप पकड़ सकते थे। फिलहाल इसमें आप देखें उन्नीस सौ तिरासी के दोनों हैं, आगरा का फोर्ट भी और ताजमहल भी, फतेहपुर सीकरी जो है वो उन्नीस सौ छियासी का है। इसमें हमें सही की तलाश करनी थी तो हमने ए को चुना। आगे बढ़ते हैं, दो सौ तीस को देखते हैं। अब ये मज़ेदार क्वेश्चन है, इसमें कहा गया है कि गलत विकल्प का चयन करिएगा। तो गलत विकल्प का चयन कैसे करें? सुरहा ताल झील जो है वो बलिया में है, चिलुआ ताल अच्छा नाम है ना, चिलुआ ताल, तो चिलुआ ताल आपकी इटावा में है ऐसा कहा गया है। कीरत सागर जो है वो महोबा में है और कोकिला कुंड जो है ये मथुरा में पड़ता है। अब आप ये बताइए कि ये जो पानी के स्रोत हैं यानी झीलें हैं, असल में लेक्स हैं, इनका गलत मिलान कहाँ पर है, गलत विकल्प कौन सा है?
तो 230 को आप ध्यानपूर्वक देखिएगा और इसका जो करेक्ट आंसर है वो इसमें बी हो जाएगा, चिलुआ ताल। ये चिलुआ ताल जो है ये कतई इटावा में नहीं है, असल में ये गोरखपुर का जो एकदम उत्तरी छोर है, हिमालय से सटा हुआ तराई क्षेत्र, वहाँ पे है और काफ़ी बड़े साइज़ की है। इसके जीर्णोद्धार की बात चल रही थी, अब कितना हुआ वो पता नहीं, लेकिन हाँ बात तो चल रही थी, बाकी सब सही। इसके बाद 231वें को देखते हैं। करेक्ट ऑप्शन इसमें से चुनना है। राजघाट परियोजना जो है ये वाराणसी की है, मतलब इसका जो लोकेशन है वो वाराणसी है। वैसे ही माता टीला बांध परियोजना जो है ये ललितपुर की है। मुसाक हंद जो है ये चंदौली का है और अहरौरा डैम जो है ये झांसी में है, ऐसा कहा गया है। तो आपको सिर्फ बांध परियोजना और जिला ही नहीं जानना है, साथ में आपको नदी का नाम भी जानना है। फिलहाल इसमें ये बताइए कि सही कौन सा है, कोई एक ही सही हो सकता है। तो देखिए आप, राजघाट बांध परियोजना जो है ये उत्तर प्रदेश और मध्य प्रदेश का ज्वाइंट प्रोजेक्ट है, मतलब इसमें दोनों ही लाभ लेते हैं और ये बेतवा नदी पर बनी हुई है। उत्तर प्रदेश में ललितपुर जिला जो है उस जद में ही आती है, तो इसमें ललितपुर डिस्ट्रिक्ट होना चाहिए था, जो कि वाराणसी दे रखा है, तो ये गलत हो गया है ना, तो इसको गलत काट देते हैं। यहाँ देखिए, इसके बाद माता टीला डैम प्रोजेक्ट जो है ये भी मध्य प्रदेश उत्तर प्रदेश का कॉमन है, ललितपुर इसका भी हो जाएगा, तो ये हालांकि सही दिया हुआ है। उसके बाद आप मुसाक हंद को देख रहे हैं, तो मुसाक हंद जो है ये चंदौली में है, एकदम परफेक्ट, और यही हमारा सही उत्तर हो जाएगा। अहरौरा कहाँ पे है, तो अहरौरा, अहरौरा जो है ये आपका मिर्जापुर में पड़ जाएगा। ऐसे आपने देखा, बाकी सब गलत है, सिर्फ सी वाला इसका सही है। अब इसके बाद 232वें प्रश्न में आपसे पूछ लिया गया कि बाबा साहेब भीमराव अंबेडकर विश्वविद्यालय ये आपका किस शहर में स्थित है, तो यहाँ पर लखनऊ होना चाहिए, ठीक है, लखनऊ में ये स्थित है बाबा साहेब भीमराव अंबेडकर विश्वविद्यालय, और इसे आपने देखा। इसके बाद 233 को देखते हैं, कौन सा उत्तर प्रदेश का सबसे पुराना वन्य जीव अभ्यारण्य है। अब ऐसे प्रश्न गलत करके मत आइएगा, ये बार बार घिसे हुए क्वेश्चन है और ऐसे कभी कभी पूछ लिए जाते हैं। तो ये कौन सा है, चंद्रप्रभा है चंदौली वाला, ठीक है, चंद्रप्रभा चंदौली वाला जो है ये सबसे पुराना है और इसीलिए हम इसमें से सी वाले विकल्प का चयन करते हैं। प्रश्न संख्या 234 आपसे पूछने की कोशिश कर रहा है कि कौन सी औद्योगिक कंपनी यानी इंडस्ट्रियल कंपनी जो है उसकी लोकेशन प्रयागराज में नहीं है, अर्थात तीन की है, तो वो भी आप जानते रहिए। इसमें वैद्यनाथ आयुर्वेदिक फार्मास्यूटिकल फर्म है इलाहाबाद में, उसके अलावा हिंदुस्तान केबल लिमिटेड है, त्रिवेणी स्ट्रक्चरल लिमिटेड है, और आप देख रहे हैं कि सिंथेटिक रबर फैक्ट्री भी इलाहाबाद में है, ऐसा दिया हुआ है। अब आप इसमें से छांट दीजिए जो अलग है, तो अलग कौन सा हो जाएगा। सिंथेटिक रबर की फैक्ट्री हालांकि काफ़ी बड़ा औद्योगिक क्षेत्र जो है वो नैनी में विकसित हो रहा है, मतलब एक औद्योगिक नगर के तौर पे नैनी डेवलप हो रहा है इलाहाबाद का, लेकिन वहाँ पे सिंथेटिक रबर फैक्ट्री नहीं है। सिंथेटिक रबर फैक्ट्री कहाँ पे है, बरेली में पड़ती है। इसकी जो लोकेशन है वो बरेली में है और इसीलिए हम डी वाले ऑप्शन को बाहर कर देते हैं, बाकी तीनों जो हैं वो आपकी प्रयागराज में मौजूद। अब इसके बाद चलते हैं 235वें प्रश्न की ओर। पूछा गया कि कौन सा संगीत संस्थान यानी म्यूजिकल इंस्टीट्यूशन जो है वो वाराणसी में लोकेट, लोकेट करता है, उसकी लोकेशन जो है वो वाराणसी में।
तो ध्यानपूर्वक देखिएगा, state academy of fine arts Varanasi में होगा नहीं, college of art and craft ये भी होने से रहा, भारतेंदु नाट्य अकेडमी को अभी पीछे ही देखा है। तो इसमें से बचता क्या है? भारत कला भवन, आप अच्छी तरह जानते हैं कि ये वाराणसी में है, तो इस तरह के जो बहुत पुराने ढर्रे के क्वेश्चन है वो भी पूछे जाते हैं। इसके बाद देखें 236वें प्रश्न को। अब पूछा गया कि उर्दू को द्वितीय राजकीय भाषा घोषित किया गया था, अभी पीछे आपने देखा है, ये सारी चीज़ें रिपीट कर रही है, इसीलिए यहाँ पे जल्दी जल्दी देखा जा रहा है। तो दो सौ छत्तीसवां जो आप देख रहे हैं इसका करेक्ट आंसर क्या होना चाहिए? सी वाला, उन्नीस सौ नवासी। उन्नीस सौ नवासी में इसको घोषित किया गया था। इसके बाद दो सौ सैंतीस पूछा जा रहा है कि कानपुर में स्थित डॉक्टर अंबेडकर प्रौद्योगिकी विकलांग प्रौद्यो-, यहाँ दो दो बार प्रौद्योगिकी है, जरा अंग्रेजी की ओर चलते हैं। देखिए यहाँ पे सही दिया है, doctor Ambedkar institute of technology for handicapped located in Kanpur was establish in which of the following year. ये हैंडीकैप्ड के लिए मतलब जो विकलांग लोग हैं, मतलब आज की भाषा में कहें तो दिव्यांग लोग हैं, उनके लिए ये इंस्टीट्यूट इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी है। इसकी लोकेशन है कानपुर में, ये जगह भी आपको बता दी है तो जगह पूछी जा सकती है। फिलहाल इसके इस्टेब्लिशमेंट का समय बताइए। तो दो सौ सैंतीसवां जो आप देख रहे हैं इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ए वाला, ये उन्नीस सौ सत्तानवे का है, 1997 में इसको इस्टेब्लिश किया गया था। इसके बाद प्रश्न संख्या 238, गलत विकल्प का आपको चयन करना है। Night safari park greater Noida में है, एग्रो पार्क प्रयागराज में है, बुद्ध थीम पार्क जो है ये वाराणसी में है और परफ्यूम पार्क और, और कहीं हो ही नहीं सकता है, तो ये कन्नौज में है। इसमें से कोई एक गलत है। 238 को आप ध्यान से देखें, करेक्ट आंसर क्या होगा? बी वाला हो जाएगा। एग्रो पार्क जो है ये प्रयागराज में दिया हुआ है, यही इसमें से गलत है। अब एग्रो पार्क कई जगह पे है, एक जगह पे नहीं है, तो इस हिसाब से इसमें प्रयागराज नहीं होगा। बाकी आप देख रहे हैं कि जितने भी विकल्प हैं वो सही हैं। आगे बढ़ते हैं, प्रश्न संख्या दो सौ उनतालीस, कछुआ वन्यजीव अभ्यारण्य, ये तो आप जानते ही हैं वाराणसी में है, सिंपल है एकदम, तो ए वाले को चुना और तुरंत आगे चलते हैं। बिरजू महाराज का संबंध किस घराने से है ये भी आप ही बताइए, बताइए कहाँ पे, मतलब किस घराने से इनका ताल्लुक रखता है। ये लखनऊ घराने के हैं, ठीक है। बिरजू महाराज का संबंध जो है वो लखनऊ घराने से है। यहाँ आपने देखा कौन से घराने में कौन कौन से प्रसिद्ध संगीतकार या वादक या कोई नृत्य विधा के मा, जो मास्टर हैं वो पाए जाते हैं, तो वो घराने का आपको पता होना चाहिए। इसके बाद 241 को देखें, कौन सा घर जो गायक, इसमें गायकों के नाम दिए हैं असल में, तो कौन सा गायक जो है वो गायन की ख्याल शैली से संबंधित है, ख्याल स्टाइल जो सिंगिंग का है उससे कौन सा सिंगर बिलोंग करता है। यहाँ कुछ नाम दिए हैं जैसे रसूलन बाई हैं, गिरिजा देवी हैं, असद अली खां हैं और भीमसेन जोशी हैं, पंडित भीमसेन जोशी। ख्याल गाने में कौन उस्ताद है इसमें से बताइए। 241 डी हो जाएगा पंडित भीमसेन जोशी। अच्छा, आपने वो नेशनल चैनल पे, मतलब डीडी नेशनल जो है उस पे वो गाना सुना है कि नहीं? काफ़ी पुराना है, मिले सुर मेरा तुम्हारा। अगर आप वहाँ उसको प्रकाशित होता हुआ नहीं देख रहे हो तो आप यूट्यूब पे सुन सकते हैं। उसमें आप देखेंगे पंडित भीमसेन जोशी को दिखाया गया है, वो अपने मुंह से आलाप कर रहे हैं, मतलब उनकी ओरिजिनल आवाज़ उसमें दिखाई गई काफ़ी अच्छे ढंग से। तो ख्याल गायकी में ये मास्टर। इसके बाद 242 को देखें, दो सौ बयालीसवां जो है इसमें कहा गया कि उत्तर प्रदेश के कौन से जिले में लाल मिट्टी नहीं पाई जाती है, मतलब तीन उन जिलों का नाम भी आप देखेंगे जहाँ पे लाल मिट्टी पाई जाती है, तो ऐसे प्रश्नों में फ़ायदा होता है। फिलहाल बताइए, तो देखिए 242 यहाँ जो क्वेश्चन है इसका करेक्ट आंसर क्या होना चाहिए, बी वाला हो जाएगा ना। बी वाले को चुन लेंगे क्योंकि ललितपुर में लाल मिट्टी नहीं पाई जाती है। दो सौ तिरालीस को देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा जिला वर्ष 2011 में सृजित नहीं किया गया था? उत्तर प्रदेश में वर्तमान में पचहत्तर जिले हैं, लेकिन जो अभी दस साल के बीच बीच का डाटा है उसमें कौन से जिले जो है वो कब सृजित किए जाते हैं उसके आधार पे आपको देखना होगा। तो इसमें आप देखें और बताएं। तो उत्तर प्रदेश का कौन सा जिला सृजित नहीं किया गया था 2011 में? देखिए दो सौ तिरालीस, तो ए वाला हो जाएगा ना कासगंज। कासगंज नहीं सृजित किया गया था, बाकी संभल, हापुड़ और शामली तो ये बने थे 2011 में ही, तो इसमें से ए वाले को चुनकर बाहर कर देते हैं। इसके बाद दो सौ चौवालीस को देखते हैं, select the correct option related to यहाँ जो बोलियां हैं उससे संबंधित आपको चुनना है और ये कौन से क्षेत्र में बोली जाती है। जैसे भोजपुरी का क्षेत्र है फर्रुखाबाद, बघेली का है वाराणसी, कन्नौजी का है प्रयागराज और बुंदेली का है झांसी। सब उल्टा सीधा दिया हुआ है। अब इसमें आप बताइए, तो देखिए दो सौ चौवालीस जो है ना इसका करेक्ट आंसर डी हो जाएगा, बुंदेली, बुंदेलखंड क्षेत्र झांसी। तो यहाँ पर जो डी वाला ऑप्शन है बुंदेली से मिला लीजिए। बाकी आप देख रहे हैं कि भोजपुरी का जो क्षेत्र है वो पूर्वांचल है, हालांकि ये मूल रूप से बिहार की है, लेकिन फिर भी भोजपुरी भोजपुर से निकल कर आकर पूर्वांचल जो यूपी का है वहाँ भी फैली हुई है, तो वाराणसी में बोली जाती है। और बाकी जो कन्नौजी और बघेली है उनका क्षेत्र आप देख ही रहे हैं। तो 245 की ओर चलते हैं। 245 में आपसे पूछा गया कि कौन सा प्रमुख नाट्य संस्थान मथुरा में है। तो इसमें नाट्य संस्थान यानी जो ड्रामा इंस्टीट्यूट है उनके नाम दिए हैं, जैसे यायावर है, स्वस्तिक है आपका, और रूपांतर है, साथ में श्री नाट्यम है। देखकर बताइए। और 245 का जो करेक्ट आंसर है वो इसमें बी हो जाएगा। स्वस्तिक जो है ये आपका मथुरा में है, बाकी जो है वो मथुरा में लोकेट नहीं करते। इसके बाद 246 को देखते हैं, निम्नलिखित में से किस वर्ष दुधवा राष्ट्रीय उद्यान को राष्ट्रीय उद्यान का दर्जा मिलता है? 246 को आपने देखा, इसका जो करेक्ट आंसर है वो डी हो जाएगा, दुधवा को मिलता है 1977 में। दुधवा राष्ट्रीय उद्यान को, मतलब वो पहले से ही वन्यजीव उद्यान और अभ्यारण्य था, लेकिन उसे राष्ट्रीय उद्यान यानी नेशनल पार्क का दर्जा कब मिलता है वो आपसे पूछा जा रहा है। तो 246 में हमने चुना किसको, डी वाले को। आगे बढ़ते हैं, प्रश्न संख्या 247 पूछा जा रहा है कि मतलब आगे ब्लैंक स्पेस देकर आपसे पूछा जा रहा है कि मुख्य रूप से कौन सा जानवर उत्तर प्रदेश के विंध्य विंध्याचल के जंगलों में पाया जाता है। विंध्य पर्वतमाला जो है वहाँ जो कटीले वन और मध्यम आकार के वन पाए जाते हैं उसमें कौन सा पशु आपको बहुतायत दिख सकता है? तो हाथी पाया जाता है, हिरण पाया जाता है, चिंकारा मिलता है यानी काला हिरन, या राइनोसोरस यहाँ पाए जाते हैं। आपने कभी विंध्याचल के पहाड़ों में गैंडा देखा है? बताइए इसमें से कौन सा होगा? तो दो सौ सैंतालीस करेक्ट आंसर क्या होगा? सी होगा, चिंकारा पाया जाता है। ये जो चिंकारा है ना ये मिलता है, जो सघन वन क्षेत्र है वहाँ पाया जाता है। पहले तो अष्टभुजी वाले जो जंगल हुआ करते थे वहाँ भी आपको दिखता था, लेकिन अब वहाँ से चल दिया है, पलायन कर गया है, क्योंकि वहाँ मानव बस्तियाँ बहुत तेज बढ़ रही। हम लोग हैबिटेट नष्ट करते जा रहे हैं जो जीव हैं उनका, तो वो समाप्त होते जा रहे हैं, वो अपना दायरा सिकुड़ते जा रहे हैं और अंत में नष्ट हो रहे हैं। इसके बाद 248 को देखते हैं।
तो यहाँ आप देखें कि उत्तर प्रदेश में स्थित जो बांध है उनके बारे में कुछ यहाँ जानकारी दे रखी है। अब इसमें से ऑड ऑप्शन आपको चुनकर बाहर करना है, तो इनकी लोकेशन के हिसाब से और नदी के हिसाब से इन्हें अलग किया गया है। देखिए इसमें बताएं तो 248 जो है इसका करेक्ट आंसर क्या होगा, ए हो जाएगा। इसमें ध्यान से देखिए, मौदहा दिया है, रोहिणी दिया है, जामिनी दिया है और शहजाद दिया है। इसमें से मौदहा जो है वो भिन्न है, ठीक है, बाकी जो है वो एक जैसे हैं। अब इसके बाद दो सौ उनचास को देखते हैं, कौन सा शहर यमुना के तट पे नहीं है? यमुना के तट पे इसमें से कौन सा नहीं है बताइए। तो देखिए इसका सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, यमुना के तट पे वाराणसी नहीं है, बाकी जितने भी हैं वो सब यमुना के किनारे हैं। वाराणसी जो है वो वरुणा और असी नदियों के बीच में है, गंगा भी यहाँ से गुजरती है। तो ये सब आपने देखा। इसके बाद 250 को देखते हैं, पूछा गया है कि कौन से वर्ष उत्तर प्रदेश में वन निगम की स्थापना की गई थी। जो फॉरेस्ट कॉरपोरेशन है वो कब इस्टेब्लिश किया जाता है यूपी का, यहाँ तारीखों के साथ समय दिया हुआ है, आप देखें और बताएं। तो 250 का जो करेक्ट आंसर है वो इसमें बी हो जाएगा, 25 नवंबर 1974। ये समय था 25 नवंबर 1974 का। इसके बाद दो सौ इक्यावन की ओर चलते हैं। उत्तर प्रदेश के किस शहर में देश की पहली दुग्ध सरकारी संघ की स्थापना की जाती है? जो मिल्क कोऑपरेटिव यूनियन है वो इस्टेब्लिश की जाती है और ये देश में पहली रहती है। उत्तर प्रदेश के कौन से शहर में इसको इस्टेब्लिश किया जाता है वो शहर का नाम आपको बताना है। प्रश्न आपसे पूछ रहा है, नीचे विकल्प दिए हैं लखनऊ, आगरा, वाराणसी और प्रयागराज। देखिए और बताइए। तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो इसमें ए हो जाएगा, लखनऊ में स्थापना की जाती है, यहाँ आपने देखा, ठीक है, लखनऊ को चुन लिया। आगे चलते हैं, दो सौ बावन को देख लेते हैं। खनिज संसाधनों के बारे में यहाँ जो गलत मिलान है उसका चयन आपको करना है। तो पोटाश लवण यानी पोटाश साल्ट जो है वो महोबा से प्राप्त होता है, हीरा प्राप्त होता है हमें मिर्जापुर से, यूरेनियम प्राप्त होता है ललितपुर से और कोयला प्राप्त होता है सोनभद्र से। तो आप ये बताएं कि इसमें से गलत कौन सा है। दो सौ बावन को आपने देखा, करेक्ट आंसर इसका ए होगा, पोटाश लवण महोबा से नहीं प्राप्त होता है, बाकी सारी इंफॉर्मेशन यहाँ एकदम परफेक्ट। ठीक, दो सौ तिरपन को देखते हैं। Which of the following tribe is not found in Sonbhadra district of Uttar Pradesh? Sonbhadra में इसमें से कौन सी जनजाति नहीं पाई जाती है? तो दो सौ तिरपन का करेक्ट आंसर हमें क्या, क्या चुनना चाहिए बताइए। ए वाला हो जाएगा, सहरिया नहीं पाई जाती है, बाकी सब तो पाई ही जाती है, पहाड़िया पाई जाती है, अगरिया पाई जाती है, पटारी भी पाई जाती है, लेकिन सहरिया यहाँ पे नहीं पाई जाती। इसके बाद दो सौ चौवन को देखते हैं। अब दो सौ चौवन में पूछा जा रहा है कि उत्तर प्रदेश में पाई जाने वाली निम्नलिखित में से किस जनजाति के द्वारा बजहर नाम का त्यौहार मनाया जाता है। बजहर एक तरह का फेस्टिवल है जो कि एक ट्राइब सेलिब्रेट करती है, वो कौन सी है? थारू लोग हैं, गोंड हैं, बुक्सा हैं कि जौनसारी? देखें और बताएं। तो दो सौ चौवन का करेक्ट आंसर ए हो जाएगा। यहाँ आप देखें थारू जनजाति जो है वो असल में बजहर नाम का त्यौहार मनाती है, ठीक है, इसका जो करेक्ट आंसर है वो इसमें थारू ट्राइब होना चाहिए। इसके बाद दो सौ पचपन को देखते हैं। बनारस हिंदू विश्वविद्यालय की स्थापना, अब ये तो आप कर ही सकते हैं, इसमें कोई आपको डाउट नहीं होना चाहिए। आगे बढ़ते हैं, अमेठी जिले का मुख्यालय कहाँ है ये बताइए।
कभी कभी क्या होता है ना, जिले के नाम से मुख्यालय का नाम नहीं होता है और ऐसा ज़्यादातर जिलों के साथ होता है। तो बताएं इसमें जो विकल्प दिया है। और दो सौ छप्पन जो है इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा बी वाला, गौरीगंज है, अमेठी जिला है, मुख्यालय उसका गौरीगंज है। वैसे ही भदोही जिला है, मुख्यालय उसका ज्ञानपुर है। इसके बाद आगे चलते हैं, फिलहाल इसका बी वाला सही था। दो सौ सत्तावन का अगर देखें तो which has been the capital of Uttar Pradesh since 1836। अब उत्तर प्रदेश राज्य का कई बार जो है जोड़ तोड़ उसमें हुआ है, मतलब नाम परिवर्तन हुआ है, उसमें क्षेत्रों को जोड़ा गया है, निकाला गया है, साथ में राजधानी बदली गई है। तो इसमें ये पूछा गया है कि जो 1836 का समय था उस समय उत्तर प्रदेश की कैपिटल क्या थी, मतलब उस समय उत्तर प्रदेश की राजधानी क्या थी, बताइए। 1836 का टाइम है, दो सौ सत्तावन को आप देख रहे हैं, इसका ए हो जाएगा। उस समय आगरा थी, बाद में आप देखते हैं कि अठारह सौ अट्ठावन से प्रयागराज को घोषित किया जाता है, तो वो बाद की स्थिति है, लेकिन ये 1836 का समय है तो आगरा थी। इसके बाद आप देख रहे हैं दो सौ अट्ठावनवें प्रश्न को पूछा गया कि उत्तर प्रदेश और भारत की पहली महिला मुख्यमंत्री रही हैं। उत्तर प्रदेश में भी पहली थी और भारत की भी पहली महिला मुख्यमंत्री थी। इनका नाम क्या था? ये सुचेता कृपलानी थी या सरोजनी नायडू थी? क्योंकि बाकी जो विकल्प हैं वो काम के नहीं। तो दो सौ अट्ठावन को आपने देखा, करेक्ट आंसर क्या होना चाहिए? सुचेता कृपलानी होना चाहिए, ठीक है। तो सुचेता कृपलानी को चुनेंगे, यानी ए वाला विकल्प हमारा सही होता है। अब 260वें प्रश्न की ओर चलते हैं, माफ़ कीजिएगा दो सौ अट्ठावन के बाद 260 नहीं बल्कि दो सौ उनसठ आता है, तो गिनतियों के क्रम में थोड़ी सी मिस्टेक। अब यहाँ कहा गया कि उत्तर प्रदेश राज्य विधानसभा, माफ़ कीजिएगा उत्तर प्रदेश राज्य विधान परिषद यानी उत्तर प्रदेश state लेजिस्लेटिव काउंसिल, इसका फॉर्मेशन कौन से ईयर में होता है, कौन से वर्ष में होता है, नीचे समय दे रखा है। अब इसमें से आपको चुनना है और सही जवाब देना है। तो इसका जो सही जवाब है वो बी हो जाना चाहिए। देखिए 1937 में होता है, वहाँ से ही अपना काम करना शुरू करती है, हालांकि आज़ादी वैसी नहीं रहती है लेकिन फिर भी। तो दो सौ उनसठ का जो करेक्ट आंसर है वो इसमें बी हो जाएगा। अब दो सौ साठवें प्रश्न में आपसे पूछा गया कि central water and power research station, central water and power research station इनमें से किस स्थान पे? अब ये आप बताइए। तो देखिए इसमें से तो कहीं नहीं है, central water and power research station की लोकेशन अपने प्रदेश में है ही नहीं है, ये तो पुणे में है, पुणे महाराष्ट्र में इसकी लोकेशन पड़ती है, तो इसमें पुणे आप ऐड कर लीजिएगा यानी महाराष्ट्र। इसके बाद दो सौ इकसठ की ओर चलते हैं। Pandit Deendayal Upadhyay institute of archaeology ये कहाँ पे है बताइए, इसकी लोकेशन दो सौ इकसठ को आप देख रहे हैं, ये आपका ग्रेटर नोएडा में पड़ता है, दीनदयाल इंस्टीट्यूट ऑफ आर्कियोलॉजी, यहाँ जो ए वाला ऑप्शन है उसको चुन लेते हैं। इसके बाद प्रश्न संख्या दो सौ बासठ, अब इसमें आपसे पूछा गया कि हरिऔध कला केंद्र भवन जो है वो कहाँ पे है? आजमगढ़, बलिया, वाराणसी, प्रयागराज। अब इसमें से आपको चुनना है और इसमें से जो करेक्ट आंसर है वो आजमगढ़ हो जाएगा। हरिऔध कला केंद्र, ये आपने देखा, ए वाले ऑप्शन को हम चुन लेते हैं।
दो सौ तिरसठ पार्वती अरंगा पक्षी अभ्यारण्य किस जिले में है? ये तो एकदम सीधा क्वेश्चन है, बताइए इसमें से। ये गोंडा में है तो इसमें से हम जो डी वाला ऑप्शन है उसको चुन लेते हैं, आगे बढ़ते हैं। प्रश्न संख्या दो सौ चौंसठ, which of the following option is not correctly match. तो सहरिया जनजाति जो है ये सोनभद्र की है, बैगा जो है ये भी सोनभद्र की है, अगरिया जो है ये भी सोनभद्र की है और पतरी जो है ये भी सोनभद्र के हैं, ऐसा दिया है। आप बताएं कि इसमें से गलत कौन सा है? दो सौ चौंसठ। सहरिया जो है ये सोनभद्र में कहाँ पाई जाती है? अभी पीछे ही हमने देखा था कि सहरिया यहाँ नहीं पाई जाती हैं। बाकी जो जनजातियाँ आप देख रहे हैं, जनजातियों के मामले में सोनभद्र काफ़ी धनी है, लेकिन सहरिया लोग यहाँ पे नहीं पाए जाते हैं। तो ए वाले ऑप्शन को हम आराम से एलिमिनेट कर सकते हैं। अब इसके बाद देखें यहाँ कुछ फिर जनजातियों से रिलेटेड क्वेश्चन है, मतलब ट्राइब, ट्राइबल लोगों से जुड़ा हुआ है। गलत विकल्प का आपको चयन करना है। पहले वाले में कहा गया कि जो खैरवार लोग होते हैं वो अलग-अलग त्योहारों जैसे कि होली है, नवरात्रि है, आपकी अनंत चतुर्दशी है बरसात में पड़ती है, इन सब में कर्मा नृत्य करते हैं। कर्मा नृत्य इनके लिए खुशी का नृत्य होता है। माहीगीर एक जनजाति का नाम है जो कि इस्लाम को मानते हैं, यानी वो मुस्लिम है। और गोंड जनजाति के लोग स्प्रिट का प्रयोग करते हैं शराब के रूप में, क्योंकि स्प्रिट भी नशा करता है, उसमें अल्कोहल होता है, डाइल्यूट फॉर्मेट में होता है तो उतना ज़्यादा नशीला नहीं, लेकिन होता है। और चेरो जनजाति जो है ये मुख्य रूप से सोनभद्र और वाराणसी जिलों में निवास करती है। अभी हाल फिलहाल में news आई थी कि लोग खासतौर पे जो बच्चे हैं जिनकी पहुंच में अल्कोहल इत्यादि नहीं है और उन्हें नशे की लत लग, लगी हुई है, तो वो जो वाइटनर होता है उसको सूंघ कर और उसे सेवन करके अपना नशे की जो संतुष्टि है उसको प्राप्त करते हैं, क्योंकि उसमें भी स्पिरिट होता है बहुत तेज़। <laughs> तो ये एक टेक्नोलॉजी है। फिलहाल आप बताएं दो सौ पैंसठवें में गलत कौन सा है। यहाँ अलग-अलग जानकारियाँ दी हुई हैं और 265 जो है इसका करेक्ट आंसर इसमें सी हो जाएगा। यहाँ कहा गया कि गोंड जनजाति के लोग स्प्रिट का प्रयोग शराब के लिए कर, करते हैं, नहीं, वो देसी उत्पाद इस्तेमाल करते हैं, ये स्प्रिट वगैरह नहीं इस्तेमाल करते हैं। शराब मतलब जो मदिरा होती है ना, वो ज़्यादातर ट्राइबल लोग इस्तेमाल करते हैं, लेकिन पीछे आपने देखा था जैसे थारू लोग हैं तो वो चावल का माड़ निकाल के उसका फिर फर्मेंटेशन करके उसमें किण्वन की प्रक्रिया करवा के उससे शराब बनाते हैं। तो वैसे ही ये लोग महुआ इत्यादि का प्रयोग करते हैं, लेकिन स्प्रिट का प्रयोग नहीं करते। इसके बाद दो सौ छाछठ को देखते हैं। देखिए 2011 का जो सेंसस था उसके अंतिम आंकड़ों के हिसाब से उत्तर प्रदेश राज्य के उन सात जिलों में से किसकी जनसंख्या 10 लाख या उससे ज़्यादा, मतलब 10 लाख ही से अधिक या 10 लाख ही जो नगर हैं, उस हिसाब से किस जिले की जनसंख्या सबसे कम है, मतलब जितने 10 लाख ही हैं उनकी रेंज यहाँ दी हुई है, उसमें सबसे कम आबादी वाला जो जिला है वो आपको चुनना है। दो सौ छाछठ को आप देख रहे हैं, ये हो जाएगा प्रयागराज। इसमें से अगर आप देखें तो प्रयागराज। इसके बाद आगे चलते हैं, प्रश्न को ध्यान से समझ लीजिए। 2011 के अंतिम आंकड़ों के हिसाब से सात जिले जिनकी की जनसंख्या 10 लाख या उससे ज़्यादा है, 10 लाख है या उससे अधिक है, तो उसमें से किसकी आबादी सबसे कम है। आकार के लिहाज से प्रयागराज बड़ा है, लेकिन यहाँ 10 लाख ही जो आबादी के मामले हैं उसमें अगर आप देखें तो ए वाले को हम चुन लेंगे। इसके बाद दो सौ सड़सठ को देखते हैं। यहाँ अगर आप ध्यान से देखें तो कहा गया कि गलत विकल्प कौन सा है बताइए। बुद्ध थीम पार्क जो है ये सारनाथ में है, मतलब वाराणसी में है। एग्रो पार्क जो है ये बाराबंकी और वाराणसी दोनों जगह है, ये कई स्थानों पर खुल रहा है। इसके बाद मेगा फूड पार्क जो है ये ग्रेटर नोएडा में है और साइंस पार्क जो है ये संडीला माने हरदोई में पड़ता है। तो अब ये देखिए कि इसमें गलती कहाँ पर है। 267 को आप देख रहे हैं और इसका जो सही जवाब है वो इसमें सी हो जाएगा। मेगा फूड पार्क जो ग्रेटर नोएडा दिया हुआ है वही एकमात्र इसमें गलत है, बाकी सब तो सही है। प्रश्न संख्या दो सौ अड़सठ को देखें, यहाँ पर फिर से स्टेटमेंट, मतदाताओं के लिहाज से सबसे छोटा संसदीय क्षेत्र जो है वो महोबा है। ये इसमें मतलब वोटर्स यहाँ पे सबसे कम है। मतदाताओं के लिहाज से सबसे बड़ा संसदीय क्षेत्र गाजियाबाद है और अनुसूचित जाति के लिए आरक्षित की गई सीटों की संख्या उत्तर प्रदेश में सत्रह है, जबकि राज्यसभा में सीटों की संख्या है इकतीस। इसमें गलती कहाँ पर है ये आपको बतानी है। प्रश्न संख्या दो सौ अड़सठ को आप देख रहे हैं। तो मतदाताओं के लिहाज से सबसे छोटा संसदीय क्षेत्र जो है वो महोबा नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पर हम ए वाले ऑप्शन को चुनकर बाहर कर लेते हैं। प्रश्न संख्या दो सौ उनहत्तर को देखते हैं, कौन सा विकल्प सही सुमेलित नहीं है आपको बताना है। तो राष्ट्रीय वनस्पति अनुसंधान संस्थान आपका वाराणसी में है, नेशनल बोटेनिकल रिसर्च इंस्टीट्यूट ये आपका वाराणसी में है। बीरबल साहनी पुरा वनस्पति विज्ञान संस्थान यानी पैलियोबॉटनिक से संबंधित जो इंस्टीट्यूट है बीरबल साहनी के नाम पे, वो आपका लखनऊ में है। भारतीय पशु चिकित्सा अनुसंधान संस्थान इज्जत नगर बरेली में है और कृषि वानिकी अनुसंधान केंद्र जो है वो झांसी में है। ऐसे करके दो सौ उनहत्तरवां प्रश्न दिया हुआ है और इसका जो सही जवाब है वो इसमें कौन सा होना चाहिए, ए वाला होना चाहिए। राष्ट्रीय वनस्पति अनुसंधान संस्थान वाराणसी ये सही नहीं है, बाकी जितना दिया हुआ है वो ठीक है। सब्जी अनुसंधान संस्थान वाराणसी में है, लेकिन ये बॉटनिकल रिसर्च इंस्टीट्यूट की बात हो रही है तो ये वाला गलत है, बाकी सब सही है। तो इन्फॉर्मेशन आप इकट्ठी करिए। इसके बाद महाजनपद और कैपिटल फिर से आ गया, इसमें गलत की तलाश आपको करनी है। तो कौशल महाजनपद की राजधानी श्रावस्ती, वत्स की दिया हुआ है इंद्रप्रस्थ, चेदी की दिया हुआ है शुक्तमती, शुक्तिमती यानी शक्तिमती, और सूरसेन महाजनपद की मथुरा। अब आप बताएं कि इसमें से कौन सा होगा, मतलब गलत कौन सा होगा। तो साफ साफ देखकर मालूम हो रहा है कि इसका जो करेक्ट आंसर है वो वत्स, वत्स वाला होगा, क्योंकि इंद्रप्रस्थ जो है ये हस्तिनापुर और इंद्रप्रस्थ ये कुरु महाजनपद की राजधानी है, न कि वत्स की, ठीक। तो ये हम इसमें से बाहर कर लेते हैं। दो सौ इकहत्तर को देखते हैं, बी वाले विकल्प को हमने चुनकर निकाल दिया। दो सौ इकहत्तर में पूछा गया कि which of the following option is not correctly match. अब यहाँ भी वही बात, तो कल्कि फेस्टिवल जो है ये संभल का है, पीछे हमने ऐसे देखे थे। सुलहकुल फेस्टिवल जो है वो आगरा का है, संकट मोचन उत्सव प्रयागराज का है और काशी गंगा महोत्सव जो है वो वाराणसी का है। साफ साफ देखकर मालूम हो रहा है कि इसमें गलत कौन सा है। संकट मोचन उत्सव, संकट मोचन माने संकट मोचन हनुमान जी का जो मंदिर है वो कहाँ पे है, वाराणसी में है। तो उस हिसाब से 271 का जो करेक्ट आंसर है वो इसमें सी हो जाएगा, यही गलत है। संकट मोचन उत्सव जो कि संगीत कार्यक्रम होता है, जाने माने संगीतज्ञ लोग वहाँ इकट्ठे होते हैं, तो ये वाराणसी का है, बाकी सब सही। प्रश्न संख्या दो सौ बहत्तर को देखते हैं। यहाँ पूछा गया कि करेक्ट ऑप्शन कौन सा है। तो बेरिया घाट का मेला जो है ये बांदा में लगता है, शाकंभरी देवी का मेला सहारनपुर में नहीं बल्कि शाहजहांपुर में लगता है, श्रृंगीरामपुर का मेला फर्रुखाबाद में और सोरों का मेला जो है ये मेरठ में लगता है। आप बताइए कि इसमें से सही कौन सा है। तो एकमात्र इसमें सही जो है वो श्रृंगीरामपुर वाला है, फर्रुखाबाद में लगता है, वही एकमात्र इसमें ठीक है, बाकी सब गड़बड़।
आगे बढ़ते हैं, मेरठ का नौचंदी मेला और सरधना वाला जो है वो काफ़ी फेमस है। दो सौ तिहत्तर को देखते हैं, इनकरेक्ट ऑप्शन इसमें चुनना है आपको। बेला सागर झील महोबा में है, शेखा झील अलीगढ़ में है, सुर सरोवर आपका आगरा में है और नौह जो है, नौह झील का नाम है, महोबा में है। आप बताइए गलती कहाँ पर है? दो सौ तिहत्तर करेक्ट आंसर इसका डी हो जाएगा। नौह जो है ये महोबा में नहीं है, नौह झील जो है ये महोबा में नहीं है। आपको कमेंट सेक्शन में जवाब, जवाब देना है कि नौह लेक यानी नौह झील जो है ये कहाँ पे है। बाकी सब सही। प्रश्न संख्या दो सौ चौहत्तर को देखते हैं, कौन सा विकल्प सही सुमेलित नहीं है? एक जनपद एक उत्पाद योजना उत्तर प्रदेश। अब इसमें वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट में ध्यान से देखिएगा, मथुरा का सैनिटरी फिटिंग है, अमे-, अमेठी का मूज उत्पाद है, जालौन का आपका हस्तनिर्मित कागज कला है और गाजीपुर का जनजातीय शिल्प है। दो सौ चौहत्तर को आपने देखा और आपने पीछे भी देखा था कि गाजीपुर जिले की वॉल हैंगिंग काफ़ी फेमस है और उसे वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट यानी ओडीओपी में शामिल किया गया है। ट्राइबल क्राफ्ट तो जो जनजातीय क्षेत्र जैसे लखीमपुर खीरी है और भी कई जगह पे ट्राइब्स रहती हैं तो वहाँ से बनाती हैं, तो उनके लिए वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट उनको मिला हुआ है, लेकिन गाजीपुर उसमें नहीं आएगा तो डी वाले ऑप्शन को हम निकाल देते हैं, बाकी सब सही। प्रश्न संख्या 275 में पूछा गया कि इनकरेक्ट ऑप्शन कौन सा है, जल्दी से बताइए। तो लौह अयस्क हमको प्राप्त होता है ललितपुर से, यूरेनियम प्राप्त होता है बांदा से, ठीक है, और चाइना क्ले जो है वो हमको मिलती है यानी चीनी मिट्टी वो मिलती है सोनभद्र और बांदा से, दोनों जगह से। फेलस्पार हमें प्राप्त होता है झांसी से, इसको फेल्डस्पार नहीं पढ़ा जाता है, आ, लिखते हैं फेल्डस्पार लेकिन पढ़ते हैं फेलस्पार। तो अब इसमें से आप बताइए कि गलती कहाँ पर है। 275 और 275 का जो करेक्ट आंसर है वो आप, आप भी जानते हैं कि यूरेनियम जो है वो ललितपुर से प्राप्त होता है, वो बांदा में कब से निकलने लगा, और यूरेनियम जहाँ से भी निकलता है वहाँ समस्याएं पैदा करता है, क्योंकि ज़मीन के अंदर जब तक दबा रहता है तब तक उसके रेडिएशन से लोग बचे रहते हैं। जैसे कि जादूगोडा की जो माइंस हैं वो इसका जीता जागता नमूना है। वहाँ बिरहोर आदिवासियों का पूरा कबीला रहा करता था और वो सिर्फ यूरेनियम का उत्खनन होने की वजह से अलग-अलग बीमारियों का शिकार होकर वहाँ से उजड़ गए। तो ये एक दुखदाई चीज़ है। फिलहाल यहाँ आप देख रहे हैं ललितपुर से इसका संबंध है, बांदा से नहीं, बाकी सब सही है। 276 को देखते हैं, पूछा गया कि मोतीलाल नेहरू बाल संग्रहालय की स्थापना, अब ये सीधा सीधा क्वेश्चन है, बताइए 276 का सही जवाब क्या होना चाहिए। इसका जो सही आंसर है वो बी वाला होगा। 1957 का टाइम था, उन्नीस सौ सत्तावन, यहाँ हमने चुना। अब पूछा गया कि उत्तर प्रदेश में लखनऊ, कानपुर और मेरठ जो मंडल है इनसे कितने जिले संबद्ध हैं। तो पीछे आपने लखनऊ मंडल और कानपुर मंडल को देखा था, दोनों में छः छः थे। अब मेरठ में कितने हैं ये आपको पता होना चाहिए। एक मंडल में कितने जिले हैं, जैसे आपका जो भी मंडल है, आप जिस जिले में रहते हैं उसके हिसाब से, तो उसमें आपको पता होना चाहिए कि एक मंडल में कितने जिले, हर मंडल में बराबर नहीं होते। तो 277 को देखिए और बताइए। सी वाला हो जाएगा, तीनों में ही छः छः मंडल हैं, लेकिन आकार के लिहाज से लखनऊ बड़ा है, ठीक है, तो छः को हमने चुना। इसके बाद आप आगे देखें, दो सौ अठहत्तरवें प्रश्न में आपसे पूछा गया कि अप्रवासी भारतीयों की समस्या हेतु राज्य में जो एनआरआई विभाग है, फिर से ये क्वेश्चन रिपीट किया है, पीछे भी था, पीछे हमने इसको हल किया है एकदम शुरुआत में। तो यहाँ जो दो सौ अठहत्तरवां क्वेश्चन है इसका करेक्ट आंसर सी हो जाएगा, 2014।
2014 में इसको स्थापित किया जाता है। इसके बाद पूछा गया कि उत्तर प्रदेश न्यायिक अनुसंधान और प्रशिक्षण केंद्र जो है ये किस जिले में स्थित है। दो सौ उन्यासीवें प्रश्न को आप देख रहे हैं और इसका जो सही जवाब है यहाँ पर हो जाएगा बी वाला, लखनऊ में स्थित है। उत्तर प्रदेश न्यायिक अनुसंधान और प्रशिक्षण केंद्र जो है इसकी लोकेशन लखनऊ में है। 279 को आपने देखा। इसके बाद आगे चलते हैं, प्रश्न संख्या 280 को देखते हैं। राज्य में इलाहाबाद हाई कोर्ट की स्थापना कब की गई थी, वो डेट आपको बतानी है। दो सौ अस्सीवें को आप देख रहे हैं और 280 जो है इसका सही जवाब इसमें बी वाला हो जाएगा। यहाँ ध्यान से आप देखें, ये 17 मार्च अठारह की बात है। 17 मार्च अठारह की बात है, इसे हमने देखा। इसके बाद प्रश्न संख्या दो सौ इक्यासी को देखते हैं। निम्नलिखित में से प्रदेश में केंद्रीय कारागार कौन सा है, ये आपको बताना है। और लखनऊ, नैनी, आगरा, बरेली, इसमें जो ऑप्शन दिए हुए हैं उन्हें आप देख रहे हैं। और इसमें से जो सही जवाब है वो इसका बी वाला हो जाएगा। ये नैनी में है, सेंट्रल जो जेल है वो आपकी कहाँ पे है, नैनी में है, और इसका जो बी वाला ऑप्शन है वो सही है। इसके बाद दो सौ बयासीवें को देखते हैं। संपूर्णानंद कारागार प्रशिक्षण संस्थान ये कौन से स्थान पे है बताइए। दो सौ बयासी, ये छोटे छोटे क्वेश्चन है। और दो सौ बयासी जो है इसका सही जवाब ए वाला हो जाएगा, ये लखनऊ में है। संपूर्णानंद जेल ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट जो है वो असल में कहाँ पे है, लखनऊ में इसकी लोकेशन है। तो दो सौ बयासी को हमने चुना ए वाले विकल्प को। दो सौ तिरासी को देखते हैं। पूछा गया कि उत्तर प्रदेश राज्य सूचना आयोग का गठन कौन से वर्ष में हुआ था, 2003, 2004, 5, 6 ऐसे करके दिया हुआ है। और दो सौ तिरासी जो है इसका सही जवाब सी वाला हो जाएगा, यहाँ आप देख रहे हैं 2005। प्रश्न संख्या दो सौ चौरासी, वीर बहादुर सिंह पुरुष और महिला स्पोर्ट्स कॉलेज जो है, मतलब ये मेल और फीमेल दोनों यानी मैन और वुमेन दोनों के लिए है, ये कौन से स्थान पे है बताइए। तो वीर बहादुर सिंह ये कहाँ पे, मतलब इनका जो ये स्पोर्ट्स कॉलेज की स्थापना है कौन से क्षेत्र में, कौन से जिले में हुई है, लखनऊ, इटावा, गोरखपुर और कानपुर, यहाँ जिलों के नाम दिए हैं। और दो सौ चौरासी जो आप देख रहे हैं इसका सही जवाब हो जाएगा सी वाला, ठीक है, यहाँ आपने देखा। इसके बाद आगे बढ़ते हैं, प्रश्न संख्या दो सौ पचासी को देखते हैं। Shri Kanshiram institute of technology, Shri Kanshiram institute of technology इसकी लोकेशन कहाँ है बताइए। तो दो सौ पचासी का जो सही जवाब है वो बी हो जाएगा, लखनऊ में इसकी लोकेशन है, Kanshiram institute of technology Lucknow. दो सौ छियासी, उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग की स्थापना, अब ये तो आप कमेंट सेक्शन में बताइएगा, ये यहाँ पर नहीं बताया जाएगा। यूपी पीएससी जो है उत्तर प्रदेश पब्लिक सर्विस कमीशन, उसको कब इस्टेब्लिश किया गया था वो डेट आपको इसमें से बतानी है। इसके बाद दो सौ सत्तासीवां आपसे पूछ रहा है कि उत्तर प्रदेश का पहला साइंस पार्क कहाँ पे स्थापित किया गया था। दो सौ सत्तासी को आप देख रहे हैं, करेक्ट आंसर इसका ए हो जाएगा गाजियाबाद, गाजियाबाद में सबसे पहले स्थापित किया गया था। इसके बाद दो सौ अट्ठासी की ओर चलते हैं। कौन सा जिला तीन ओर से मध्य प्रदेश से घिरा हुआ है, सिर्फ एक ओर से उत्तर प्रदेश से लगा हुआ है, तो ये मामूली उत्तर प्रदेश से चिपका हुआ है, बाकी ऐसा लगता है कि ये मध्य प्रदेश का ही हिस्सा है। ऐसा कौन सा जिला है? दो सौ अट्ठासी को आप देख रहे हैं, ये ललितपुर है, थोड़ा सा उत्तर प्रदेश से लगा है, बाकी मध्य प्रदेश में पूरी तरह से मर्ज है।
इसके बाद दो सौ नवासी को देखिए, यहाँ पूछा गया कि सबसे ज़्यादा नम जमीन कहाँ पर पाई जाती है, सबसे ज़्यादा जो मॉइस्ट मॉइस्चर वाला लैंड है वो कहाँ पे पाया जाता है। तो हाथरस है, बागपत है, सोनभद्र है और बरेली है। इसमें आप तराई क्षेत्र के हिसाब से गेस कर सकते हैं नमी कहाँ ज़्यादा हो सकती है। फिलहाल दो सौ नवासी को आप देख रहे हैं और इसका जो सही जवाब है वो इसमें सी हो जाएगा। ठीक है, प्रश्न संख्या 290 में पूछा जा रहा है कि कुल कृषि पारिस्थितिकी क्षेत्रों की संख्या कितनी है। ये भी एकदम सीधा प्रश्न है और इसका जो सही जवाब है वो क्या होगा, डी हो जाएगा, 20 है टोटल फिलहाल। इसके बाद दो सौ इक्यानवे में पूछा गया कि भीतरी मंदिर कहाँ पे है, भीतरी मंदिर कहाँ पे है बताइए। दो सौ इक्यानवे सी हो जाएगा, गाजीपुर में है। गुप्तकालीन यहाँ पे अवशेष है, स्कंदगुप्त का जो भीतरी अभिलेख है उसमें हूणों को किस प्रकार से उसने भारत से खदेड़ा था ये उसमें विस्तृत तौर पे लिखा हुआ है। तो ये धुआर्जुन भीतरी का क्षेत्र है। मंदिर क्या है, मतलब स्थापत्य है, ध्वंसावशेष, तो गाजीपुर में है। इसके बाद दो सौ बानवे को देखते हैं। यहाँ पर कहा गया कि लखनऊ में कला और शिल्प महाविद्यालय की स्थापना कौन से वर्ष में की गई थी। दो सौ बानवे को आप ध्यान से देखें और बताएं। तो करेक्ट आंसर इसका क्या होना चाहिए, उन्नीस सौ ग्यारह, उन्नीस सौ ग्यारह। ये डेट आपको याद करनी पड़ेगी, लिख कर याद करेंगे तो आसानी होगी। इसके बाद आप देखें किंग जॉर्ज मेडिकल कॉलेज कब स्टैब्लिश किया गया था, ये भी आप डेट देख लीजिए। तो ए वाला हो जाएगा, किंग जॉर्ज की स्थापना कब होती है, उन्नीस सौ ग्यारह में होती है। ये सब उन्नीस सौ ग्यारह वाले हैं, ए वाले ऑप्शन को हम चुन लेते हैं। इसके बाद दो सौ चौरानवे को देखते हैं, मास्टर चंदगी राम स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स। अब ये आप देखिए कहाँ पे स्थित है, मास्टर चंदगी राम स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स। यहाँ जिलों के नाम दिए हैं, देखिए और बताइए। तो 294 जो है इसका करेक्ट आंसर बी हो जाएगा। ठीक है, बी वाले ऑप्शन को चुन लेते हैं, इटावा, ये इटावा में स्थित। आगे बढ़ते हैं 295, यहाँ पर पूछा गया कि अप्रैल पार्क कहाँ पे स्थित है। अप्रैल पार्क या अप्रैल पार्क आप कह लीजिए, इसकी लोकेशन कहाँ है, ट्रोनिका सिटी में है माने गाजियाबाद में है, ग्रेटर नोएडा में है कि बंथर जो उन्नाव का है वहाँ पे है, कि रूमा कानपुर वाला जो है वहाँ पे स्थित है। इसकी लोकेशन कहाँ है, बस इतना ही आपको चुनना था। और 295 जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा ए वाला, ट्रोनिका सिटी में ये है, अप्रैल पार्क जो है इसकी लोकेशन ट्रोनिका सिटी में। इसके बाद 296 यानी दो सौ छियानवे बायोटेक्नोलॉजी पार्क कहाँ पे है आपको बताना है। दो सौ छियानवे को ध्यान से देखिए और बताइए। और इसका जो सही जवाब है वो इसमें ए हो जाएगा, ये लखनऊ में है। ठीक है, लखनऊ में। गुरु गोविंद सिंह स्पोर्ट्स कॉलेज, अब इसकी लोकेशन आप बताएं, सब वन लाइनर है। और 297 जो है इसका राइट आंसर बी होना चाहिए, लखनऊ में है ये भी, गुरु गोविंद सिंह स्पोर्ट्स कॉलेज है, लखनऊ में इसकी लोकेशन है, लोकेशन के हिसाब से यहाँ पे दिया हुआ है। ठीक, तो दो सौ सत्तानवे को हमने देखा। इसके बाद दो सौ अट्ठानवे में कहा गया कि भारतीय दलहन शोध संस्थान यानी पल्सेस रिसर्च इंस्टीट्यूट जो है वो कहाँ पे है, तो इसमें लखनऊ, प्रयागराज, कानपुर और आगरा दे रखा है, आप इसमें से देखें और बताएं। तो 298 जो है इसका राइट आंसर सी हो जाएगा, ये कानपुर में है। दलहन शोध संस्थान जो है ये आपका कानपुर में पड़ता है। अब फिर से एक बार सेंसस हाजिर हो गया है और कहा कि उत्तर प्रदेश के कौन से जिले में सबसे कम महिला साक्षरता पाई जाती है, फीमेल लिटरेसी रेट जो है वो लोवेस्ट कहाँ पे है, वो जिले का नाम आपको चुनकर बताना है। तो बलिया, देवरिया, गोरखपुर और रामपुर 2011 के सेंसस के अकॉर्डिंग। 299 का जो राइट आंसर है वो इसमें डी हो जाएगा, रामपुर। ठीक है, रामपुर में सबसे कम है।
तो आपको कमेंट सेक्शन में जवाब देना है। बहुत सारे प्रश्न आपसे पूछ लिए, आगे भी पूछे जाते रहेंगे। तो रामपुर में सबसे कम है, सबसे ज़्यादा कहाँ पे है ये भी आपको साथ में बताना है। इसके बाद थ्री हंड्रेड यहाँ पे हमने तेरह शतक लगा लिया, बहुत खुशी की बात है, लेकिन अभी दो शतक और लगाने हैं। तो तीन सौवां प्रश्न आपसे पूछ रहा है कि मंदिरों में संगीतबद्ध अर्चना पद्धति की शुरुआत, संगीतबद्ध अर्चना पद्धति की शुरुआत इसमें से किसके द्वारा की गई थी? तो ये स्वामी वल्लभाचार्य थे, हरिदास जी थे, या श्री केलीमाल जी थे, या इसमें से कोई भी संत नहीं था, सब अपने मन से ही किया जाता रहा। तो संत लोग ही ऐसी परंपरा को शुरू करते हैं और ये वल्लभाचार्य थे। वल्लभाचार्य के बारे में एक कहानी प्रचलित है कि इनके माता पिता दक्षिण भारत के रहने वाले थे और वो काशी की ओर प्रस्थान करते हैं। उस समय इनकी माता गर्भवती रहती हैं, मतलब यही पैदा होने वाले रहते हैं। तो ऐसी कंडीशन में उसी अवस्था में ये तीर्थ यात्रा पर निकल पड़ती हैं और एक मरे हुए शिशु को घने जंगलों में जन्म देती हैं और उसकी साँसें नहीं चल रही थी, तो ये छोड़कर आगे बढ़ जाते हैं दोनों ही दंपति, बड़े ही दुखी होते हैं। लेकिन जैसे ही आगे बढ़ते हैं तो एक जटाधारी साधु इन्हें रोकता है और कहता है कि अपने शिशु को तुम पीछे वन्य जीवों के दायरे में छोड़कर और कहाँ आगे जा रहे हो। तो इन्हें बड़ा अचंभा होता है कि वो तो मर चुका था, लेकिन जब वहाँ पहुँचते हैं तो ये पुनः जीवित हो गए थे। तो इन्हें ईश्वर ने जीवित किया था ऐसा माना जाता है। उसके बाद ये अपना क्षेत्र बना लेते हैं काशी वाला, और यहाँ पर ये मंदिरों में अपना संगीतबद्ध अर्चना की शुरुआत करते हैं। हालांकि भजन कीर्तन से बहुत सारे संतों का जोड़ है, जैसे कि आप चैतन्य महाप्रभु को देखते हैं, लेकिन फिलहाल इसमें से जो विकल्प है उसमें वल्लभाचार्य को हम चुनेंगे। इसके बाद तीन सौ एक को देखते हैं। यहाँ जो पहला प्रश्न है तीन सौ के बाद, ईरानी फारसी और भारतीय राग। आपने देखा हिंदुस्तानी शैली जो है वो बहुत से विदेशी रागों से प्रभावित होती है, तो ईरानी फारसी और भारतीय रागों को किसने मिक्स करने का काम किया, ये काम किसका था बताइए। तो जहांगीर कर रहा था, जहांगीर का ये काम हो सकता है, आप सोच कर देखिएगा। बाकी असित कुमार हलदार जी जो है ये तो चित्रकार हैं, तो ये कहाँ से राग को मिक्स करेंगे। अमीर खुसरो कर सकते हैं। अब इसमें आप थोड़ा गेस करके कर, जो काम है उसको अंजाम दे सकते हैं। करेक्ट आंसर इसका क्या होगा, अमीर खुसरो ही होगा। इस तरह के प्रैक्टिकल वर्क जो है ना म्यूजिक के क्षेत्र में, वो अमीर खुसरो बड़े पैमाने पर करते थे। तो ये हमने देखा। इसके बाद तीन सौ दोवें नंबर के प्रश्न को देखिए। इसमें कहा गया कि किसने चित्र और मूर्तिकला पर पचास से ज़्यादा किताबें लिखी हैं। ये सारे प्रश्न जो हैं घुमा घुमा कर रिपीट हो रहे हैं, पीछे हमने इन सबको देखा है। तो चित्र और मूर्तिकला पर पचास से ज़्यादा पुस्तकें लिखने का जो एक महान काम है उसको किसने किया है? ये ललित मोहन सेन जी का काम है, चमन सिंह ने किया है, अदारंग ने किया है, या हुसैन शाह शर्की शासन करना छोड़कर किताबें लिख रहा था। <laughs> इसमें आप बताइए। तो तीन सौ दो नंबर का जो क्वेश्चन है इसका करेक्ट आंसर भी हो जाएगा, ये चमन सिंह का काम था। चमन सिंह चमन इनको कहा जाता था, मतलब एक चमन से संतोष नहीं था तो पिछुआ एक चमन लगा लेते थे, तो चमन सिंह चमन, ये हमने देखा। इसके बाद तीन सौ तीन को देखते हैं। थोड़ा मजा लेके पढ़ना चाहिए, मतलब एकदम आप एक ढर्रे में पढ़ेंगे ना सोने लगेंगे, इसलिए।
अब आप देखिए तानसेन, बैजू बावरा, बैजू सिर्फ लिखा हुआ है, बैजू नाम था, बैजनाथ नाम था, बैजू बावरा और गोपाल, ये सब आठ शिष्य थे। मतलब यहाँ तीन के ही नाम आप देख रहे हैं, बाकी जो हैं वो भी दिए हुए, मतलब पांच और इसके अलावा हैं। ये सब किसके शिष्य थे? इतने सारे जो विद्यार्थी हैं वो किससे संगीत की शिक्षा ले रहे थे? सीधी बात है, स्वामी हरिदास से ले रहे थे। स्वामी हरिदास जो हैं वो इन सब के गुरु थे, जिसमें से कि बैजू बावरा जो है वो स्वतंत्र गायन की पद्धति को अपनाते हैं, मतलब वो अपने गुरु के समान किसी के गुलाम नहीं रहते, वो दरबारी संगीतकार नहीं थे। तानसेन जो है वो चाटुकारिता करना शुरू करते हैं, अच्छे गायक तो थे, संगीतकार थे बेजोड़, लेकिन वो चाटुकार बन जाते हैं। तभी तो वो अकबर और स्वामी हरिदास वाली कहानी हम लोग सुनते हैं कि तानसेन का एक संगीत, मतलब तानसेन की राग को सुनकर अकबर ने कहा कि तुमसे बढ़िया संगीतज्ञ दुनिया में कोई दूसरा नहीं हो सकता है। तो वो कहे कि आप गलत हैं शहंशाह, मेरे जो गुरुजी हैं वो मुझसे कहीं बेहतर गाते हैं, मैं तो उनके सामने कुछ नहीं हूँ। तो अकबर मानने को तैयार नहीं होता है। तब वो सिद्ध करने के लिए दोनों लोग स्वामी हरिदास के पास जाते हैं, जो कि उस समय हिमालय में अपनी साधना कर रहे थे। और वहाँ पहुँचते हैं तो पता लगता है कि वो गाने को ही नहीं तैयार हो, क्योंकि वो अपनी मर्जी से गाते थे, वो किसी के कहने से नहीं गाते थे। तो फिर उनको गंवाने की युक्ति जो है वो तानसेन ही निकालते हैं। वो अपने गुरु के द्वारा सिखाए हुए राग में से ही एक राग को उठाते हैं और उसको गलत गाना शुरू करते हैं। जैसे ही वो गलत गाते हैं, गुरु को एकदम से तीखा लगता है तुरंत, और वो तुरंत आकर उसे डा-, उनको डांटते हैं और सुधार देते हैं, मतलब उस राग को अपने मुंह से गाना शुरू करते हैं। और तब अकबर को एहसास होता है कि एक स्वच्छंद आदमी के गले से निकला हुआ जो संगीत है वो आत्मा का संगीत होता है, वो किसी दरबारी गायक के वश की बात नहीं। तो स्वामी हरिदास के सारे चेले थे, इसमें से बी वाले ऑप्शन को हम चुनते हैं। इसके बाद 304 को देखते हैं। तानसेन के दामाद थे हाजी सुल्तान, उन्होंने एक नया स्वरूप विकसित किया। तानसेन के दामाद भी थे, अब ये नई जानकारी यहाँ से प्राप्त होती है। तो ये जो सन इन ला है, इनका नाम है हाजी सुल्तान, और इन्होंने जो नया स्टाइल बनाया है उसका नाम क्या था बताइए? वो ध्रुपद शैली थी, ये तो पहले से ही है। अब इसमें से 304 में से आप किसको चुनिएगा? तो करेक्ट आंसर इसका डी हो जाएगा। ध्यान से अगर आप देखें तो इसमें गेस करना आसान है, इस तरह के टेढ़े क्वेश्चन में गेस किया जा सकता है। तो ध्रुपद शैली जो है, तो आप गेस करेंगे तो भी अंदाजा लग जाएगा। ध्रुपद शैली, रागदीप और राग मेघ, ये तो बहुत पुराने हैं हिंदुस्तानी शैली के, मतलब ये पहले से ही है, इनको कोई बनाया नहीं है। और बाकी ख्याल सिंगिंग जो है ये एक अलग से है, तो इसको हाजी सुल्तान के द्वारा एक नया आकार दिया गया था। इसके बाद 305वें प्रश्न को देखते हैं, जिसमें कहा गया कि कौन सा लखनऊ घराने से संबंधित नहीं है। प्रश्न संख्या 305, बहुत ध्यान से देखिएगा। और इसमें से अलाउद्दीन खान को अगर आप ध्यान से देखें तो वो इससे संबंधित नहीं है, बाकी जितने हैं वो तो हैं, मतलब आप रज़ा खान को देख रहे हैं, गुलाम मोहम्मद को देख रहे हैं और रहीम सेन जो है ये भी जुड़े हुए हैं, लेकिन अलाउद्दीन खान का संबंध लखनऊ घराने से नहीं है। इसके बाद 305 के बाद 306 की ओर बढ़ चलते हैं। अगला प्रश्न, कजरी का विशेष क्षेत्र कौन सा है? कजरी जो है ये किस इलाके की है विशेष तौर पे? 306 को आपने देखा, करेक्ट आंसर क्या होना चाहिए? मिर्जापुर इसका मुख्य क्षेत्र है और मिर्जापुर से लेकर पूरा वाराणसी की जो बेल्ट है वहां तक इसे गाया जाता है।
इसके बाद आगे बढ़ते हैं, प्रश्न संख्या 307। यहाँ कहा गया कि लखनऊ ख्याल गायकी के पितामह कौन है? तो इसमें आप देखें, मतलब ख्याल गायकी के आविष्कारक जो लखनऊ घराना है या लखनऊ क्षेत्र है, वहाँ पे किसको माना जाता है? तो ये खुर्शीद अली खां है, श्याम रंग है, करीम खां है, मुश्ताक अली है, इसमें से कौन सा होगा? तो 307 को आप देख रहे हैं और इसका जो करेक्ट आंसर है वो इसमें ए हो जाएगा। यहाँ आप देख रहे हैं खुर्शीद अली खां। खुर्शीद अली खां जो है ये ख्याल गायकी के पितामह माने जाते हैं लखनऊ क्षेत्र में। ठीक है, 307 को हमने देखा। इसके बाद प्रश्न संख्या 308 को देखते हैं। सरधना मेला कहाँ लगता है? मेरठ में लगता है, पीछे हमने देखा था, तो ये आराम से कर सकते हैं। गोविंद साहब मेला कहाँ लगता है? गोविंद साहब का मेला कौन से जिले में लगता है? ये भी एकदम सीधा प्रश्न पूछा गया है और इसका जो सही जवाब है वो इसमें सी वाला हो जाएगा, अंबेडकर नगर में लगता है। ठीक है, 309 का जो करेक्ट आंसर है वो सी हो जाएगा। इसके बाद 310 को देखते हैं। सोन महोत्सव ये कहाँ पे लगता है? मतलब सोन महोत्सव का आयोजन कहाँ पे होता है? इसका जो प्लेस है वो आपको बताना होगा। तो अयोध्या धाम है, मिर्जापुर है, सोनभद्र है कि प्रयागराज है? तो सोन से आप किसको जोड़ सकते हैं? सोनभद्र को जोड़ सकते हैं और इसीलिए इसका जो सी वाला ऑप्शन है वो हम पकड़ लेते हैं। आराम से इस तरह के प्रश्न हो जाते हैं। 311 को देखते हैं। अवधि का विकास, विकास जो है वो किस भाषा से हुआ है ये आपको बताना है। तो यहाँ आप देखें कन्नौजी है, ब्रज भाषा है, मगधी है, इसमें से कोई नहीं है। 311 का जो करेक्ट आंसर है वो इसमें सी हो जाएगा, मगधी। ठीक है, मगधी से ये विकसित हुई है, मागधी भाषा जो है उससे ये डेवलप हुई। कानरा नृत्य, पीछे आपने देखा था कानरा नृत्य किसके द्वारा किया जाता है? कानरा डांस को करने वाले जो लोग हैं, जो सोसाइटी है वो कौन सी है? तो 312 करेक्ट आंसर इसका ए हो जाएगा। ये धोबी समाज है और वो भी बुंदेलखंड का जो धोबी समाज है वो करता है कानरा नृत्य। ए वाले विकल्प को हमने चुना। अब यहाँ पे आप देखें कि ग्लव्स पपेट जो है, अब देखिए कट, जो कठपुतली है, मूल रूप से कठपुतली का मतलब होता है काठ से बना हुआ पुतला यानी डॉल, और उसके पीछे स्ट्रिंग यानी धागे बंधे रहते हैं और उसको पर्दे के आगे रखा जाता है और पीछे धागे को अंगुलियों में फंसाकर जो कलाकार हैं वो हिलाते हैं, एक्टिंग करवाते हैं और कठपुतलियाँ उसी हिसाब से नाचती हैं। ये एक सिस्टम होता है। लेकिन बाद में कठपुतली के बहुत सारे जो स्वरूप हैं वो विकसित होते हैं। आप देखते हैं दक्षिण भारत में शिलप्पाधिकारम में बहुत बड़े पैमाने पर कठपुतलियों का वर्णन दिखाई देता है। तो देश के अलग अलग क्षेत्रों में भिन्न भिन्न प्रकार की जो कठपुतलियाँ हैं, जैसे छाया कठपुतली है, छड़ कठपुतली है, दस्ताना कठपुतली है, इस तरह से कठपुतलियों का विकास होता है। तो यहाँ पर जो ग्लव्स पपेट की बात की जा रही है, तो प्रदेश की पहली ग्लव्स पपेट कौन सी है, यानी दस्ताना कठपुतली इसमें से कौन सी है, वो आपको बताना है। तो ये स्वांग सपेड़ा है, गुलाबो सिताबो है, काबुली वाला है, या इसमें से कोई नहीं है। अच्छे अच्छे नाम है। और 313 का जो करेक्ट आंसर है वो इसमें बी हो जाएगा, गुलाबो सिताबो फिल्म भी बनी थी, है ना, तो बी वाले ऑप्शन को हम चुन लेते हैं। इसके बाद 314 को देखते हैं। अमीर खुसरो ने किसके विकास में अग्रणी भूमिका निभाई? तो वैसे तो बहुत सारी चीज़ों के विकास में उन्होंने भूमिका निभाई थी, लेकिन इसमें भाषाओं के नाम दिया है, भाषा नहीं असल में बोलियों के नाम दिया है। तो इसमें आप देखें ब्रज भाषा है, अवधी है, खड़ी बोली है और भोजपुरी है। तो करेक्ट आंसर इसका क्या होगा? खड़ी बोली हो जाएगा। अमीर खुसरो का जो योगदान है वो खड़ी बोली में हमें दिखाई देता है। हालांकि बाद में आप देखते हैं भारतेंदु हरिश्चंद्र जैसे जो लोग जो हैं इसे सही आकार देते हैं।
इसके बाद 315 को देखते हैं। सुलह कुल उत्सव जो है ये हिंदू मुस्लिम एकता का मतलब वही गंगा यमुनी तहजीब का प्रतीक है। तो ये उत्तर प्रदेश के कौन से स्थान पर मनाया जाता है? अभी पीछे हमने सुलह कुल को देखा था और स्थान भी देखा था। आगरा इसका क्षेत्र है, है ना, आगरा इसका क्षेत्र है, तो ए वाले ऑप्शन को चुन लिया। सीधे प्रश्न है बिल्कुल। 316 को देखते हैं। पर्यटन विकास निगम की स्थापना कौन से वर्ष में की गई थी? 316 में पूछा गया है, बताइए। तो पर्यटन विकास निगम की स्थापना की गई थी उन्नीस सौ चौहत्तर में। 1974 वाला जो ऑप्शन है उसको हम चुनते हैं। कौन सा लोकगीत वर्षा काल में गाया जाता है? 317 को आप देखें और इसका जो सही जवाब है वो इसमें सी हो जाएगा, कजरी। कजरी जो है ना ये सावन के महीने का होता है। गिद्दा तो पंजाबी है, बाकी चैती जो है वो चैत के महीने में गाया जाता है। कहरवा नृत्य जो है वो कहार समुदाय करता है, जब मन चाहे तब, जब खुशी होती है तब करते हैं। लेकिन कजरी जो है वो सावन में जब सावन की फुहारें पड़ने लगती हैं तो झूला लगता है नीम के पेड़ पे, और जो महिलाएँ हैं और जो सुहागिन लड़कियाँ होती हैं वो अपने मायके आती हैं तो वो कजरी गाती हैं। बाकी कजरी दंगल का भी आयोजन होता है, मतलब दो टोलियाँ बट के कजरी को गाती हैं। तो इसमें से सी वाला जो ऑप्शन है वो सही है। इसके बाद 318 को देखते हैं। यहाँ इनायत खां के बारे में कहा जा रहा है जो कि सितार बजाते हैं। पहले तो इनका परिचय दिया गया। अब आप ये बताइए कि ये कौन से घराने से बिलोंग करते हैं। 318 को आपने देखा, करेक्ट आंसर इसका बी हो जाएगा। ये इटावा घराने से बिलोंग करते हैं, इनका संबंध जो है वो इटावा से। लठमार होली कहाँ मनाई जाती है? ये तो एकदम सीधा क्वेश्चन है। गोपियाँ जो है मतलब महिलाएं गोपियों का रूप धारण करके लाठियां बरसाती हैं और जो पुरुष हैं वो ग्वालों का रूप धारण करके ढाल बना के लाठियों को रोकते हैं। ये मारपीट वाली होली मतलब प्रेम पूर्वक वो मनाई जाती है। कहाँ पे मनाई जाती है बताइए। तो 319 का जो करेक्ट आंसर है वो बी हो जाएगा, बरसाना। राधा रानी का क्षेत्र है बरसाना, तो बी वाले ऑप्शन को हम इसमें से चुन लेते हैं। इसके बाद प्रश्न संख्या 320 आपसे पूछ रहा था कि यूनेस्को की विश्व धरोहर सूची में फतेहपुर सीकरी को कौन से वर्ष में शामिल किया गया था। पीछे आपने इस चीज़ को भी देखा है, वही चीज़ें यहाँ थोड़ा अलग ढंग से आ रही हैं। तो करेक्ट आंसर इसका 1986 हो जाएगा, है ना। 1986 में शामिल किया गया था। ताजमहल और आगरा का किला जो है वो पहले से ही उन्नीस सौ तिरासी में ही शामिल है। तो ये हमने 320 को देखा। थ्री हंड्रेड ट्वेंटी वन को देखते हैं। सिटी ऑफ म्यूजिक के रूप में काशी को कब शामिल किया गया था यूनेस्को की लिस्ट में? सिटी ऑफ म्यूजिक, अब आप बताइए इसमें जो समय दिया है करेक्ट आंसर क्या होगा? बी हो जाएगा। यहाँ आप देख रहे हैं 2016 में शामिल किया गया था। इको टूरिज्म पॉलिसी को कब प्रख्यापित किया गया था वो डेट आपको बतानी है। तो 322 को ध्यान से देखिएगा और इसका जो करेक्ट आंसर है वो इसमें बी हो जाएगा। ये 2014 का समय, 2014 का समय। इसके बाद संत सलामत शाह की मज़ार के बारे में पूछा जा रहा है कि ये कहाँ पे है। संत सलामत शाह की मज़ार जो है अभी पीछे हमने इनके संबंध में देखा था। तो 323 करेक्ट आंसर क्या होगा? बाराबंकी हो जाएगा, ठीक है। बाराबंकी में है सल, सलामत शाह की मज़ार और इसमें उर्स जो इनका सालाना उर्स होता है उस पर मेला लगता है। अब यहाँ छोटी दिल्ली या उद्योग नगरी के रूप में किस शहर को जाना जाता है? बरेली को, गाजियाबाद को, नोएडा को या इसमें से कोई नहीं?
तो इसमें से गाजियाबाद को जाना जाता है छोटी दिल्ली के तौर पे। हालांकि new Okhla industrial development authority जो है वो नोएडा, ये भी काफ़ी डेवलप एरिया है, लेकिन इसमें से अगर हम चुनना चाहें तो हम गाजियाबाद को चुनेंगे और इसका जो बी वाला ऑप्शन है वो सही होगा। प्रश्न संख्या 325 को देखते हैं। Which of the following is known as the city of knives? चाकुओं का शहर किसको कहा जाता है? चाकुओं का नगर या चाकुओं का शहर? तो रमपुरिया चाकू आपने पढ़ा होगा ना, तो रामपुर, ठीक है, रामपुर को कहा जाता है। इसके बाद 326 गुंडागर्दी का एक अलग ही टैग होता है रमपुरिया चाकू। अब यहाँ पे आप देखें नगर महोदय श्री या महोदय श्री, महोदया श्री, इस तरह के नाम, इत्र नगर, ये सारे नाम किसके हैं? कन्नौज के हैं। सीधी बात है, आगे चलते हैं। ब्रह्मवर्त किसको कहा जाता है? अयोध्या को कहते हैं, सहेत महेत को कहते हैं, काम्पिल्य को कहते हैं कि बिठूर को कहते हैं? बताइए। 327 बी वाला हो जाएगा, बिठूर को कहते थे ब्रह्मवर्त पहले के समय में, बाद में इसको लोग बुला नहीं पाए ब्रह्मवर्त तो बिठूर कहने लगे। 328 की बात करते हैं तो यहाँ आप देख रहे हैं कि पूछा जा रहा है कि यहाँ देखिए, राज्य में पर्यटन को बढ़ावा देने के लिए पर्यटन विभाग की स्थापना कौन से वर्ष में की गई थी? पर्यटन विभाग अपने यूपी में कब स्टैब्लिश होता है, बस वही डेट आपको पकड़नी। तो इसकी जो डेट है वो क्या हो जाएगी? 1956 हो जाएगा, काफ़ी पहले से ही प्रयास चल रहा है। आगे बढ़ते हैं, प्रश्न संख्या 329 को देखते हैं। आगरा फोर्ट को इंक्लूड किया गया था कब? तो आगरा फोर्ट और ताजमहल दोनों को शामिल किया गया था उन्नीस सौ तिरासी में। ठीक है, आगे चलते हैं। मलूक दास जी का जन्म कहाँ पे हुआ था? अजगर करे न चाकरी, पंछी करे न काम, दास मलूका कह गए सबके दाता राम। तो आ, मतलब ईश्वर जो है वो भरण पोषण करते हैं, आपको कुछ करने की आवश्यकता नहीं है। इसका मतलब ये नहीं कि कर्म करना बंद कर दीजिए, इसका मतलब है कि व्यर्थ की चिंता करना छोड़ दीजिए, सब ईश्वर पर छोड़कर अपना जो दैनिक काम है उसको करिए। तो यहाँ आप देखिए मलूक दास जी पैदा कहाँ हुए थे, वो जगह का नाम आपको बताना है। और 330 जो है इसका करेक्ट आंसर बी हो जाएगा। कड़े में पैदा हुए थे, कड़े मानिकपुर आपने पढ़ा है ना, तो कड़े में इनका जन्म हुआ था। अब इसके बाद 331 को देखते हैं, यहाँ देखें बीएचयू के संस्थापक है पंडित मदन मोहन मालवीय मालवीय और ये कट्टर ब्राह्मणवादी और हिंदू थे। तो इनका जन्म कहाँ पे हुआ था, ये कहाँ पैदा हुए थे बताइए। ये वाराणसी में पैदा हुए थे कि प्रयागराज में पैदा हुए थे? बाकी दोनों विकल्प तो वैसे भी बेकार है। तो 331 इनका जो जन्म स्थान है वो प्रयागराज, कर्म स्थान इनका वाराणसी। इन्होंने प्रयागराज में स्थापना नहीं की, इन्होंने जो स्थापना की वो वाराणसी में की। फिलहाल जन्मस्थली की अगर बात करें तो प्रयागराज। तो प्रयागराज बहुत सारे महान पुरुषों की धरती रही है। अब यहाँ हरिवंश राय बच्चन जी का जन्म स्थान पूछा जा रहा है, तो हरिवंश राय बच्चन जी कहाँ पैदा हुए थे? ये प्रतापगढ़ में पैदा हुए थे कि प्रयागराज में पैदा हुए थे? कौशाम्बी और फतेहपुर तो होगा नहीं। कुछ ऐसे विकल्प होते हैं जिन्हें कि आप एकदम से चुनकर बाहर फेंक सकते हैं, लेकिन सी और डी में बताइए। तो 332 जो आप देख रहे हैं इसका करेक्ट आंसर सी हो जाएगा। प्रतापगढ़ में पैदा हुए थे, इनका जो जन्म है ना वो प्रतापगढ़ में होता है। हरिवंश हरिवंश राय बच्चन बच्चन के नाम से ये कविताएं लिखते हैं, बाकी श्रीवास्तव रहते हैं, तो प्रतापगढ़ इनका जन्म स्थान। इसके बाद आगे चलते हैं। नाना साहब के बचपन का नाम क्या था? धुंधु पंत था, यहाँ धोधो पंत दिया हुआ है, धुंधु पंत होगा, ठीक है, यहाँ हमने देखा। इसके बाद आगे चलते हैं, ये गोद लिए हुए पुत्र थे, मुंह बे-, मुंह बोले बेटे कहे, कहे जा सकते हैं, इसलिए डलहौजी के समय में इन्हें उत्तराधिकार के अधिकार से वंचित कर दिया जाता है। सल्तनतकालीन इतिहासकार और कट्टर इस्लामिक ये इतिहासकार था, इसका नाम था जियाउद्दीन बर्नी। ये कौन से जिले से संबंधित था आप बताइए, इसका संबंध कौन से जिले से है? 334 बी वाला हो जाएगा, बुलंदशहर, बुलंदशहर का ये रहने वाला था। कबीरदास जी कहाँ पैदा हुए थे? तो यहाँ कहाँ पैदा हुए थे वो नहीं पूछा जा रहा है, कब पैदा हुए थे ये आपको बताना है। 335 को आपने देखा, बताइए। देखिए कबीरदास जी के जन्म के बारे में मतभेद है, मतलब मतभेद इतना तगड़ा भी नहीं है। वैसे तेरह सौ अट्ठानवे ईस्वी हम लोग मानते हैं और विक्रम संवत के हिसाब से अगर देखें तो 1455 होता है। इसमें से कोई भी उत्तर जो है वो उस लायक दिखाई नहीं देता है तो हम छोड़ देते हैं इसे, मतलब इसमें से किसी को तो नहीं चुनेंगे। बाकी तेरह सौ अट्ठानवे आप मोटे तौर पे मानिए, ये ईस्वी में है, मतलब एनो डोमिनी। और बाकी विक्रम संवत के हिसाब से, चूंकि विक्रम संवत आगे चलता है तो 1455 के आसपास का समय उस हिसाब से बैठता है। इसके बाद यहाँ 335 को हमने देखा, 336 को देखते हैं। अमीर खुसरो का जन्म स्थान कासगंज में है, ठीक है, कासगंज में है। ये पटियाली जो जगह है ना ये कासगंज में पड़ती है, तो एटा तो नहीं होगा, यहाँ पे कासगंज होगा। इसका जो ए वाला ऑप्शन है वो सही। अब पूछा गया कि कित-, उत्तर प्रदेश में कितने केंद्रीय विश्वविद्यालय हैं, केंद्रीय विश्वविद्यालयों की संख्या कितनी है वो आपको इसमें से बतानी है। तो कितने हैं बताइए? 337। करेक्ट आंसर इसका क्या हो जाएगा? बी वाला हो जाएगा, ठीक है, 6 है टोटल, यहाँ हमने देखा। हिंदी खड़ी बोली का जनक किसको माना जाता है? तो इसमें आप देखें अब्दुल खान, अमीर खुसरो, कबीरदास, मलिक मोहम्मद जायसी, ये मध्यकाल की बात हो रही है और 338 को आप देख रहे हैं, तो करेक्ट आंसर इसका बी होगा। अमीर खुसरो का महत्वपूर्ण योगदान है खड़ी बोली में। इसके बाद तीन सौ उनतालीस को देखें, राजर्षि टंडन विश्वविद्यालय, ये क्या है? तो ओपन यूनिवर्सिटी है, आपने इसको देखा भी होगा, यहाँ से हो सकता है डिग्री भी हासिल की हो, तो ये ओपन यूनिवर्सिटी है, ये एकमात्र ओपन यूनिवर्सिटी है अपने प्रदेश की, ये भी आपको पता होना चाहिए। इसके बाद 340वां प्रश्न आपसे पूछ रहा है कि प्रदेश से निकलने वाला पहला हिंदी दैनिक किसके सानिध्य से प्रकाशित होता था? प्रदेश का पहला हिंदी दैनिक वो किसके संरक्षण में या किसके प्रकाशन, किसके मार्गदर्शन में प्रकाशित होता था, उस व्यक्ति का नाम आपको बताना है। तो 340 को आपने देखा, करेक्ट आंसर इसका क्या हो जाएगा? बी हो जाएगा, ठीक है। ये गोविंद रघुनाथ धत्ते यहाँ पे जो है इसके संस्थापक और संरक्षक थे। बाकी आपको बताना है कि ये हिंदी दैनिक इसका नाम क्या था, कमेंट सेक्शन में इसका नाम आपको बताना होगा। गीता प्रेस गोरखपुर, ये धार्मिक पुस्तकों के प्रकाशन का सबसे बड़ा प्रकाशन केंद्र है गोरखपुर का, और ये एक धार्मिक पत्रिका को प्रकाशित करता है, लंबे समय से प्रकाशित करता आ रहा है, जिसका नाम है कल्याण। कौन से वर्ष से ये प्रकाशित कर रहा है? काफ़ी धार्मिक कहानियाँ, पौराणिक कहानियाँ और तमाम चीज़ें उसमें होती हैं। तो 341 जो है इसका करेक्ट आंसर क्या होना चाहिए? 1926, यानी बी वाला ऑप्शन, बी वाले विकल्प को हमने चुना। और उसके बाद 342वें प्रश्न को देखते हैं, उत्तर प्रदेश बेसिक शिक्षा परिषद का गठन किस वर्ष किया गया था बताइए।
उत्तर प्रदेश बेसिक शिक्षा परिषद का गठन कब किया गया था, किस वर्ष में किया गया था? और करेक्ट आंसर क्या होना चाहिए? बी होना चाहिए, 25 जुलाई 1972। यहाँ हमने देखा बी वाले विकल्प को। आगे बढ़ते हैं, प्रश्न संख्या तीन सौ तिरालीस को देख लेते हैं। उर्दू शिक्षा के निर्देशन और नियंत्रण के लिए किस वर्ष उर्दू निदेशालय की स्थापना लखनऊ में की गई थी? तीन सौ तिरालीस को आप देखें, ए वाला हो जाएगा, ये उन्नीस सौ नवासी नब्बे का टाइम था, मतलब एक सत्र लिया गया है, तो उन्नीस सौ नवासी नब्बे को हम यहाँ पे चुन लेते हैं। ये था हमारा तीन सौ तिरालीसवां प्रश्न। इसके बाद तीन सौ चौवालीस की ओर बढ़ते हैं। पूछा गया कि प्राथमिक विद्यालय में सार्वभौमिकरण मानकानुसार जो छात्र अनुपात बनाए रखने के लिए शिक्षा मित्र योजना की शुरुआत की गई थी, शिक्षकों के अलावा ये अतिरिक्त यहाँ पे भर्ती किए जाते थे शिक्षा मित्र, तो इस शिक्षा मित्र भर्ती योजना को कब शुरू किया गया था? ये उत्तर प्रदेश में है ना, तो आप बताइए कब से शुरू हुई है? तीन सौ चौवालीस। और तीन सौ चौवालीस का जो करेक्ट आंसर है वो इसमें बी हो जाएगा। यहाँ आपने देखा। तीन सौ पैंतालीस को देखते हैं तो उच्च शिक्षा निदेशालय प्रयागराज यानी directorate of higher education Prayagraj जो है, इसकी स्टैब्लिशमेंट कौन से वर्ष में होती है? करेक्ट आंसर बताइए। बी हो जाएगा ना, तीन सौ बहत्तर, माफ़ कीजिएगा, उन्नीस सौ बहत्तर। ये तीन सौ पैंतालीसवां क्वेश्चन है। स्थापना कब होती है? उन्नीस सौ बहत्तर में होती है। समय आपको इतना अच्छे से याद होना चाहिए कि आप आराम से पकड़ सकें, क्योंकि इसमें तुक्का नहीं चलता है। इस तरह के प्रश्न में आप जुगाड़ लगाएंगे, प्रश्न गलत हो जाएगा। इसके बाद तीन सौ छियालीसवें को देखते हैं। देवनागरी लिपि में लिखित हिंदी भाषा को, मतलब लिपि जो है वो देवनागरी है, भाषा हिंदी है, इसको राजभाषा घोषित किया गया। अभी पीछे हमने देखा था, वही चीज़ फिर से हाजिर हो गई है। अब इसमें आप बताइए, तो तीन सौ छियालीस जो आप देख रहे हैं इसका करेक्ट आंसर ए हो जाएगा। यहाँ आप देखें अक्टूबर उन्नीस सौ सैंतालीस। आगे बढ़ते हैं, प्रश्न संख्या तीन सौ सैंतालीस को देखते हैं। तीन सौ सैंतालीस में आपसे पूछा गया कि बनारस हिंदू विश्वविद्यालय का शिलान्यास किसके द्वारा किया गया था? मदन मोहन मालवीय के द्वारा स्थापना की जाती है, लेकिन उद्घाटन का काम किसके द्वारा किया जाता है वो आपको बताना है। फाउंडेशन स्टोन रखा जाता है किसके द्वारा? तो एनी बेसेंट के द्वारा, लॉर्ड हार्डिंग के द्वारा, मदन मोहन मालवीय खुद करते थे, या विभूति नारायण सिंह जो कि काशी नरेश थे उनके द्वारा। तो 347 को आप देख रहे हैं और इसका जो करेक्ट आंसर है वो इसमें सी हो जाएगा। ठीक है, 347 का जो करेक्ट आंसर है वो इसमें सी हो जाएगा। यहाँ शिलान्यास की बात हो रही है, बाकी कुलपति बनना और बाद में उद्घाटन करना वो अलग बात होती है। इसके बाद 348 को देखिए, उत्तर प्रदेश का सबसे दक्षिणी बिंदु जो है वो सोनभद्र है। ठीक है, सोनभद्र है, और इसको स्पर्श करने वाला राज्य कौन सा है? तो अब यहाँ पे जो विकल्प दिए हैं वो आपको चक्कर में डाल सकते हैं, क्योंकि आप जानते ही हैं कि सोनभद्र जो है वो चार अलग-अलग राज्यों को स्पर्श करता है, वो चारों राज्य यहाँ हाजिर हैं। मतलब पहले दो ही राज्य हुआ करते थे, अभी मध्य प्रदेश का एक बेटा छत्तीसगढ़ है और बिहार का एक लड़का है झारखंड। तो इस हिसाब से अगर हम देखें तो चारों जो है वो सोनभद्र की सीमा से सटे हुए हैं, तो कुछ भी चुनने लायक नहीं। इसके बाद तीन सौ उनचास को देखते हैं, कितने जिले हरियाणा के साथ सीमा साझा करते हैं, अब ये बताइए।
तो तीन सौ उनचास को ध्यान से देखिएगा, करेक्ट आंसर इसका हो जाएगा छः। छः ऐसे जिले हैं जो कि हरियाणा के साथ अपना बॉर्डर शेयर करते हैं। तीन सौ पचास को देखें, उत्तर प्रदेश की सीमा से कितने जिले लगे, मतलब उत्तराखंड से उत्तर प्रदेश के कितने जिले अपनी सीमा साझा करते हैं। तो पीछे हमने देखा था इनकी संख्या और इनके नाम, तो नाम हम दोबारा नहीं देखेंगे, वीडियो को शुरू से आपको देखना होगा ताकि एक एक जानकारी आप इकट्ठी कर सकें। यहाँ जिन भी तथ्यों को नहीं बताया जा रहा है, मतलब उसको स्किप करके सिर्फ सही उत्तर बता दिया जा रहा है, तो उन सभी का सही जवाब इसी वीडियो में शुरुआत में बता दिया गया है, तभी उसको दोबारा रिपीट नहीं किया जा रहा है, नहीं तो वीडियो की लेंथ अनावश्यक रूप से लंबी होगी और उसके बाद आपको दिक्कत होगी क्योंकि परीक्षा में सिर्फ दस दिन का समय बचा हुआ है। तो कम समय में आप देख पाएँ इसके लिए एक तथ्य को दो बार नहीं बताया जाएगा। अब इसमें आप तीन सौ पचासवें प्रश्न को देखें, उत्तराखंड से उत्तर प्रदेश के कितने जिले सीमा साझा करते हैं, सीधा हम जवाब देखेंगे इसका और इसका जो करेक्ट आंसर है वो ए हो जाएगा। सात जिले हैं, कौन कौन से हैं जरा वीडियो को पीछे देखिएगा। इसके बाद तीन सौ इक्यावनवा देखें, सोनभद्र को कितने राज्य स्पर्श करते हैं, अभी तो आप देख कर आए हैं, चार स्पर्श करते हैं, कौन कौन से हैं आप जानते हैं। टांडा फाल कहाँ पे है बताइए, मिर्जापुर में है ना, दरार गर्त के नाम से इसको जाना जाता है, टांडा दरी अच्छी जगह है, पिकनिक स्पॉट। इसके बाद आगे बढ़ते हैं, प्रश्न संख्या तीन सौ तिरपन को देखते हैं। सहारनपुर से कितने राज्य सीमा साझा करते हैं भाई, ये बताइए। उत्तरी सबसे उत्तरी जिला है ये उत्तर प्रदेश का, और इससे कितने राज्य सीमा साझा करते हैं सहारनपुर से? तीन सौ तिरपन को आप देख रहे हैं, करेक्ट आंसर इसका क्या होगा, ए हो जाएगा। तीन जिले सीमा साझा करते हैं, माफ कीजिएगा तीन राज्य सीमा साझा करते हैं, जिला है हमारा सहारनपुर, जो राज्य इससे सीमा साझा करते हैं उनकी संख्या है तीन, तो ये है तीन सौ तिरपन। इसके बाद आप देखें तीन सौ चौवन को, बुंदेलखंड ये पठारी और पहाड़ी क्षेत्र का ढाल है, मतलब बुंदेलखंड का जो ढाल है वो किधर की ओर है ये आपको बताना है। पश्चिम की ओर है, उत्तर की ओर है, पूरब की ओर है कि साउथ मतलब दक्षिण की ओर है, ढलान किधर है, स्लोप किधर है, बस इतना आप देखिए और बताइए। तो इसका जो उत्तर की ओर ढाल है उसे हम देखते हैं, मतलब ढलान जो है ना वो उत्तर की ओर। बाकी तो आप देखेंगे कि इसका जो शुरुआत है वो वहीं से हुआ है, उसके बाद दक्कन प्लेटू का जो बाकी हिस्सा है उसके बाद स्टार्ट हो गया है, तो उधर तो ऊंचाई बढ़ेगी, ढलान किधर हो सकता है, उत्तर की ओर हो सकता है, तो इसमें से हम बी वाले ऑप्शन को चुन लेते हैं। थोड़ा सा आप बुद्धि लगाएंगे, भारत के नक्शे को दिमाग में डालेंगे तो आप आराम से इन चीज़ों को हल कर सकते हैं, इसमें रटने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। तीन सौ पचपन को देखते हैं, कौन सा महीना सबसे ठंडा होता है बताइए। अब तो जलवायु परिवर्तन से सब डावाडोल हो गया है, लेकिन फिर भी दिसंबर ज़्यादा ठंडा होता है कि जनवरी ज़्यादा ठंडा होता है यूपी के रिस्पेक्ट में, चूँकि यूपी जो है मतलब अपना उत्तर प्रदेश वो समुद्र से दूर है, तो यहाँ जो समुद्र का समकारी प्रभाव है वो नहीं पाया जाता है, यहाँ एक्सट्रीम कंडीशन होती है, नहीं तो मतलब ये हुआ कि सर्दी अगर पड़ेगी तो एकदम दांत कटकटाने वाली ठंडी पड़ेगी, और नहीं तो गर्मी होगी तो एकदम पसीना छोड़, बरसात होगी तो अति हो जाएगा, मतलब जो भी होगा वो अति होगा। तो इसमें आप बताएं कि कौन सा महीना सबसे ज़्यादा ठंडा होता है। अपने यहाँ पूस का महीना जो होता है, पौष का महीना, उसको कहा जाता है कि उस समय टूस भी कांपने लगता है, यानी जो हड्डियां हैं उनके अंदर की जो मज्जा है वो भी कांपने लगती है। तो आप बताएं इसमें से कौन सा महीना होगा। तीन सौ पचपन सी हो जाएगा जनवरी। इस समय पड़ती है मगबदरिया, माने पश्चिमी विक्षोभ आता है और वो गेहूं की फसल माने रबी की फसल के लिए बहुत अच्छा होता है, लेकिन ठंडी भी अच्छी खासी पड़ती है, पछुआ पवन जो है वो शीतलहर का एकदम बड़ा प्रकोप वहाँ दिखाती है। तो जनवरी का महीना होता है। इसके बाद तीन सौ छप्पन यहाँ आप देखें नीचे, बुंदेलखंड क्षेत्र इसमें से कौन सा जिला, मतलब कौन सा जिला जो है वो बुंदेलखंड क्षेत्र को कवर करता है? तो चंदौली वहाँ पे है, औरैया है, महोबा है कि एटा है? तीन सौ छप्पन को देखें और बताएं। तो करेक्ट आंसर इसका हो जाएगा सी वाला, ठीक है, महोबा। इसमें से महोबा जो है उसको चुनकर बाहर कर लीजिए, वो हमारे काम का है। तीन सौ सत्तावन को देखते हैं, कौन सा जिला क्षेत्रफल के हिसाब से सबसे छोटा है इसमें से? तो ये तो आप पकड़ सकते हैं ना, इसमें से हापुड़ हो जाएगा, आराम से आप कर लीजिए। अब उत्तर प्रदेश में सबसे अधिक शुष्क खेती का क्षेत्र कौन सा है? तो सूखे से ज़्यादा प्रभावित कौन सा क्षेत्र है बताइए। तराई और भाबर हो नहीं सकता है क्योंकि तराई में तो तरी होती है। मथुरा और आगरा सूखे तो है, राजस्थान से सटे हुए हैं, इसमें कोई संदेह नहीं है। बुंदेलखंड जो है वो भी सूखे की मार से तंग रहता है, तो आप इसमें से चुनेंगे किसको? तीन सौ अट्ठावन का बुंदेलखंड ही होगा। नदी जोड़ो परियोजनाएं और तमाम चीज़ें इसमें उपाय के तौर पे की जा रही हैं, लेकिन दिक्कत यहाँ की जो है वो हल होने का नाम नहीं ले रही है। हालांकि शुष्कता यहाँ भी है लेकिन वैसी गंभीर नहीं है। इसके बाद तीन सौ उनसठ को देखते हैं। यहाँ देखें कहा गया कि ब्लैक सॉइल को किसी और नाम से जाना जाता है, तो इसमें जितने नाम है सबसे जाना जाता है। रेगुड़ कहा जाता है, स्वतः कृषि मृदा कहा जाता है, कपास की मिट्टी कहा जाता है, करैली मिट्टी कहा जाता है, इससे लोग बाल साफ करते हैं। बाकी सभी जो है उसमें सही है। असल में ये बेसाल्ट लावा के अपरदन से बनती है, इसीलिए काली होती है। इसके बाद आगे चलते हैं, प्रश्न संख्या तीन सौ साठ को देखते हैं। यहाँ पर आपसे कहा गया कि नवाब ब्रांड के नाम से उत्तर प्रदेश में कौन सा फल उत्पादित होता है जिसको कि बाहर भेजा जाता है, सप्लाई किया जाता है, मतलब कौन से फल का जो ब्रांड नाम है वो नवाब है। ये केला है, आम है कि अमरूद है? तो फलों का राजा आम होता है। अब इसमें नवाब को आप किससे जोड़ेंगे? करेक्ट आंसर इसका बी ही होगा। नवाब मतलब राजा ही ना, तो इसमें से आम को चुन लीजिए। थोड़ा सा आप बुद्धि लगाएंगे तो आराम से हो जाएगा। इसके बाद तीन सौ इकसठ को देखते हैं। जमींदारी उन्मूलन कानून जो कि बहुत ज़रूरी था और ये उन्नीस सौ पचास में आता है अपने यूपी में। कब से लागू होता है वो तारीख आपको बतानी है। कानून आने की बात अलग है, उसको इम्प्लीमेंट कब किया जाता है। तो तीन सौ इकसठ का जो करेक्ट आंसर है वो बी हो जाएगा। उन्नीस सौ बावन में जाकर ये लागू हो पाता है, वो भी पहली जुलाई से, है ना। तो ये आपने देखा। चकबंदी कई बार हो चुकी है, लेकिन उत्तर प्रदेश में चकबंदी योजना कब से लागू है, मतलब ये स्टार्टिंग इसकी कहाँ से होती है वो आप बताएं। तो तीन सौ बासठ का जो करेक्ट आंसर है वो इसमें ए हो जाएगा। उन्नीस सौ चौवन पहली बार चकबंदी होती है। जोतों की जानकारी है तो किसान बही योजना कब से लागू है? ये सब पुरानी योजनाएं हैं लेकिन प्रासंगिक है, तो आप पढ़ के जाइएगा। अभी तीन सौ तिरसठ को अगर चुनिएगा तो उसमें करेक्ट आंसर क्या होना चाहिए? बी वाला, उन्नीस सौ बानवे किसान बही योजना, मतलब पुरानी है तब भी कह सकते हैं इसका जो समय है वो काफ़ी पीछे का है। अब इसके बाद उत्तर प्रदेश किसान क्रेडिट कार्ड योजना ये कब से लागू है? तो किसान क्रेडिट कार्ड को हमने पीछे भी देखा था, यहाँ फिर से हाजिर हो गया है। देखिए उत्तर प्रदेश में ये अगस्त उन्नीस सौ अट्ठानवे के समय से शुरू हुई है। अब इसमें उन्नीस सौ अट्ठानवे निन्यानवे दिया हुआ है, एग्जैक्ट जो डेट है वो अगस्त उन्नीस सौ अट्ठानवे है। हालांकि मोटे विकल्प के तौर पे हम ए वाले विकल्प को चुन सकते हैं, काम चल जाएगा, लेकिन अगस्त उन्नीस सौ अट्ठानवे आप याद रखेंगे। इसके बाद तीन सौ पैंसठ को देखते हैं। यहाँ देखिए दुग्ध परिषद जो है, उत्तर प्रदेश राज्य दुग्ध परिषद यानी स्टेट मिल्क काउंसिल जो है उसकी स्टैब्लिशमेंट कब होती है? तीन सौ पैंसठ।
1976 में होती है ना, यहाँ आप डेट देख रहे हैं, ये वाला 1976। पान की खेती अपने यूपी में अच्छे पैमाने पे होती है, तो इसमें आप देखें कि 24 जिले ऐसे हैं, उत्तर प्रदेश के 24 जिले ऐसे हैं जहाँ पे पान बहुत बड़े पैमाने पर पैदा किया जाता है, लेकिन उनमें विशेष प्रसिद्ध जिला कौन सा है? तो यहाँ महोबा नहीं दिया है। अब महोबा के अलावा आपको चुनना होगा, तब बताइए कि इसमें से कौन सा होगा। तीन सौ छाछठ करेक्ट आंसर क्या होगा? बांदा हो जाएगा। महोबा अगर नहीं दिया है तो बांदा हो जाएगा। अब विकल्प कैसा दिया है इस पर निर्भर करता है, तो ए वाले ऑप्शन को चुन लेते हैं। अब पूरे देश में सबसे ज़्यादा कोल्ड स्टोरेज कहाँ पे पाए जाते हैं? कोल्ड स्टोरेज में अनाज का भंडारण या सब्जियों का भंडारण किया जाता है, तो आप बताएं सबसे ज़्यादा कहाँ पे है? ये अपने प्रदेश में है या बाकी प्रदेशों में? तो 367 करेक्ट आंसर इसका होना चाहिए बी वाला। यूपी में है, तभी ये पूछा भी गया है। उत्तर प्रदेश में अनाज भंडारण और अनाज भंडारण से ज़्यादा आलू और इस तरह की चीज़ों का जो स्टोर करने का काम है वो होता है। इसके बाद पूछा गया कि प्रादेशिक कोऑपरेटिव डेयरी फेडरेशन यानी रीजनल कोऑपरेटिव डेयरी फेडरेशन, इसको इस्टेब्लिश किया गया था, वो समय कौन सा था? 368। 368 का जो करेक्ट आंसर है वो इसमें बी हो जाएगा, उन्नीस सौ बासठ। ठीक है, यहाँ हमने देखा। इसके बाद आगे बढ़ते हैं। यहाँ देखें आप, उत्तर प्रदेश खाद्य प्रसंस्करण उद्योग नीति को कब प्रख्यापित किया गया था, मतलब इसको कब लागू किया गया था? इसका नाम है Uttar Pradesh food processing industry policy. ये अंग्रेजी नाम है, हिंदी वाला आपने सुना। अब बताइए कि ये कब आती है? 2010, 11, 12, 13 समय दिया हुआ है। और तीन सौ उनहत्तर का जो करेक्ट आंसर है वो इसमें सी हो जाएगा। 2012 का समय था, 2012 का समय था, ये आप देख रहे हैं। 370 को देखते हैं। उत्तर प्रदेश आलू विकास नीति को कब प्रख्यापित किया गया था, माने कब लागू किया गया था, ये बताइए, इसमें समय दिया है, सीधे सीधे फैक्चुअल क्वेश्चन है। और करेक्ट आंसर इसका बी हो जाएगा 2014। यहाँ हम 2014 को चुनते हैं, आगे चलते हैं। कृषि पारिस्थितिकी क्षेत्र एक बार फिर से आ गया, लेकिन यहाँ पे बात हो रही है पारिस्थितिकी क्षेत्र की, यानी इकोलॉजिकल जोन पूछा जा रहा है। अब इसमें से आपको चुनना है कि कितने हैं टोटल जो अपने उत्तर प्रदेश में इकोलॉजिकल रीजन है वो कितने पाए जाते हैं, संख्या दी हुई है। और 371 का जो करेक्ट आंसर है, पीछे भी हमने देखा था कि इनकी संख्या 20 है, तो यहाँ हम 20 को चुन लेते हैं। पहली जो दुग्ध सहकारी समिति है यानी फर्स्ट मिल्क कोऑपरेटिव सोसाइटी, इसको इस्टेब्लिश किया गया था यूपी में कब? तो 372 का जो करेक्ट आंसर है वो इसमें सी हो जाएगा। लखनऊ में किया गया था, यहाँ पे कब किया गया था ये नहीं पूछा जा रहा है, कहाँ पे किया गया था ये पूछा जा रहा है, तो लखनऊ हो जाएगा, लोकेशन इसकी लखनऊ। इसके बाद 373 की ओर चलते हैं। सबसे महत्वपूर्ण नकदी फसल यूपी की कौन सी है? अब देखिए नकदी फसल जो है वो राज्य के हिसाब से, आवश्यकता के हिसाब से अलग-अलग हो सकती है। तो अपने यूपी में सबसे महत्वपूर्ण नकदी फसल कौन सी है? चाय यहाँ उगाई नहीं जाती है। आलू जो है हम लोग ऐसे ही थोक के भाव उगा लेते हैं। दलहन जो है उसको भी पैदा करते हैं, हालांकि हालांकि देखा जाए तो नीलगाय जो है उसके पीछे पड़ी रहती है, लेकिन गन्ना जो है वो नकदी फसल है और इसमें बहुत ज़्यादा आपको प्रयास और श्रम की आवश्यकता होती है। अब देखें आप 374 को, उत्तर प्रदेश में वायु मृदा अपरदन से सबसे ज़्यादा प्रभावित क्षेत्र कौन सा है?
वायु मृदा अपरदन, माने हवा के द्वारा भी मिट्टी का अपरदन होता है और बाकी जो कारण है उनसे भी होता है, लेकिन हवा से बहुत ज़्यादा नुकसान पहुंचता है। तो ऐसा कौन सा क्षेत्र हो सकता है जो सूखा हो, क्योंकि सूखी मिट्टी ही हवा से उड़ेगी, ये पक्की बात है, है ना। तो आप बताइए कि इसमें कौन सा क्षेत्र आना चाहिए, थोड़ा सा आप बुद्धि लगाएंगे तो हो जाएगा। 374 का वैसे एग्जैक्टली अगर देखा जाए, इसमें अगर आप आंसर देखना चाहें तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो बी होगा, पश्चिमी क्षेत्र। सीधे सीधे इसमें पश्चिमी कह दिया है, लेकिन एग्जैक्ट अगर जा, आप जानना चाहें तो जो दक्षिण पश्चिम का इलाका है, जिसमें कि आगरा, मथुरा, इटावा इस तरह के जो जिले आते हैं, ये वायु, वायु के द्वारा मृदा अपरदन से बहुत ज़्यादा ग्रस्त है। इसके बाद 375 को देखते हैं। पूछा गया है कि Ganga river basin management and studies centre, ये जो संस्थान है, इसको कब इस्टेब्लिश किया गया था? मतलब यहाँ डेट नहीं पूछी जा रही है, यहाँ ये पूछा जा रहा है कि कौन सी आईआईटी से ये संबंधित है, मतलब कौन से भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान के सौजन्य से इसे स्थापित किया गया है और चलाया जा रहा है। तो इसका जो राइट आंसर है वो इसमें कौन सा होना चाहिए? आईआईटी कानपुर, ठीक है, आईआईटी कानपुर के सौजन्य से इसको स्थापित किया गया। अब गोरखपुर कौन सी नदी के किनारे है, ये तो आप कर ही सकते हैं ना, इसमें आराम से हो जाएगा। गोरखपुर कौन सी नदी के किनारे है? इसका बी वाला हो जाएगा राप्ती और रोहिणी नदी का संगम है। बेसिकली राप्ती नदी हम लोग जानते हैं, लेकिन यहाँ रोहिणी को भी आप याद रख सकते हैं, क्योंकि कभी-कभी होता है कि बहुत गहराई में पूछ लिया जाता है। मुरादाबाद और बरेली कौन सी नदी के तट पे है बताइए? 377 सी वाला हो जाएगा, रामगंगा के तट पे है, है ना, रामगंगा, बाद में ये गंगा से मिल जाती है। चितौरा झील कौन से जिले में है? सीधा सीधा प्रश्न है, बताइए। 378 सी वाला हो जाएगा, बहराइच में है, ठीक है, बहराइच में चितौरा झील। इसके बाद मध्य प्रदेश से आने वाली टोंस नदी, टोंस नदी का जो उद्गम क्षेत्र है वो ओरिजिन जो है वो मध्य प्रदेश है, यहाँ 379 को आप देख रहे हैं। और इसमें आपको ये बताना है कि गंगा में कहाँ पे ये मिलती है, गंगा में इसका मिलन कहाँ पे होता है। तो टोंस का गंगा में मिलन हमने पीछे भी देखा था, प्रयागराज में कुछ दूरी पर, जो मूल प्रयागराज क्षेत्र है मतलब इलाका है, उससे कुछ दूरी पर सिरसा नाम की जगह है, वहाँ पास में ये मिलती है, मतलब गंगा से टोंस का मिलन होता है। तो बी वाले ऑप्शन को चुन लेते हैं। सई नदी का ओरिजिन कहाँ पे है, कौन से जिले से सई नदी पैदा होती है? 380 को आप देख रहे हैं और इसमें से हरदोई को आप चुन लेंगे, बी वाला ऑप्शन करेक्ट। गंगा नदी का प्रवेश किस जिले से होता है? मतलब अपने राज्य में यूपी में, वैसे तो मैदानी इलाके में हरिद्वार से गंगा प्रवेश करती है, लेकिन अपने पूरे उत्तर प्रदेश राज्य में कौन से जिले से एंटर करती है बताइए? बिजनौर, बलिया, कन्नौज और बदायूं। इसमें कुछ विकल्प ऐसे हैं जिन्हें कि आप दिशा के हिसाब से एकदम से छांट के अलग कर सकते हैं। गंगा का जो एंट्री है वो किधर से होगा? उत्तर पश्चिम से होगा। तो इसमें से आप 381 को आप देखिए और बताइए, ए वाला हो जाएगा ना बिजनौर, बिजनौर से गंगा जो है वो यूपी में प्रवेश करती है, ये हमने देखा। अब तीन सौ बयासी में आपसे पूछा जा रहा है राजा का बांध झील जो है ये यूपी के कौन से जिले में है बताइए। राजा का बांध झील, राजा का बांध झील हमने पीछे भी देखी थी और करेक्ट आंसर इसका सुल्तानपुर हो जाएगा, इसे हमने देखा, ठीक है।
सुल्तानपुर को हमने चुना, आगे चलते हैं। प्रश्न संख्या तीन सौ तिरासी को देखते हैं। उत्तर प्रदेश में भूजल दिवस कब मनाया जाता है? भूजल दिवस की जो तारीख है सिर्फ आपको वही बतानी है। करेक्ट आंसर इसका हो जाएगा बी वाला, दस जून को मनाया जाता है। दस जून की तारीख में सेलिब्रेट किया जाता है। रेन हार्वेस्टिंग और रिचार्ज नीति को कब से लागू किया गया है? ये रिचार्ज पॉलिसी है और रेन हार्वेस्टिंग पॉलिसी, पॉलिसी है। वर्षा के जल को संरक्षित करना आवश्यक है, क्योंकि वर्षा का पानी अगर हम इकट्ठा कर पाते हैं और उसका सही दिशा में इस्तेमाल कर पाते हैं तो हम पानी की समस्या से बहुत हद तक निजात पा सकते हैं। तो ये कब से शुरू है? तीन सौ चौरासी। ए वाला हो जाएगा, दो हज़ार एक से ही चल रही है, लेकिन उसका उतना अच्छा असर दिखता नहीं है क्योंकि बहुत ज़्यादा इसमें कोई रुचि नहीं लेता है। प्रश्न संख्या तीन सौ पचासी को देखते हैं। भूजल सप्ताह राज्य में कब से कब तक मनाया जाता है? बताइए। सोलह से लेकर बाईस जुलाई भूजल सप्ताह को मनाया जाता है। बी वाले ऑप्शन को आप चुन लीजिएगा। आगे बढ़ते हैं। प्रश्न संख्या तीन सौ छियासी को देखते हैं। यहाँ क्या आ गया कि आगरा अंतर्राज्यीय नहर, आगरा इंटर स्टेट कैनाल जो है, इसको कब बनकर कब बनाकर तैयार किया गया था, वो डेट आपको बतानी है। तो देखें और बताएं। तो three eighty six correct answer इसका क्या होना चाहिए? इसमें से सी वाला हो जाएगा अट्ठारह सौ चौहत्तर, काफ़ी पुरानी है, अट्ठारह सौ चौहत्तर में ये बनी थी, उस समय बनकर तैयार हो गई थी। अब यहाँ ये पूछा गया कि कौन सा जिला गंडक नहर से, गंडक नदी से निकलने वाली जो गंडक नहर है उससे लाभान्वित नहीं होता है। नहरों का यही इस्तेमाल होता है, जहाँ पानी नहीं जा रहा है वहाँ पहुँचा दीजिए, तो उससे लाभ न लेने वाला जिला कौन सा है ये आपको बताना है। थ्री एट्टी सेवन को आप देख रहे हैं और करेक्ट आंसर इसका हो जाएगा डी वाला, क्योंकि इसमें जितने भी जिलों के नाम दिए हैं वो सभी गंडक नहर से लाभ लेते हैं, तो डी वाले को हम इसमें से चुन लेते हैं। प्रश्न संख्या तीन सौ अट्ठासी पूछा गया कि कौन से डिस्ट्रिक्ट, यहाँ पूछा गया कि कौन सा डिस्ट्रिक्ट जो है वो अहरौरा डैम से लाभ लेता है। अहरौरा बाँध जो मिर्जापुर वाला है उससे कौन सा लाभान्वित होने वाला जिला है? तो तीन सौ अट्ठासी का करेक्ट आंसर क्या होगा? इसमें प्रश्न में ही उत्तर आपको मिल गया, मिर्जापुर। मिर्जापुर इससे लाभ लेता है। अब ये तीन सौ नवासीवां प्रश्न आपसे क्या कह रहा है? Since when it is when is the franchisee system applicable for distribution and recovery of electricity in rural area, यानी जो ग्रामीण क्षेत्र है वहाँ विद्युत वितरण और वसूली के लिए जो फ्रेंचाइजी व्यवस्था है वो कब से लागू की गई, वो समय क्या है? तो करेक्ट आंसर इसका क्या होना चाहिए? सी वाला होना चाहिए। ये दो हज़ार सात से लागू है। प्रश्न संख्या तीन सौ नब्बे, उत्तर प्रदेश में कुल विद्युत उत्पाद में सर्वाधिक योगदान किसका है? मतलब कौन से क्षेत्र से हम बिजली सबसे ज़्यादा प्राप्त करते हैं? तो इसमें आप देखें और बताएं। और थ्री नाइन्टी जो है इसका राइट आंसर बी हो जाएगा। ये तापीय विद्युत है, जल विद्युत से ज़्यादा हम तापीय विद्युत यानी जो थर्मल पावर है उसको प्राप्त करते हैं। अब उत्तर प्रदेश राज्य विद्युत नियामक आयोग यानी Uttar Pradesh state electricity regulatory commission जो है इसको फॉर्म कब किया गया था, इसकी फॉर्मेशन का जो ईयर है वो आपको बताना है। Three ninety one correct answer इसका सी हो जाएगा। इसको उन्नीस सौ निन्यानवे में बनाया गया था। इसके बाद आगे बढ़ते हैं। प्रश्न संख्या तीन सौ बानवे, रोजा ताप विद्युत परियोजना, Roja thermal power project, Reliance group के द्वारा ये बारह सौ मेगावाट की क्षमता के साथ बना हुआ है। अब इसकी लोकेशन आपको बतानी है, जिलेवार इसकी लोकेशन कहाँ पे है बताइए।
तीन सौ बानवे, इसमें से शाहजहाँपुर को आप चुनेंगे। देखिए शाहजहाँपुर में ये लोकेशन इसकी दिखाई देती है। तो इसमें जो क्षमता है ना और इसमें कौन सा जो ग्रुप है या कौन सी कंपनी इन्वॉल्व है वो भी आपको पता होना चाहिए। तीन सौ तिरानवे को देखते हैं। बारह ताप विद्युत परियोजना शाहजहाँपुर, सीतापुर, प्रयागराज, हरदोई, इसमें से कहाँ पे? तो ये आपकी प्रयागराज में बारह ताप विद्युत परियोजना ये आपकी प्रयागराज की है, इसमें से सी वाले विकल्प को हम चुनते हैं। शीतला कहाँ पे है? ये जल विद्युत परियोजना है यानी हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट है। अब इसमें से आप जिला चुनिए, बताइए कौन सा होगा। तो 394 का करेक्ट आंसर ए हो जाएगा। ये जो है ये झांसी में है, ठीक है, इसकी जो लोकेशन है वो झांसी में। आगे बढ़ते हैं, प्रश्न संख्या तीन सौ पंचानवे, एनटीपीसी की टाडा परियोजना जो अंबेडकर नगर में है, लोकेशन आपको बता दी गई, ये किस चीज़ पर आधारित है? एनटीपीसी की जो टांडा परियोजना है, टांडा प्रोजेक्ट है, यहाँ कोयले से काम होता है, सोलर एनर्जी को हम लोग यूटिलाइज करते हैं, या जल विद्युत का निर्माण होता है, या गैस से कुछ बनता है, क्या बनता है? तो 395 का जो राइट आंसर है वो ए होगा, ये कोयला आधारित है, कोल बेस है, ठीक है, कोयले को जला के दहन करके उससे ऊर्जा प्राप्त की जाती है। और सौर ऊर्जा से प्रकाशित राज्य का पहला बस अड्डा कौन सा है? सौर ऊर्जा से वहाँ पे रोशनी का काम होता है, तो ये आलमबाग है, अवध है, कैसरबाग है, चारबाग है, इसमें से कौन सा होगा? तो करेक्ट आंसर इसका सी हो जाएगा, कैसरबाग है, ठीक है। कैसरबाग बस स्टैंड जो है वो इस प्रकार का है जो कि सौर ऊर्जा से प्रकाशित होने वाला पहला बस अड्डा है। 396 को हमने देखा। आगे बढ़ते हैं 397 को देखते हैं। उत्तर प्रदेश विद्युत नियामक आयोग का गठन कब किया गया था? समय सिर्फ आपको बताना है। और इसका जो राइट आंसर है वो इसमें बी हो जाएगा, 1998, 1998, यहाँ हमने देखा। रिहंद बांध विद्युत परियोजना उत्तर प्रदेश के कौन से जिले में है? ये तो आप आराम से कर सकते हैं, सोनभद्र होगा। आगे बढ़ते हैं। हरदुआरगंज ताप विद्युत गृह का पुनरुद्धार जो है ये उन्नीस सौ अड़सठ में किया गया था। हरदुआगंज जो ताप विद्युत गृह है, थर्मल पावर हाउस है या थर्मल पावर स्टेशन आप कह सकते हैं, तो ये बना तो पहले से ही था, लेकिन इसका फिर से एक बार जीर्णोद्धार किया जाता है उन्नीस सौ अड़सठ में। अब इसमें कौन से देश का सहयोग था वो आपको बताना है। 399, इसमें रूस का सहयोग था, हमारा पुराना दोस्त है रशिया, उसका सहयोग था। 400, इसमें हमने चार शतक पूरे किए। माता टीला जल विद्युत परियोजना कौन सी नदी पर है? पीछे आपने देखा था, हजार बार देखा था, फिर से गलत नहीं करना है। अब इसको जो ये ऐसा प्रश्न है ना, ये गलत नहीं होना चाहिए। चलिए अब आगे चलते हैं। 401, अब पूछा जा रहा है कि भारत में कुल खनिज उत्पादन मूल्य में उत्तर प्रदेश का भाग्य कित-, भाग कितना है, मतलब उत्तर प्रदेश का जो शेयर है वो पूरे मिनरल उत्पादन में कितना है, मिनरल प्रोडक्शन की जो वैल्यू है इंडिया में उसमें यूपी का शेयर कितना है ये आपसे पूछा जा रहा है, तो परसेंट में दिया हुआ है। और 401 का जो राइट आंसर है वो इसमें बी हो जाएगा, 5%, सिर्फ 5%। इसके बाद जो अगला प्रश्न है वो भी मिनरल से ही जुड़ा हुआ है। कहा गया कि when was the state mineral development corporation establish in 1974, यहाँ पूछा गया, बताइए।
इस प्रश्न में पूछा असल में ये जा रहा है कि when was the state mineral development corporation established in 1974 dissolved, मतलब 1974 में इसको एस्टैब्लिश किया गया था और किस वर्ष इसको डिसॉल्व कर दिया गया यानी भंग कर दिया गया। तो भंग करने का वर्ष आपसे पूछा जा रहा है। हालाँकि भंग करने का वर्ष आयोग आपसे नहीं पूछेगा, वो आपसे स्थापना का वर्ष पूछेगा, तो वो आपको पता होना चाहिए। फिलहाल इसमें आंसर देखिए, तो इसका 2020 हो जाएगा, 2020 में इसको भंग कर दिया गया। इसके बाद 403 की ओर चलते हैं। वानिकी परियोजना यूपी में कब से चल रही है? यूपी वानिकी परियोजना, ये फॉरेस्ट्री प्रोजेक्ट कब से स्टार्ट हुआ है बताइए। तो 403 का जो करेक्ट आंसर है वो इसमें बी हो जाएगा, सिंस मार्च 1998, मार्च 1998 से चल रही है। सबसे पहले वन्यजीव परिरक्षण संगठन की स्थापना यूपी में कौन से वर्ष में की गई थी? देश के पहले, देश में पहली बार ऐसा होता है, तो समय कौन सा है वो बस आपको देखना है। करेक्ट आंसर इसका ए हो जाएगा, 1956, 1956 का समय था। अगले वाले को देखते हैं, समसपुर पक्षी विहार, इसकी स्थापना कौन से वर्ष में की गई थी, कहाँ है वो हमने पीछे देख लिया है, यहाँ हम सिर्फ स्थापना का समय देखेंगे। तो समसपुर का एस्टेब्लिशमेंट कब होता है? 405 बी वाले ऑप्शन को चुनेंगे, 1987, 1987 में होता है। काफ़ी पुराना, मतलब बहुत पुराना नहीं है लेकिन फिर भी पुराना है। सामाजिक वानिकी शब्द जो है यानी सोशल फॉरेस्ट्री, इसको सबसे पहली बार कब इस्तेमाल किया गया था, कौन से वर्ष में, वो समय आपको बताना है। तो 406 का जो करेक्ट आंसर है वो इसमें बी हो जाएगा, 1976। इसके बाद 407 को देखते हैं, उत्तर प्रदेश में नई खनन नीति को कब लागू किया गया था, 407 देख लीजिए, और इसका जो सही जवाब है वो इसमें सी हो जाएगा, 2017। ठीक है, 2017 में इसको लागू किया गया था, यहाँ आपने देखा। इसके बाद 408 को देखते हैं, कतरनिया घाट वन्यजीव अभ्यारण्य, अभी पीछे आपने देखा है, फिर से देख लीजिए, बहराइच हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर, है ना। कतरनिया घाट वन्यजीव अभ्यारण्य कहाँ पे है? ये बहराइच में है। पूर्वांचल एक्सप्रेसवे, ये काफ़ी चर्चा में था, तो ये यूपी के कितने जिलों को जोड़ने का काम करता है? पूर्वांचल एक्सप्रेसवे 409, इसका बी वाला ऑप्शन सही होना चाहिए, 9 जिलों को जोड़ता है। कौन कौन से जिले हैं आप बताइए कमेंट सेक्शन में। इसके बाद आगे चलते हैं, 410 को देखते हैं, उत्तर प्रदेश के कौन से जिले में दिव्यांगों के लिए पहला स्टेडियम बनाया गया है? तो ये स्टेडियम जो है ये दिव्यांगों का है और कौन से जिले में बना है, जिले का नाम आपको बताना है, बताइए। लखनऊ में बनाया गया है, लोकेशन इसकी राजधानी क्षेत्र लखनऊ है, तो बी वाले को चुनते हैं। पहला चमड़ा पार्क जो भारत का है, लेदर पार्क, वो कहाँ पर खोला गया है, इसमें बताइए। यूपी में खोला गया है लेकिन जिला कौन सा है? तो करेक्ट आंसर इसका ए होगा, कानपुर में खोला गया है। चमड़ा कानपुर ऐसे करके आप जोड़ सकते हैं। अब यहाँ पे पलिया हवाई अड्डे की बात हो रही है, सिविल हवाई अड्डा है ये, मतलब फोर्स वगैरह के द्वारा इस्तेमाल नहीं किया जाता है। तो पलिया एयरपोर्ट की लोकेशन कहाँ पे है? आजमगढ़ में है, खीरी में है, श्रावस्ती में है कि फारुखाबाद में? 412 बी वाला हो जाएगा, ये लखीमपुर खीरी में है। पलिया जो है ये लखीमपुर खीरी में है, बी को चुना।
अकबरपुर हवाई अड्डा जो कि सिविल हवाई अड्डा है, तो ये आपका कहाँ स्थित है? अब यहाँ भी पूछा गया वैसे ही क्वेश्चन, करेक्ट आंसर इसका क्या होना चाहिए? बी होना चाहिए, अंबेडकर नगर इसकी लोकेशन है, बी को चुन लिया। ठीक है, चार सौ तेरहवें को हमने हल किया। अब इसके बाद पूछा गया है चार सौ चौदह में यानी फोर हंड्रेड फोर्टीन में कि रोड, उत्तर प्रदेश राजकीय रोडवेज नामक संगठन के द्वारा प्रदेश में पहली बस सेवा को कब शुरू किया गया था? मतलब कुल मिलाकर यूपी का जो रोडवेज है उसके द्वारा पहली बस सेवा को कब शुरू किया गया था वो आपको बताना है। डेट इसमें दी हुई है बाकायदा तारीख के साथ, और 414 जो है इसका करेक्ट आंसर बी हो जाएगा। बी को चुनेंगे 15 मई उन्नीस सौ सैंतालीस, समय काफ़ी पीछे का है। अब यहाँ यूपी रोडवेज की जगह पे उत्तर प्रदेश राज्य सड़क परिवहन निगम इस नाम से इसका गठन दोबारा किया जाता है, तो कब किया जाता है वो समय आपको बताना है, जिस नाम से ये आज जाना जाता है। तो 415 का जो करेक्ट आंसर है वो इसमें बी हो जाएगा। ठीक है, उन्नीस सौ बहत्तर। सड़कों को जोड़ने की लाइफ लाइन है हमारी यूपी की रोडवेज। लोगों को खटारा लग सकती है, लेकिन जो कम संसाधन वाले लोग हैं और दैनिक आवश्यकता उनकी ट्रेवल करने की है, उनके लिए रोडवेज जो है वो सर्वोत्तम है। इसके बाद आगे चलते हैं, प्रश्न संख्या 416। यहाँ देखिए, उत्तर प्रदेश में विज्ञान और प्रौद्योगिकी परिषद का गठन कब किया गया? उत्तर प्रदेश में विज्ञान और प्रौद्योगिकी परिषद का गठन कब किया गया वो आपको बताना है। 416 करेक्ट आंसर बी हो जाएगा, 1975, 1975 में किया गया। यहाँ आप तारीखें देख रहे हैं। इसके बाद कहा गया कि when was the young scientist scheme started by the council of science and technology. तो ये यंग साइंटिस्ट स्कीम को कौन से सत्र में स्टार्ट किया गया था वो सत्र आपको इसमें से चुनना होगा। अब देखिए और बताइए। तो राइट आंसर इसका बी हो जाएगा। यहाँ आप देख रहे हैं 2007-2008। इसके बाद आगे बढ़ते हैं, प्रश्न संख्या 418, जवाहर नक्षत्रशाला कहाँ पे है बताइए। जवाहर प्लेनेटोरियम इसकी लोकेशन कहाँ पे है? कभी आपने आनंद भवन की सैर की है? तो वहाँ पे आपने तारामंडल देखा होगा यानी नक्षत्रशाला। अब इसमें से आपको चुनना है, फिलहाल इसका जो करेक्ट आंसर है वो इसमें हो जाएगा डी, प्रयागराज। ठीक है, सोमवार को बंदी रहती है, फिलहाल आप जाएंगे आनंद भवन में तो ये देखने लायक स्थान। इसके बाद अगले वाले को देखते हैं 419, इलेक्ट्रॉनिक मैन्युफैक्चरिंग हब बनाने के लिए राज्य को उत्तर प्रदेश इलेक्ट्रॉनिक्स विनिर्माण नीति, उत्तर प्रदेश इलेक्ट्रॉनिक्स मैन्युफैक्चरिंग पॉलिसी, इसको कब लॉन्च किया गया था? लॉन्चिंग की जो डेट है वो आपको बतानी है। यहाँ जो डेट है वो दी हुई है, जैसे कि पहली जनवरी की तारीख है 2017-18, वैसे फरवरी 17-18 दिया हुआ है। तो 419 का जो राइट आंसर है वो इसमें बी हो जाएगा। ठीक है, 1 जनवरी 2018 यहाँ हमने देखा। इसके बाद आगे बढ़ते हैं, 420। लोगों को 420 नहीं होना चाहिए, लेकिन प्रश्न जो है वो 420 हो सकता है। हाँ, हम इसके साथ 420 ही नहीं कर सकते हैं, तो आइए देखते हैं इसे। तो कहा गया कि प्रदूषण के कारण ताजमहल का कितने किलोमीटर का दायरा जो है वो इको सेंसिटिव जोन के तौर पे घोषित किया गया है। इको सेंसिटिव जोन के तौर पे घोषित किया गया है।
तो बताइए, इसमें इको सेंसिटिव जोन जो है उसका एक निश्चित दायरा होता है। ताजमहल जो है वो प्रदूषण की वजह से पीला पड़ता जा रहा था, तो इसमें से करेक्ट आंसर क्या होना चाहिए? बी वाला होगा, 10 किलोमीटर का दायरा। आमतौर पे 10 किलोमीटर का ही दायरा होता है और इसकी वजह से कई सारी समस्याएं भी आती हैं, मतलब बहुत सारे निर्माणों को, बहुत सारी चीज़ों को ध्वस्त करना पड़ता है। इसके बाद 421वें को देखते हैं। ताज के संरक्षण के लिए ताप, ताज ट्रोपेजियम परियोजना काफ़ी चर्चा में थी, तो ये कब से चलाई जा रही है? ताज ट्रोपेजियम परियोजना जो है ये कब से चलाई जा रही है, वो डेट आपको बतानी है। तो ताज ट्रोपेजियम प्रोजेक्ट की जो तारीख है वो मई उन्नीस सौ अट्ठानवे, मई उन्नीस सौ अट्ठानवे है, ये तारीख आपको पता होनी चाहिए। तो इसमें से करेक्ट आंसर हम कौन सा चुनेंगे? ये वाला चुनेंगे। इसके बाद आगे चलते हैं, प्रश्न संख्या 422 को देखते हैं। 422 में आपसे पूछा गया कि मानक मध्याह्न रेखा यूपी के कौन से जिले से गुजरती है, बताइए। 422 को आप देख रहे हैं, करेक्ट आंसर इसका बी हो जाएगा, ये मिर्जापुर है। ठीक है, ये मिर्जापुर है, यहाँ से गुजरती। उत्तर प्रदेश पर्यावरण निदेशालय की स्थापना यानी उत्तर प्रदेश एनवायरनमेंट डायरेक्टोरेट जो है इसको कब स्टैब्लिश किया गया था, वो तारीख आपको बतानी है। 423 को आप देख रहे हैं, 1976 इसका सही जवाब हो जाएगा और इसीलिए हम बी वाले विकल्प का चयन करते हैं। इंदिरा गांधी नक्षत्रशाला यानी इंदिरा गांधी प्लेनेटोरियम ये कहाँ पे है, कौन से डिस्ट्रिक्ट में है बताइए। जवाहर प्लेनेटोरियम को हमने देखा, इंदिरा गांधी प्लेनेटोरियम कहाँ पे? तो इसका जो सही जवाब है वो लखनऊ हो जाएगा। ये काफ़ी बड़े साइज़ का है और ये लखनऊ में स्थित है, तो सी वाले विकल्प को हम चुनते हैं। आगे बढ़ते हैं, प्रश्न संख्या 425, गंगा नदी संरक्षण प्राधिकरण, गंगा रिवर कंजर्वेशन अथॉरिटी जो है वो यूपी में कब इसको फॉर्म किया गया था, इसकी फॉर्मेशन कब होती है वो डेट आपको बतानी है। तो करेक्ट आंसर इसका 2009 हो जाएगा, 2009 में इसको गठित किया गया था। इसके बाद 426 को देखते हैं, विज्ञान गौरव सम्मान की धनराशि कितनी होती है, मतलब विजेता को कितने रुपए दिए जाते हैं, वो रुपए की जो मात्रा है वो आपको बतानी। तो करेक्ट आंसर इसका डी हो जाएगा, 5 लाख रुपए दिए जाते हैं एकदम गिनकर, उसके साथ अंग वस्त्रम और बाकी जो प्रतीक चिन्ह है वो दिया जाता है। अब आर्यभट्ट प्लेनेटोरियम कहाँ पे है, कौन से डिस्ट्रिक्ट में, ये आपको बताना है। 427 रामपुर में है, ठीक है, रामपुर में है। इस तरह की सीधी चीज़ें गलत नहीं होनी चाहिए, आपने देखा। भीमराव अंबेडकर प्लेनेट, प्लेनेटोरियम कहाँ पे है, इनका भी लोकेशन आप बताइए। भीमराव अंबेडकर नक्षत्रशाला जो है तारामंडल कहाँ पे है, तो 428 करेक्ट आंसर इसका रामपुर हो जाएगा, यहाँ हमने देखा। इसके बाद 429 को देखते हैं, 2011 का जो सेंसस है उसके हिसाब से सबसे ज़्यादा अनुसूचित अनुसूचित जनजाति की जो जनसंख्या है वो कहाँ पे है, मतलब जो शेड्यूल पॉपुलेशन है वो हाईएस्ट कहाँ पे है, ये आपको बताना है। एकदम सीधा प्रश्न ये भी है और करेक्ट आंसर इसका क्या होना चाहिए, यहाँ पर सोनभद्र होगा, यहाँ हमने देखा था जनजातियाँ बहुत पाई जाती हैं। 430 को देखें, सहरिया जनजाति के लोग पाए जाते हैं, कहाँ पे पाए जाते हैं बताइए। तो 430 को आप देख रहे हैं, करेक्ट आंसर इसका ललितपुर हो जाएगा। सोनभद्र को मत चुन लीजिएगा, वहाँ नहीं पाए जाते हैं, ये ललितपुर में पाए जाते हैं, डी वाले ऑप्शन को चुना। खैरवार लोग किस धर्म को मानते हैं? खैरवार काफ़ी कट्टर होते हैं, लेकिन ये किस धर्म को मानते हैं बताइए। हिंदू धर्म को मानते हैं, इनकी सारी परंपराएं मान्यताएं जो है वो हिंदू धर्म से जुड़ी हुई है। जैसे थारू लोग जो है वो हिंदू धर्म को मानते हैं, वैसे ही खैरवार भी।
इसके बाद पटारी को देख लें। पटारी लोग ये किस जिले में पाए जाते हैं? ये जनजाति है चार सौ बत्तीसवें को आप देख रहे हैं। और इसका अगर आप ध्यान से देखें तो करेक्ट आंसर क्या होना चाहिए? डी वाला होना चाहिए। ये सोनभद्र में पाए जाते हैं। पटारी, अगरिया, इस तरह की जो जनजातियां हैं ये सोनभद्र में पाई जाती हैं। पूछा गया कि which tribes people are mostly found in Uttar Pradesh, मतलब सर्वाधिक इनकी जो तादाद है, मतलब ऐसी कौन सी जनजाति है जिसकी कि सर्वाधिक तादाद यूपी में पाई जाती है। इसमें कुछ जनजातियों के नाम दिए हैं, आप बताइए। कुल मिलाकर आपसे ये पूछ रहा है कि सबसे बड़ी जनजाति कौन सी है। प्रश्न को पूछने का तरीका थोड़ा अलग है, तो बताइए करेक्ट आंसर क्या होगा इसमें से। यहाँ अगर आप देखें तो थारू हो जाएगा, इसमें से हम थारू को चुनेंगे। इसके बाद आगे बढ़ते हैं, चार सौ तैंतीसवें को हमने देखा, मतलब सबसे ज़्यादा आबादी जो है वो थारू की है, यहाँ गोंड नहीं होगा, ध्यान दीजिएगा। इसके बाद चार सौ चौंतीस को देखते हैं। देखिए कौन सी जनजाति में दहेज प्रथा का प्रचलन नहीं है, ये बहुत अच्छी परंपरा है, मतलब दहेज न लेना। तो ये कौन सा होगा बताइए, चार सौ चौंतीस। तो चार सौ चौंतीस का जो करेक्ट आंसर है उसे अगर हम देखें तो बी वाला हो जाएगा। ये थारू लोग हैं, ठीक है, थारू लोगों में जो है वो दहेज प्रथा जो है वो प्रचलित नहीं है और महिलाओं के साथ काफ़ी अच्छे बर्ताव भी देखे जाते हैं। इसके बाद मुख्यमंत्री सामूहिक विवाह योजना को कब से लागू किया गया था? चार सौ पैंतीसवें को आप देख रहे हैं। करेक्ट आंसर इसका क्या होगा? सी हो जाएगा, दो हज़ार सत्रह से लागू किया गया था, यहाँ आपने समय देखा। अन्नपूर्णा योजना कब ला, लागू हुई थी वो भी बता दीजिए। तो चार सौ छत्तीस का करेक्ट आंसर क्या होना चाहिए? इसका हो जाएगा बी वाला, यानी उन्नीस सौ निन्यानवे और सन दो हज़ार, तो हमने इसे चुन लिया। इसके बाद चार सौ सैंतीस को देखते हैं, अमीर खुसरो महोत्सव कहाँ मनाया जाता है? तो अमीर खुसरो महोत्सव कहाँ मनाया जाएगा? जहाँ के ये रहने वाले हैं वहीं मनाया जाएगा, या फिर कहाँ हो सकता है? तो करेक्ट आंसर इसका पटियाली हो जाएगा, कासगंज वाला इलाका, और इसीलिए चार सौ सैंतीस का हम चुनते हैं बी वाला ऑप्शन। ठीक, आगे बढ़ते हैं, यहाँ हम पटियाली को चुन लेते हैं। पूछा गया त्रिवेणी महोत्सव जो है बोट क्लब के द्वारा ये कहाँ पे मनाया जाता है? तो प्रयागराज इसका लोकेशन है। त्रिवेणी और कहाँ पे है? प्रयागराज में है। कौन सी बोली जो है ये पूर्वी बोली में नहीं आती है? तो तीन जो है वो पूर्वी में शामिल है, इसमें अवधी, बघेली और छत्तीसगढ़ी है, लेकिन मारवाड़ी उससे बाहर है, ये आप भी जानते हैं, तो डी को हम बाहर कर देते हैं। चार सौ चालीस को देखते हैं, ईस्टर कौन से धर्म के लोगों के द्वारा मनाया जाता है? तो ईस्टर, गुड फ्राइडे, ये सब जो काम है ये कौन करते हैं? क्रिश्चियन लोग करते हैं, यहाँ हमने डी को चुना। उत्तर प्रदेश टीबी सेवा जो है इसको कब शुरू किया गया था? टीबी सेवा का आप बताइए इसमें से कौन सा होगा? तो चार सौ इकतालीस जो है इसका करेक्ट आंसर बी हो जाएगा। ये उन्नीस सौ पचहत्तर का समय, ठीक है, उन्नीस सौ पचहत्तर का समय। खड़ी बोली का और क्या नाम है आप बताएं। चार सौ बयालीस को आप देख रहे हैं और इसका जो करेक्ट आंसर है वो सी हो जाएगा। ये कुरुक्षेत्र की है, कौरवी इसको कहा जाता है, खड़ी बोली को कौरवी के नाम से जाना जाता है। कुल कितने आकाशवाणी केंद्र हैं आपको बताना है। चार सौ तिरालीस को आप देख रहे हैं और चार सौ तिरालीस का जो करेक्ट आंसर है इसमें ध्यान से देखिएगा कौन सा हो जाएगा, डी वाला हो जाएगा। तेरह है टोटल, फिर जो आकाशवाणी केंद्र है उनकी संख्या कितनी है, तेरह है। चंद्रशेखर आजाद कृषि और प्रौद्योगिकी विश्वविद्यालय जो है इसकी स्थापना कब की गई थी, वो डेट आपको बतानी है। तो ये उन्नीस सौ पचहत्तर का है, यहाँ हम ए वाले ऑप्शन को चुनते हैं। यहाँ तक हमने किया। अब इसके बाद आगे बढ़ते हैं, यहाँ पूछा गया कि अवधी का विकास किसके द्वारा हुआ है, अवधी जो है वो कहाँ से विकसित हुई है, तो अवधी का विकास हुआ है मागधी से, ठीक है। तो इसमें से हम बी वाले ऑप्शन को चुनते हैं, मागधी।
चंगेलिया लोक नृत्य जो है ये कहाँ का है, मतलब किससे संबंधित है, कौन से क्षेत्र से जुड़ा हुआ है, ये आपको बताना है। प्रश्न संख्या 446 और करेक्ट आंसर इसका क्या होगा? बुंदेलखंड। चंगेलिया का संबंध है बुंदेलखंड से। नटवरी का संबंध कौन से समुदाय से है, किस कम्युनिटी के लोगों से है? अहिर, धोबी, कहार, इसमें से कौन सा होगा? नटवरी। 447 ये अहिर समाज के द्वारा किया जाने वाला नृत्य है, यादव बंधु इसको किया करते हैं। रासक दंड, रासक दंड जो है एक प्रकार का डांस है और ये कहाँ पर होता है आप बताएं? बुंदेलखंड, ब्रज, अवध, पूर्वांचल। और 448 का जो करेक्ट आंसर है वो इसमें बी हो जाएगा। ब्रज क्षेत्र का है रासक दंड और नौचंदी मेला लगता है, सरधना मेला और नौचंदी मेला दोनों मेरठ का है, ये एक महीने तक चलता है नौचंदी। इसके बाद देवछठ मेला कहाँ पे लगता है आप बताइए? 450 को आप देख रहे हैं, करेक्ट आंसर इसका क्या होगा? मथुरा हो जाएगा। यहाँ पे हमने सी को चुना, 450 को हल किया। अब आगे की ओर पैर रखते हैं, यानी अभी अर्धशतक बचा हुआ है, तो चार सौ इक्यावन में पूछा गया कि उत्तर प्रदेश राज्य का एक जिला जो कि तीन राज्यों हिमाचल, हरियाणा और उत्तराखंड के साथ अपनी सीमा को साझा करता है, वो कौन सा जिला कहलाता है? तो आप इसमें दिशा सिर्फ बतानी है आपको, जिले का नाम नहीं बताना है, वो तो हमने पीछे देख ही लिया है। दिशा के हिसाब से बताइए, हरियाणा, हिमाचल, उत्तराखंड ये कौन से दिशा में है? उत्तर दिशा में है, तो यहाँ पे हम उत्तरी ही चुनेंगे, तो नॉर्दर्न मोस्ट आप चुन लीजिए कौन सा है ये आप जानते हैं। इसके बाद आगे बढ़ते हैं, उत्तर प्रदेश का कौन सा वन्यजीव अभ्यारण्य एक से अधिक जिलों में नहीं फैला हुआ है? वन्यजीव अभ्यारण्य जो जिले की सीमा है उसका पालन नहीं करते हैं, तो इसमें से कौन सा एक ऐसा है जो कि एक से ज़्यादा जिले में नहीं फैला हुआ है? तो रानीपुर, महावीर, राष्ट्रीय चंबल अभ्यारण्य और कैमूर। इसमें देखिए और बताइए। चार सौ बावन का करेक्ट आंसर बी हो जाएगा। ये महावीर स्वामी वन्यजीव अभ्यारण्य है जो कि सिर्फ एक जिले में है, कौन से जिले में है ये आपको बताना है। इसके बाद चार सौ तिरपन का देखें, वर्ष 2015 में बाघ अभ्यारण्य की श्रेणी में अधिसूचित किया गया था। 2015 में किसको बाघ अभ्यारण्य की श्रेणी में डाला गया है आप बताएं? टाइगर रिजर्व के तौर पे किसको डिक्लेयर किया गया है? ये बोर टाइगर रिजर्व है, पीलीभीत है, राजाजी है या अमराबाद है, इसमें से कौन सा होगा? चार सौ तिरपन सी वाला हो जाएगा, ठीक है। ये राजाजी टाइगर रिजर्व है, इसको घोषित किया गया चक्रवर्ती राजगोपालाचारी के नाम पे राजाजी। इसके बाद चार सौ चौवन को देख रहे हैं, इसमें आपको उस डिस्ट्रिक्ट का नाम चुनना है जहाँ पे सबसे कम विधानसभा सीटें पाई जाती हैं, मतलब जो असेंबली सीट है वो वहाँ पे सबसे कम पाई जाती हैं, उस जिले का नाम आपको चुनना है। चार सौ चौवन को आपने देखा, करेक्ट आंसर इसका बी हो जाएगा, चित्रकूट। आगे बढ़ते हैं, प्रश्न संख्या अगले को देखते हैं जो कि है 455। पूछा गया कि उत्तराखंड राज्य निम्नलिखित में से कौन सा जिला जो उत्तराखंड राज्य का है वो उत्तर प्रदेश के साथ अपनी सीमा को साझा नहीं करता है। यहाँ उत्तर प्रदेश का जिला नहीं पूछा जा रहा है, उत्तराखंड का पूछा जा रहा है जो कि यूपी के साथ नहीं लगता है। तो हरिद्वार है, चमोली है, ऊधम सिंह नगर है और पौड़ी गढ़वाल है, इसमें से कौन सा होगा? करेक्ट आंसर इसका चमोली हो जाएगा। चमोली जो है वो यूपी के साथ अपना बॉर्डर शेयर नहीं करता है, बाकी आप देख रहे हैं कि सभी करते हैं।
इसके बाद चार सौ छप्पन को देख लेते हैं। चार सौ छप्पन में आपसे पूछा गया कि वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट के अंतर्गत सुमेलित कौन सा है। तो हापुड़ का है धातु शिल्प, जरी सिल्क की साड़ी है मुरादाबाद की, सजावटी सामान है ललितपुर का, और शजर पत्थर का जो शिल्प है वो बांदा का है, ऐसा दिया हुआ है। तो चार सौ छप्पन का करेक्ट आंसर क्या होना चाहिए? बांदा वाला होना चाहिए, वही एकमात्र सही है, बाकी सब गड़बड़ दिया है। जरी सिल्क की साड़ी जो है वो बहुत सी जगहों पे है, मतलब सिर्फ एक जगह नहीं है उसके लिए, तो उसमें कलाकृतियों के हिसाब से होता है। फिलहाल डी वाला आंसर सही है। अब यहाँ जो सेंसस का डाटा दिया है उसके हिसाब से आपको बताना है कि साठ प्रतिशत से ज़्यादा जो पुरुष साक्षरता है वो कौन से ज़िले में पाई जाती है। तो इसमें आप देखिए और बताइए। तो चार सौ सत्तावन जो है इसका करेक्ट आंसर इसमें से हो जाएगा, ध्यान से पहले देख लीजिए, सी वाला, बदायूं में पाई जाती है। भारत में रामसर स्थलों की सूची को अधिसूचित करने के मामले में उत्तर प्रदेश में निम्नलिखित में से किस स्थान का क्षेत्रफल, मतलब कौन सी रामसर साइट का जो क्षेत्रफल है वर्ग किलोमीटर में सबसे कम है? तो सबसे छोटा इसमें कौन है? सबसे ज़्यादा जो वेटलैंड है वो हमारे पास है, तो उसमें सबसे छोटा कौन है? बखीरा, नवाबगंज, पार्वती अरंगा, सुर सरोवर। और चार सौ अट्ठावन का जो करेक्ट आंसर है वो बी होगा। नवाबगंज जो है वो सबसे छोटा है, तो आप बताइएगा सबसे बड़ा कौन है। ठीक, इसके बाद चार सौ उनसठ को देखते हैं, फोर फिफ्टी नाइन को। यहाँ ये देखें कि जो एकेडमी है या संस्थान है उनकी स्थापना का वर्ष दिया है, गलत कौन सा है वो आपको देखना है। तो उत्तर प्रदेश उर्दू एकेडमी जो है वो 1972 की है, हिंदी संस्थान 1976 का है, संस्कृत संस्थानम जो है वो 1975 का है, सिंधी एकेडमी जो है वो 1997 की है। गलत कौन सा है वो आपको बताना है। तो चार सौ उनसठ को आपने देखा, करेक्ट आंसर इसका क्या होगा? इसमें से सी हो जाएगा, संस्कृत संस्थानम वाला गलत है, 1975 में ये स्टैब्लिश नहीं हुआ था। इसके बाद चार सौ साठ को देखते हैं। सोनभद्र जिला निम्नलिखित में से किस राज्य के साथ अपनी सीमा को साझा नहीं करता है और कौन सा जिला तीन तरफ से मध्य प्रदेश से घिरा हुआ है? तो मध्य प्रदेश से ललितपुर घिरा हुआ है और सोनभद्र जो है वो राजस्थान के साथ अपनी सीमा को साझा नहीं करता है, तो इसका जो बी वाला ऑप्शन है वो सही है। इसके बाद चार सौ इकसठ की ओर चलते हैं। पूछा गया कि अमृत सरोवर जो भारत में पहला बना है वो उत्तर प्रदेश राज्य में पटवई ग्राम पंचायत में बनकर तैयार हुआ, लेकिन ये जो पटवई ग्राम पंचायत है ये कौन से जिले में है? जिले का नाम आपको बताना है। करेक्ट आंसर रामपुर हो जाएगा, रामपुर की ये पटवई पंचायत। अब नीचे गलत विकल्प का आपको चयन करना है, तो आप देखें इसमें स्थापना का समय दिया है। उत्तर प्रदेश राज्य विद्युत परिषद है, इलेक्ट्रिसिटी रेगुलेटरी कमीशन यानी विद्युत नियामक आयोग है, और new and renewable energy department मतलब डेवलपमेंट एजेंसी है, उसका समय दिया हुआ है। तो चार सौ बासठ को आपने देखा, करेक्ट आंसर इसका डी होगा, इसमें कुछ भी गलत नहीं है। जितनी भी तारीखें दी हुई हैं वो सब की सब यहाँ पे सही हैं और इसीलिए हम डी का चयन करते हैं। प्रश्न संख्या चार सौ तिरसठ को देखते हैं। सराय नाहर राय जो कि मध्य पाषाणकालीन स्थल है, मेसोलिथिक साइट है, वो कौन से राज्य में है बताइए? तो उत्तर प्रदेश में है सराय नाहर राय, इसकी लोकेशन जो है वो उत्तर प्रदेश में है, है ना। सराय नाहर राय, दमदमा, ये सब आप देखते हैं, तो इसमें से हम उत्तर प्रदेश को चुनते हैं। अब आप ये बताइए कि ये इलाहाबाद में है कि प्रतापगढ़ में है, लोकेशन इसकी एग्जैक्टली कहाँ पे है? इसके बाद चार सौ चौंसठ को देखते हैं। उत्तर प्रदेश राज्य में निम्नलिखित में से किस स्थल को वर्ष 2005 में भारत में रामसर आर्द्रभूमि स्थल के रूप में, रूप में अधिसूचित किया गया था?
2005 में रामसर में शामिल होने वाला कौन सा इसमें से पक्षी अभ्यारण्य है, बर्ड सेंचुरी है, बताइए। सांडी है, सरसई नवार है, या फिर सुर सरोवर है, या अपर गंगा रिवर है, इसमें से कौन सा होगा? तो चार सौ चौंसठ को आप देख रहे हैं, करेक्ट आंसर इसका डी हो जाएगा। ये अपर गंगा वाला है, इसको सबसे पहले शामिल किया गया था 2005 में। इसके बाद चार सौ पैंसठ को आप देखें, इसमें कौन सा सही सुमेलित है? तो सबसे उत्तरी जिला है बलिया। आप सब उल्टा सीधा यहाँ वही उत्तरी दक्षिणी वाला दिया है, इसे हमने पीछे भी देखा था। सबसे उत्तरी आपका सहारनपुर है, सबसे दक्षिणी है सोनभद्र, सबसे पूर्वी है बलिया और सबसे पश्चिमी है शामली। तो इसमें सही कौन सा दिया है? सर, सिर्फ इसका जो एकमात्र सही विकल्प है वो डी वाला है। इसके बाद चार सौ छाछठ को देखते हैं। वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट में आपको ये देखना है कि कौन सा सही सुमेलित नहीं है। तो मऊ का पावर लूम टेक्सटाइल है, सही बात है। शामली का लौह कला है, ऐसा दिया है। कौशाम्बी का खाद्य प्रसंस्करण यानी फूड प्रोसेसिंग में दाल वाला है। तारकशी का काम जो है ये मैनपुरी में होता है। तो चार सौ छाछठ में गलती कहाँ पर है वो आपको बतानी थी, और इसका जो करेक्ट आंसर है वो इसमें बी हो जाएगा। खाद्य प्रसंस्करण कौशाम्बी में होता तो है लेकिन वो दालों का नहीं होता है, तो इसलिए ये वाला गलत है, बाकी सब सही है। चार सौ सड़सठ को देखते हैं भाई। यहाँ देखिए आप जो नाट्य संस्थान है, ड्रामा एकेडमी है, इंस्टीट्यूट है, उनकी लोकेशन दी हुई है। जैसे श्री नाट्यम जो है वो लखनऊ में है, और आपका अभिनय ज्योति जो है वो वाराणसी में है, स्वस्तिक मथुरा में दे रखा है, और रूपांतर जो है वो गोरखपुर में दिया हुआ है। अब इसमें आप देखिए और बताइए, करेक्ट आंसर श्री नाट्यम जो लखनऊ दिया हुआ है वही गलत है, इसमें पहला वाला गलत है, बाकी सब सही है। अब यहाँ आप देखें कि इमाम बाई का संबंध किससे है। इमाम बाई जो संगीतज्ञ है, मतलब संगीत से संबंधित अदाकारा हैं, तो इनका संबंध कौन से घराने से है? लखनऊ, बनारस, आगरा, इसमें से कौन सा होगा? चार सौ अड़सठ करेक्ट आंसर इसका बी हो जाएगा, बनारस घराने से ये बिलोंग करती है। लखनऊ शैली का विशुद्ध नमूना कौन सा है? तो ताजमहल, बड़े इमामबाड़े का हाल, अटाला मस्जिद, इसमें से कौन सा होगा? लखनऊ शैली की बात हो रही है, ये ध्यान दीजिएगा। और चार सौ उनहत्तर जो है इसका करेक्ट आंसर बी हो जाएगा। बड़े इमामबाड़े का जो हाल है, आपने देखा भी होगा, ये लखनऊ शैली में बना हुआ है। इसके बाद वुमेन पावर लाइन जो है ना, ये 1090, इसकी शुरुआत कब से हुई थी? 1090 पे संपर्क आप कर सकते हैं। तो ये शुरू कब से होता है? 2012, इसका जो समय है वो 2012 का है। सी ए ए लागू करने वाला देश का पहला राज्य कौन सा है, आप बताइए। तो ये अपना उत्तर प्रदेश है, इसीलिए पूछा भी गया है। उत्तर प्रदेश के पहले उप मुख्यमंत्री कौन थे? अब इसमें आप देखें और बताएं। तो नाम जो दिया है उसके आधार पे आप किसको चुनेंगे? चार सौ बहत्तर का जो बी वाला ऑप्शन है उसको आप चुन सकते हैं। आप देखते हैं कि चौधरी चरण सिंह जब मुख्यमंत्री बनते हैं तो उस समय तीन उप मुख्यमंत्रियों को हम देखते हैं, उसमें से एक थे चौधरी नारायण सिंह, इसलिए हम बी वाले ऑप्शन को चुनते हैं। अब इसके बाद आप देखिए कि यहाँ पे पहली जो नाइट वाइल्ड लाइफ पार्क की घोषणा है, मतलब नाइट सफारी पार्क जिसको कहा जाता है, उसकी लोकेशन कहाँ पे है? ये कहाँ पे है? गाजियाबाद में है, गौतम बुद्ध नगर में है, ग्रेटर नोएडा में है कि प्रयागराज में है? तो चार सौ तिहत्तर का करेक्ट आंसर क्या होना चाहिए? सी वाला होना चाहिए। वैसे हालांकि पहला जो नाइट सफारी पार्क है वो लखनऊ में देखा गया, उसी की तर्ज पे गाजियाबाद में, लेकिन यहाँ पे अगर आप देखें तो माफ़ कीजिएगा, उसी की तर्ज पे ग्रेटर नोएडा में। तो यहाँ पे जो विकल्प दिए हुए हैं उसमें से अगर आपको चुनना है तो आप ग्रेटर नोएडा को चुनेंगे और इसीलिए ये जो चार सौ तिहत्तरवां क्वेश्चन है इसका करेक्ट आंसर सी हो जाएगा। लखनऊ दिया होता तो बात दूसरी रहती। अब इसके बाद चार सौ चौहत्तर को देखते हैं, राजकीय विश्वविद्यालयों की संख्या अपने यहाँ कितनी है बताइए। तो राज्य विश्वविद्यालय जो है वो चौंतीस है, यहाँ पे दिया हुआ है तैंतीस, लेकिन संख्या कितनी है चौंतीस। इसके बाद चार सौ पचहत्तर को देखते हैं, यहाँ देखें हाई कोर्ट में न्यायाधीश के स्वीकृत पदों की संख्या कितनी है बताइए, कितने जज हो सकते हैं। संख्या यहाँ उत्तर प्रदेश मतलब इलाहाबाद हाई कोर्ट से संबंधित है। तो चार सौ पचहत्तर को आपने देखा और करेक्ट आंसर इसका बी हो जाएगा वन सिक्सटी, एक सौ साठ। सहारनपुर से कौन सा राज्य अपनी सीमा साझा करता है? उत्तरी जिला है सहारनपुर, तो इससे कौन सा राज्य अपनी सीमा साझा करता है, इसमें आप देखें और बताएं। तो हरियाणा, उत्तराखंड, हिमाचल, ये तीनों ही करते हैं और इसीलिए चार सौ छिहत्तर का जो करेक्ट आंसर है वो इसमें डी हो जाएगा। यहाँ हम तीनों को चुनते हैं। इसके बाद चार सौ सतहत्तर को देखिए, राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र में कितने जिले सीमा साझा करते हैं, प्रदेश के कितने जिले सीमा साझा करते हैं। तो राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र जो है उसमें प्रदेश के कितने जिले आते हैं, असल में आपसे ये पूछा जा रहा है। तो इसमें ये आप देखें पूछा गया है, प्रश्न को थोड़ा पढ़ने में मिस्टेक हुआ है। यहाँ पूछा गया कि राष्ट्रीय राष्ट्रीय राजधानी दिल्ली में कितने जो अपने यूपी के जिले हैं वो सीमा साझा करते हैं। तो केवल दो जिले जो हैं वो अपना दिल्ली के साथ बॉर्डर शेयर करते हैं, एक तो गाजियाबाद है, दूसरा आपका गौतम बुद्ध नगर है। अगर आपसे एनसीआर पूछा जाएगा तो एनसीआर के लिए जवाब अलग होगा, लेकिन यहाँ पे सिर्फ दो ही होगा, तो इसलिए हम उस आधार पे चुनेंगे दो को, इसमें से डी वाले ऑप्शन को। इसके बाद उत्तर प्रदेश कृषि अनुसंधान परिषद कहाँ पे स्थित है बताइए, चार सौ अठहत्तर आप देख रहे हैं, और इसका जो सही जवाब है वो इसमें सी हो जाएगा। ठीक है, लखनऊ, इसकी लोकेशन कहाँ पे है, लखनऊ में है। इसके बाद आगे बढ़ते हैं, प्रश्न संख्या चार सौ उन्यासी, लक्ष्मीपति सिंघानिया हृदय रोग संस्थान जो है, कार्डियोलॉजी इंस्टीट्यूट जो है, इसकी लोकेशन कहाँ पे है? इसमें आप जिले का नाम देख रहे हैं और 479 का जो करेक्ट आंसर है ये कानपुर में है। ठीक है, इसकी लोकेशन कहाँ पे है, कानपुर में है। आंवला ताप विद्युत परियोजना, आंवला ताप विद्युत परियोजना, तो आंवला कहाँ पे है आप जानते हैं तो आप आराम से पकड़ सकते हैं, बरेली। इसके बाद चार सौ इक्यासी को देखते हैं, महर्षि सूचना प्रौद्योगिकी विश्वविद्यालय लखनऊ में कब स्थापित किया गया था वो आपको बताना है। तो इसका जो समय है वो 2001 का है, आप आराम से पकड़ सकते हैं। इसके बाद चार सौ बयासी को देखते हैं, काशी हिंदू विश्वविद्यालय में जो प्रौद्योगिकी संस्थान है उसको आईआईटी का दर्जा कब प्राप्त होता है, मतलब वो आईआईटी बीएचयू कब बनता है, वो डेट आपको बतानी है। तो चार सौ बयासी का करेक्ट आंसर 2008 हो जाएगा, 2008 में उसको आईआईटी का दर्जा प्राप्त होता है। इसके बाद आप देख रहे हैं कि उर्दू अदब मासिक पत्रिका का नाम क्या है। राज्य सूचना विभाग की जो उर्दू अदब यानी उर्दू भाषा की जो मासिक पत्रिका है उसका नाम क्या है। तो कल्याण तो आपकी ये हिंदू धर्म से जुड़ी हुई, मतलब सनातन धर्म से जुड़ी हुई पत्रिका है, इसमें से कौन सा होगा? चार सौ तिरासी का जो करेक्ट आंसर है वो इसमें बी हो जाएगा। ये नया दौर है, ठीक है, नया दौर इसमें से हम चुन लेते हैं। इसके बाद चार सौ चौरासी को देखते हैं, ग्रेटर नोएडा में राजकीय आयुर्विज्ञान संस्थान की स्थापना कब की गई थी वो डेट आपको बतानी है, और इसका जो सही जवाब है वो 2013 हो जाएगा। यहाँ से जो करेक्ट आंसर है वो इसका बी हो जाएगा। इसे हमने देखा। नेक्स्ट, अगले वाले में पूछा गया कि उत्तर प्रदेश का पहला मुक्त, मुक्त विश्वविद्यालय कहाँ पे स्थित है? जो मुक्त विश्वविद्यालय यूपी का है पहला, वो कहाँ पे स्थित है? चार सौ पचासी करेक्ट आंसर इसका प्रयागराज हो जाएगा। यहाँ पे सी वाले ऑप्शन को हम चुन लेते हैं। हथकरघा तकनीकी संस्थान, भारतीय हथकरघा तकनीकी संस्थान जो है यानी Indian Institute of Handloom Technology, इसकी लोकेशन कहाँ पे है आप बताइए? झांसी, भदोही, चौका घाट और लखनऊ, इसमें से कौन सा होना चाहिए? तो चार सौ छियासी का जो करेक्ट आंसर है वो इसमें सी होगा, चौका घाट, जो कि वाराणसी में पड़ता है। बाकी भारतीय कालीन प्रौद्योगिकी संस्थान जो है वो आपका भदोही में है, लेकिन चौका घाट में है आपका हथकरघा तकनीकी संस्थान। इसके बाद आपका चार सौ सत्तासीवां प्रश्न सामने है और पूछा गया है कि वित्तीय निगम जो उत्तर प्रदेश का है यानी फाइनेंशियल कॉरपोरेशन, उसकी लोकेशन क्या है? तो 487 का जो करेक्ट आंसर है वो इसमें बी हो जाएगा। यहाँ आप देख रहे हैं कानपुर, ठीक है, कानपुर। उसके बाद आप चार सौ अट्ठासी में प्रश्न को देखिएगा, उत्तर प्रदेश में कितने मंडल हैं, मंडलों की संख्या कितनी है आप बताइए। तो मंडलों की संख्या अगर आप देखें तो 18 है, टोटल मंडल जो है वो 18 है, 75 जिले हैं। बाकी हमने पंचायतों इत्यादि को भी पीछे देखा है। सबसे पुरानी जो ता, तापीय विद्युत परियोजना है वो कौन सी है, यानी thermal project, thermal power project इसमें से कौन सा है? औरैया है, आंवला है, हरदुआरगंज है कि दादरी है? चार सौ नवासी, तो ये हरदुआगंज है, ठीक है, हरदुआगंज जो है ये सबसे पुराना है। इसके बाद आगे बढ़ते हैं, चार सौ नब्बे में प्रश्न को देखते हैं। नवीन और नवीकरणीय ऊर्जा विकास अभिकरण जो है यानी उत्तर प्रदेश का new and renewable energy development agency जो है, इसको कब इस्टेब्लिश किया गया था, उसकी इस्टेब्लिशमेंट की तारीख आपको बतानी है और करेक्ट आंसर इसका क्या होना चाहिए, सी वाला होना चाहिए, उन्नीस सौ तिरासी में इसको इस्टेब्लिश किया गया था। इसके बाद चार सौ इक्यानवे को देखते हैं, दादरी ताप विद्युत परियोजना ये कौन से जिले में है? तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो आपका गौतम बुद्ध नगर होगा, बी वाला। चार सौ बानवे को देखते हैं, लखनऊ दूरदर्शन की स्थापना कब हुई थी? लखनऊ दूरदर्शन की स्थापना का समय क्या है, उन्नीस सौ पचहत्तर है, बी वाले ऑप्शन को चुन लेते हैं और उसके बाद चलते हैं आगे। तो चार सौ तिरानवे paratroopers training school, paratroopers training school ये कहाँ पे स्थित है, ये एकेडमी कहाँ पे है आप बताइए। तो चार सौ तिरानवे का जो करेक्ट आंसर है वो इसमें सी हो जाएगा, आगरा में है, इसकी लोकेशन आगरा में है। इंदिरा गांधी राष्ट्रीय उड़ान एकेडमी कहाँ पे है? तो इसकी लोकेशन आपकी रायबरेली में है, इसमें विकल्प कोई भी सही नहीं है, तो इसमें से आप अमेठी, वाराणसी सबको बाहर कर दीजिए, रायबरेली इसकी लोकेशन हो जाएगी। इसके बाद चार सौ पंचानवे को देखते हैं, मुगल काल में मुस्लिम शिक्षा का प्रमुख केंद्र कौन सा था? तो इसका जो सही जवाब है वो इसमें से कौन सा होना चाहिए, मुगल काल में कौन सा था? इसमें से बी वाला हो जाएगा, आगरा, ठीक है। वैसे मध्यकाल अगर आप देखें तो उसमें जौनपुर भी एक प्रसिद्ध शिक्षा का केंद्र हुआ करता था, लेकिन यहाँ मुगलों के संदर्भ में पूछा जा रहा है तो इसका आगरा हो जाएगा। चार सौ छियानवे को देखते हैं, पूछा गया कि when was the state educational research and training council establish in Lucknow. Lucknow में स्टैब्लिश हुई है वो लोकेशन आपको बता दी गई, समय आपको बताना है। तो 496 का जो करेक्ट आंसर है वो इसमें बी हो जाएगा, उन्नीस सौ इक्यासी, यहाँ आपने देखा। इसके बाद 497 को देखते हैं, where is the Lala Lajpat Rai memorial medical college located, इसकी लोकेशन कहाँ है आप बताइए। तो चार सौ सत्तानवे का जो करेक्ट आंसर है वो इसमें ए हो जाएगा, ये मेरठ में है, इसकी लोकेशन जो है वो मेरठ में है, यहाँ हमने देखा। इसके बाद आगे बढ़ते हैं, चार सौ सत्तानवे के बाद चार सौ अट्ठानवे को देखते हैं, when was the Mukhyamantri Kanya Sumangala Yojana started.
मुख्यमंत्री कन्या सुमंगला योजना को कब स्टार्ट किया गया था, वो डेट आपको बतानी। तो 498 का जो करेक्ट आंसर है वो 2019 हो जाएगा। 2019 से ये चल रही है लगातार, यहाँ हमने देखा। 499 और पूछा गया कि भृगु मंदिर कौन से जिले में है, तो भृगु ऋषि का आश्रम और मंदिर कहाँ पे है? बलिया में है, बलिया के ये रहने वाले थे। और अंतिम प्रश्न हमारा जो है वो सामने है, इसमें पूछा गया कि कौन सा नगर गंगा के किनारे स्थित नहीं है? कानपुर, वाराणसी, इटावा और बदायूं। इसमें से आप देखें और बताएं। तो इटावा जो है वो गंगा के किनारे नहीं है, बाकी जो शहर आप देख रहे हैं वो गंगा के किनारे है। अब आप एग्जाम हॉल में जाने से पहले ये ज़रूर देख लीजिएगा कि गंगा के दाहिने किनारे पर कौन-कौन से हैं, गंगा के बाएं किनारे पर कौन-कौन से हैं, ऐसे प्रश्न पूछा जाता है। तो यहाँ तक हमने ये 500 प्रश्नों का क्रम जो है इसे पूरा किया है। आशा है कि आपको बहुत सारी नई चीज़ों का पता चला होगा और आप बहुत सारा रिवीजन कर पाए होंगे। तो आगामी परीक्षा के लिए ढेर सारी शुभकामना और तब तक के लिए नमस्कार।